है ना? मुझे हिस्ट्री की OnlyIAS की बुकलेट चाहिए, मुझे हिस्ट्री की OnlyIAS की बुकलेट चाहिए, यहाँ ना हो तो मंगा लीजिएगा अपनी। स्ट्रीम है, स्टार्ट करूँ? हाँ, hello, good evening, welcome to PW OnlyIAS। हम लोग आज अपना ये आई होप कि आप एक बहुत लंबी सी पॉलिटी की रिवीजन क्लास के लिए तैयार हैं। दैट वाज प्री शेड्यूल्ड और we are just starting this class. इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले I just wanted to give you a brief overview about this class. आप इस क्लास से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करिएगा, रीज़न बीइंग ये एक रिविजन क्लास है, so I will go little fast and you know very well that everything can not be covered in that much short span of time. Good evening, good evening, class start हो चुकी है, आप सभी लोगों को good evening. Muskan, Ayushi, Garima, Payal, Manas, Achit, Rakesh, Ashwini, good evening to everyone, सभी लोगों को गुड इवनिंग। ठीक है, तो सबसे पहले मैं ये बता रहा था कि देखो कई बार ये होता है कि आप बहुत एक्सपेक्ट करके आते हो, you are just expecting, expecting कि हाँ टू, टू पॉइंट फाइव आवर्स की पूरी क्लास में आपका पूरा पॉलिटी कवर हो जाने वाला है, तो you know practically this is not possible. तो ये जो क्लास है ये पॉलिटी का एक ओवरव्यू लेते हुए आपको रिवाइज करवाएगा। So I will give little faster explanation about each and every topic, ठीक है। और ठीक है, इससे लंबा मैंने 6.5 आवर्स में कवर किया हुआ है, अपने ही चैनल पे OnlyIAS पे अवेलेबल है। उससे भी लंबा यूपीएससी वाला पे 10 आवर्स में कवर्ड है। वैसे मुझे कवर करने में अराउंड 90 आवर्स लगते हैं पॉलिटी कवर करने में। तो अभी जो हम लोग कवर करेंगे वो बिल्कुल ब्रीफ में होगा, कंसोलिडेटेड होगा, ताकि आप एग्जाम में यूटिलाइज कर सको। चलो स्टार्ट करते हैं फिर। पॉलिटी का ये जो सेशन है वो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन उसके पहले कॉन्ग्रेचुलेट कर लेते हैं उन सभी लोगों को जिन्होंने इस साल यूपीएससी के एग्जाम का रिजल्ट जो अभी आया है 2022 का, उसमें सक्सेस अटेन करी है। तो सबसे पहले उन सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस जिन्होंने बढ़िया रिजल्ट अटेन किया और इस एग्जामिनेशन साइकिल से खुद को बाहर कर पाए। इसके अलावा OnlyIAS कम्युनिटी से भी बहुत सारे पॉजिटिव रिजल्ट्स हमें मिल रहे हैं, जिसमें टॉप 10 में we have 5 ranks. Rank 2 Garima Lohia, rank 3 Uma, rank 4 Smriti, rank 8 Anirudh और रैंक 10 राहुल। और भी कई सारे ऐसे रिजल्ट्स हैं जो स्टिल काउंटिंग में हैं। 100 से ज़्यादा रिजल्ट्स OnlyIAS कम्युनिटी से हैं। So we are very proud of those students who have nabbed the selection of UPSC examination, उन सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस। ठीक है, चलिए हम लोग अब स्टार्ट करते हैं अपना पॉलिटी का पार्ट। बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल ब्रीफ में स्टार्ट करेंगे। पॉलिटी, जिसको हिंदी में हम राज व्यवस्था कहते हैं, polity word Greek word polis से निकला है, जिसका मतलब होता है सिटी स्टेट। तो जो भी अफेयर सिटी स्टेट से कनेक्टेड हुआ करता था उसे हम लोग पॉलिटी कहा करते थे। सिटी स्टेट आज से 2300 साल पहले एंशिएंट ग्रीस में हुआ करते थे और इन सिटी स्टेट्स को आप ऐसे देख सकते हो, ये है यूरोप, ये है ग्रीस, और ये थोड़ा बड़ा सा मैप है ग्रीस का। ग्रीस में कई सारे सिटी स्टेट्स ऐसे थे जिनके नाम आपने कई सारी हॉलीवुड की मूवीज़ में सुने होंगे, जैसे कि एथेंस, स्पार्टा, कॉरिंथ, थेबस और डेल्फी। ये सब मैप में यहाँ दिखाए गए हैं। ये है डेल्फी, ये है कॉरिंथ, ये है माइसीन, एर्गोस, एथेंस, स्पार्टा। ठीक है, तो ये सिटी स्टेट्स थे और इनके अफेयर्स को पहले पॉलिस कहा जाता था, वही आगे चल के पॉलिटी बन गया। इनका जिक्र आपने 300 और ट्रॉय जैसी हॉलीवुड मूवीज में सुना होगा। तो ये तो फंडामेंटल, फंडामेंटल मतलब हुआ कि क्यों हम पॉलिटी को पॉलिटी बोलते हैं। नाउ राज व्यवस्था को सही करेंगे तो बनेगा राज्य प्लस व्यवस्था। राज्य का मतलब हुआ स्टेट और व्यवस्था का मतलब हुआ सिस्टम। सिस्टम उन एलिमेंट्स का एक सेट होता है, सिस्टम सेट ऑफ एलिमेंट्स होता है जो आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। व्यवस्था कुछ ऐसे तत्वों का समुच्चय होती है जो परस्पर अंतर संबंधित होते हैं। ठीक है, और उनके बीच में डिपेंडेंसी होती है। जैसे कि ह्यूमन बॉडी एक सिस्टम है और यहाँ पे कई सारे ऑर्गन्स मिलके ह्यूमन बॉडी को बनाते हैं। बिल्कुल वैसे ही कंप्यूटर भी एक सिस्टम है जिसके सारे ऑर्गन्स मिलके कंप्यूटर को बनाते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो भी, हमारी जो पॉलिटी है वो भी एक सिस्टम है, राज व्यवस्था भी एक व्यवस्था है, मतलब इसमें भी एलिमेंट होंगे और जो एलिमेंट होंगे वो कौन से हैं? तो देखिए, ये चार एलिमेंट्स से मिलकर बनता है हमारा पॉलिटिकल सिस्टम, जिसे हम स्टेट बोलते हैं। तो जो स्टेट है वो जिन चार सिस्टम से मिलकर बनता है, population, territory, government and sovereignty. ये टॉपिक मैं इसलिए टच कर रहा हूँ, हमेशा मैं यहीं से स्टार्ट करता हूँ। और आपको पता होगा कि लास्ट टू लास्ट ईयर्स में ये क्वेश्चन पूछा गया, सिंपल सा उन्होंने पूछा था स्टेट का मतलब क्या है, और उन्होंने इन चारों एलिमेंट्स को कंबाइन करके एक स्टेटमेंट बनाया था and that was the correct answer. मतलब ये सबसे फंडामेंटल टॉपिक है जहां से यूपीएससी क्वेश्चंस पूछती है। That is the most fundamental topic और इस पे यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो पॉपुलेशन का होना बहुत जरूरी है किसी भी स्टेट के स्टेट होने के लिए। Without population we can not call a state state. कोई भी ऐसी जगह, कोई बैरन आइलैंड जहां पे कोई रहता ही नहीं है, हम कैसे स्टेट बोलेंगे? टेरिटरी, अगर कोई एक लोहे के प्लेटफॉर्म पे खड़ा है समंदर के बीचों बीच और वो क्लेम करता है कि वो स्टेट है, कैन नॉट बी। गवर्नमेंट का होना बहुत जरूरी है। कोई अनऑर्गेनाइज्ड ट्राइबल ग्रुप किसी जंगल में रह के खुद को स्टेट नहीं बोल सकता। If they do not have any kind of government, there must be a legislature, an executive and a judicial system. जब तक ये पूरा होगा नहीं आप उसको गवर्नमेंट नहीं बोल पाओगे, और बिना गवर्नमेंट के कोई स्टेट स्टेट नहीं होता। Sovereignty is the supreme power, संप्रभुता सर्वोच्च शक्ति होती है, मतलब सॉवरेनिटी होती है डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी। कोई भी स्टेट अगर सॉवरेन है तो वो अपने इंटरनल और एक्सटर्नल अफेयर्स में डिसीजन मेकिंग में फ्री होता है। That is the meaning of sovereignty. तो ये चारों एलिमेंट्स मिलते हैं तब स्टेट स्टेट बनता है। चलिए स्टेट की डेफिनेशन हो गई। अब बात ये आती है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। चूंकि स्टेट के बारे में अगर हमको जानकारी चाहिए तो हमें इन चारों एलिमेंट्स के बारे में जानकारी इकट्ठा करनी पड़ेगी, क्योंकि यही एलिमेंट्स हैं स्टेट के। If you want to understand state, आपको जानना होगा स्टेट की population, territory, government and sovereignty के बारे में। Indian constitution के रेफरेंस में आपको ये चारों चीजें मिलती हैं एक डॉक्यूमेंट, एक किताब में, जिसे हम कहते हैं Indian constitution. Indian constitution क्या है? Indian constitution सेट है रूल्स का जी, जो हमें या किसी भी कंट्री को गाइड करता है, किसी स्टेट को या किसी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को। ऐसा नहीं कि कॉन्स्टिट्यूशन किसी एक स्टेट का ही हो सकता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन का भी कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है। So that is the definition of constitution. Now constitution fundamental principles की बॉडी होती है जो बताती है कि कैसे किसी स्टेट को, किसी बॉडी को गवर्न किया जाए। पैरेलली ये fundamental law of the land होता है जो लोगों की एस्पायरेशंस एंड गोल्स को फुलफिल करता है। ये एक ऐसा फ्रेमवर्क है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसे हम ब्रीच नहीं कर सकते, और ये फंडामेंटल वैल्यूज को अपने आप में इनकलकेट करता है जिसे वायलेट नहीं किया जाना चाहिए। So that is the conceptual meaning of fundamental, fundamentals of the constitution. Fundamentals पे अगर कोई क्वेश्चन आता है कॉन्स्टिट्यूशन की, you must know. Now go ahead. Constitution एक लिविंग डॉक्यूमेंट है। लिविंग डॉक्यूमेंट का मतलब ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन हमने 1947 से बनाना शुरू किया, 1950 में हमने जिसे फाइनल कर दिया, 1946 से कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग का काम शुरू हो गया था दिसंबर से, तो 1950s में हमने 50 में हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट किया। तो उस कॉन्स्टिट्यूशन को बनी मोर देन 70 ईयर्स हो चुके हैं। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन तब बना था क्या वही आज इंप्लीमेंटेड है? नहीं, हमने उसमें कई सारे चेंजेस किए हैं। That's why हम उसे लिविंग डॉक्यूमेंट बोलते हैं। That is not a static document. Now ये लिविंग डॉक्यूमेंट है क्योंकि ये हमारी नीड्स एंड एस्पायरेशंस के हिसाब से खुद को चेंज कर लेता है। और ये चेंज खुद को कैसे करता है? अब कोई जादू तो है नहीं कॉन्स्टिट्यूशन में कि जैसे मन में आया जब मन में आया चेंज हो गया, ठीक है, ये कोई जादू नहीं जाता जानता कॉन्स्टिट्यूशन। तो कॉन्स्टिट्यूशन लिविंग डॉक्यूमेंट है तो वो चेंज कैसे होता है? वो जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट्स होते हैं उनसे खुद को चेंज करता है, जुडिशियल इंटरप्रिटेशंस एंड जजमेंट से ये चेंज होता है, ये चेंज होता है कन्वेंशन से और स्टैट्यूट्स या जो कानून बनाए जाते हैं उनसे ये चेंज होता है। तो अगर आर्ग्यूमेंट आता है कि which of the following, uh, elements ensures that Indian Constitution is a living document, तो अमेंडमेंट, जुडिशियल इंटरप्रिटेशन, कन्वेंशंस यानी कि परंपराएं और स्टैट्यूट्स यानी कि लॉ, ये सभी इसे लिविंग डॉक्यूमेंट बनाते हैं। ये हमें एक पॉलिटिकल फ्रेमवर्क देता है जहां पर डिसीजन मेकिंग पावर कहां किसको डिस्ट्रीब्यूटेड है ये पता चल जाता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमारी एस्पायरेशंस, आइडियल्स जो हमारे नेशनल स्ट्रगल के दौरान थे उनको भी पोर्ट्रे करता है और हमें ये एक मोरल आइडेंटिटी देता है कि हम इंडिया में रहते हैं। एट the same time ये हमें पॉलिटिकल आइडेंटिटी भी ग्रांट करता है कि आप इंडियन हैं और इंडियन होने के अपने फायदे हैं, ठीक है, आप भारतीय नागरिक हैं, ठीक है, ये आइडेंटिटी हमें हमारा कॉन्स्टिट्यूशन देता है। Now constitutionalism का एक कॉन्सेप्ट है, यहाँ से भी समटाइम्स क्वेश्चंस आ जाते हैं।
कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के बारे में you can have a lot of explanation, but before that एक बात याद रखिएगा, constitutionalism is equal to limitation, limitation on government, limitation on government, that is constitution, और, uh, limitation on the power, that is the meaning of constitutionalism, यानी कि संविधानवाद। संविधानवाद या कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की मीनिंग होती है कि जो भी पावर है उसके ऊपर लिमिटेशन इंपोज की जाएगी। ध्यान दीजिएगा, इन जनरल कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के लिए कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की प्री कंडीशन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की प्री कंडीशन गवर्नमेंट की पावर लिमिटेशन है। So that is the precondition for the constitutionalism, if you getting that point. Now, ऐसा हो सकता है कि किसी स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशन हो लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म ना हो, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ही आर्बिट्री पावर दे रहा है जो भी गवर्नमेंट को हेड कर रहा है। जैसे मान लो किसी समय में जर्मनी में हिटलर हुआ करता था, हिटलर जो भी करता था एक कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग करता था, लेकिन वो आर्बिट्री मैनर में रूल करता था, उसका कॉन्स्टिट्यूशन ही उसको पावर दे देता था। तो वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन तो था लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म नहीं था। पैरेलली आप ब्रिटेन को देख लो, वहां पे कोई रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। समटाइम्स ये भी कहते हैं कि वहां कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है, ऑल्दो अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, but despite not having written constitution they have constitutionalism because उनकी गवर्नमेंट के ऊपर लिमिटेशन है। So that's what I explained. ये गवर्नमेंट को लोगों के एस्पिरेशंस फुलफिल करने का मौका देता है, स्पेसिफाई करता है कि किसके पास क्या पावर्स हैं और बेसिक रूल्स डिफाइन करने के साथ साथ कुछ लिमिटेशंस इंपोज करता है कि कौन क्या कर सकता है। ये एक पॉलिटिकल फिलोसफी है जो बताती है कि जो अथॉरिटी है वो अल्टीमेटली लोगों से ड्राइव करती है सरकार, और लोगों के ऊपर उसका आर्बिट्री यूज नहीं कर सकते। और जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है उसकी बिगनिंग 1215 के मैग्ना कार्टा से मानी जाती है, जब 1215 में जो जॉन ऑफ इंग्लैंड थे उन्होंने कुछ राइट सरेंडर किए फ्यूडल लॉर्ड्स को, ड्यूक्स को, बैरन्स को। So that was the case. ये पहली बार था जब किसी राजा ने अपनी पावर को लिमिट किया। So that was the origin of the constitutionalism. Further English bill of rights, जहां पे राजा रानी जो ऑरेंज के राजकुमार थे और, अ, क्वीन जो थी मेरी, वो आए, जो ग्लोरियस रिवोल्यूशन था 1688 का, वहां के बाद उन्होंने पार्लियामेंट की बातों को माना और इंग्लिश बिल ऑफ राइट्स पर साइन किया, जिसके बाद ये बताया गया कि क्या राइट्स होंगे पार्लियामेंट के, क्या होंगे राइट्स लोगों के और क्या राइट्स किंग एक्सरसाइज करेगा। तो ये भी कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का एग्जाम्पल है। जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का वेस्टर्न आइडिया है वो नेगेटिव है, मतलब यहाँ पर ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्ट हो, डिसएम्पावर हो और लिमिट हो जाए, उनके पास कुछ काम करने का राइट ना हो। But this is not so with the Indian constitution. Indian constitution में जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का एक नोशन है that's positive. It means government will act proactively to ensure that they are Making a positive change in the lives of the people. तो ये पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ। और जो कंपोनेंट हैं जहाँ से हम इंश्योर करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म है या फिर नहीं है, that you can have rule of law होना चाहिए, जिसे ब्रिटिश एक स्कॉलर थे ए वी डाइसी, उन्होंने इंस्टीट्यूट किया था। Now separation of power, her organ अपना अपना काम करेगा। फ्री प्रेस और मीडिया, जहां पर वो गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, अगर कहीं पर किसी ने किसी की पावर को इन्फ्रिंज करने की कोशिश की तो जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, रोकेगी। इलेक्टेड गवर्नमेंट, यानी कि गवर्नमेंट टेम्परेरी नेचर की होती है, if they are not performing well they will be replaced. ठीक है, तो ये कुछ एलिमेंट्स हैं जो कंपोनेंट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को इंश्योर करते हैं। तो ये तो चलो आपको क्लियर हो गया कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म क्या है। नाउ बात करते हैं प्रियम्बल और कॉन्स्टिट्यूशन के सेलिएंट फीचर्स की। Let's go ahead. सबसे पहले हम प्रियम्बल की बात करते हैं। प्रियम्बल देखो, जब भी आप कोई किताब उठाओगे तो उस किताब के सबसे पहले पेज पर एक प्रीफेस होता है। ठीक है, रफीक ने बता दिया कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट है। ठीक है, limited government, government, limited government. ठीक है, बढ़िया कर रहे हो आप लोग। अगर समझ में आ रहा है just be active in comment box. ठीक है, constitution is the fundamental law of the land, that's great, बहुत बढ़िया। चलिए आते हैं अपने इस टॉपिक पे कि जो प्रियम्बल है, जब भी आप कोई किताब खोलते हो तो उस किताब के सबसे पहले एक प्रीफेस होता है, हर बुक में होता है, जहां पे राइटर बताता है कि किताब को उसने क्यों लिखा, उस किताब में क्या है, उस किताब को लिखने का क्या ऑब्जेक्टिव है। बिल्कुल वैसे ही जब अपना कॉन्स्टिट्यूशन उठाओगे तो वहां पे सबसे पहले पेज पर आपको मिलता है प्रियम्बल। प्रियम्बल एक प्रीफेस की तरह है कॉन्स्टिट्यूशन के, जहां पे बताया गया है कि कॉन्स्टिट्यूशन का क्या आइडिया है, क्या उसके आइडियल्स हैं, क्या एस्पायरेशंस हैं, हम इंडिया को क्या बनाना चाहते हैं, ये सारी बातें हमारे प्रियम्बल में लिखी गई हैं। कहा जाता है कि अगर आपको किसी किताब को पढ़ने का पूरा मौका ना मिले तो उठा के प्रीफेस पढ़ लीजिए, आपको किताब में क्या है आइडिया लग जाएगा। बिल्कुल वैसे ही अगर आपके पास Indian constitution को पढ़ने का पूरा समय ना हो, just have a look on the preamble और आपको कॉन्स्टिट्यूशन का फंडामेंटल आइडिया लग जाएगा। इससे पॉलिटी के क्वेश्चन प्रीलिम्स में सॉल्व नहीं होंगे, मैं ये पहले बता दे रहा हूँ। तो इस चक्कर में तो रहना मत कि प्रियम्बल पढ़ के जाएंगे और सारे क्वेश्चन सॉल्व कर हो जाएंगे, क्योंकि सर ने बोला था कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ने का मौका ना मिले तो प्रियम्बल पढ़ लो। ये सब सब ऐसी बातें हैं, फिलोसॉफिकल बातें, इनके चक्कर में ज़्यादा पढ़ना मत ना। ब्रीफ इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है जो कॉन्स्टिट्यूशन के सबसे पहले, देखो बता देता हूँ इसको सबसे लास्ट में नेहरू जी एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लेकर आए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कि क्या ऑब्जेक्टिव होगा कॉन्स्टिट्यूशन का, फिर पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बना, लास्ट में उसी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को थोड़ा सा तोड़ मरोड़ के चेंज करके हमने प्रियम्बल बनाया और उसको सबसे लास्ट में वोट किया। प्रियम्बल को सबसे लास्ट में वोट किया गया और सबसे पहले पेज पे ऐड कर दिया गया। ठीक है, तो ये तो रही बात। तो ये जो स्टेटमेंट है ये रिफ्लेक्ट करता है जो हमारे प्रियम्बल का कि लोगों की होप्स एंड एस्पायरेशंस क्या हैं, और जो प्रियम्बल है हम उसे एक प्रीफेस की तरह देख सकते हैं जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की इंपॉर्टेंट बातों को हाईलाइट कर देता है। Now go ahead, ये बताता है कि हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के पीछे के आइडियल्स क्या हैं, और इसे हमने डिराइव किया ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन से, जिसे पास किया गया था ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी 1947 को। हालांकि ये कोर्ट ऑफ लॉ में इन्फोर्सेबल नहीं है, मतलब अगर कुछ प्रियम्बल में लिखा है सरकार नहीं मान रही तो आप जाके कोर्ट के पास चले जाओ सरकार का गला पकड़ के कि देखो प्रियम्बल में लिखा है नहीं मान रहे हैं, नहीं मानेंगे क्योंकि वो इन्फोर्सेबल है ही नहीं। तो ये सीधी सी बात है, क्वेश्चन आएगा प्रियम्बल इज इन्फोर्सेबल और नॉट, तो नहीं है इन्फोर्सेबल। ऑल्दो ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के ऑब्जेक्टिव को स्टेट करता है और ये मदद करता है जब भी कॉन्स्टिट्यूशन के किसी आर्टिकल में वेगनेस हो तो हम इसकी मदद से इंटरप्रेट कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन को अगर कहीं पर एम्बिग्यूटी है। तो ये स्टेटमेंट आता है preamble can help in case of vagueness in any article for the explanation. सही होगा स्टेटमेंट, हम यूज कर सकते हैं प्रियम्बल का ऐसे, ठीक है ना। प्रियम्बल का टेक्स्ट एक बार देख लो, कई बार खाली टेक्स्ट देख के भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। प्रियम्बल में लिखा गया है, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to it all its citizens justice, social, economic and political liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of, and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and the integrity of the nation in our Constituent Assembly this 26th day of November 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. So that is, that is the text of the preamble. ये प्रियम्बल का टेक्स्ट है। जो प्रियम्बल है वो इंडिकेट करता है कि सोर्स ऑफ अथॉरिटी कौन है इंडिया में। सोर्स ऑफ अथॉरिटी है we the people of India, मतलब यहां पर जो भी पावर गवर्नमेंट के पास है वो लोगों से है। और ये डिक्लेयर करता है कि इंडिया होगा एक सोशलिस्ट, सेक्युलर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक नेशन, ठीक है, सोशलिस्ट, सेक्युलर, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक नेशन। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं कि ये जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी सभी सिटीजन्स को देगा, फ्रेटर्निटी इंश्योर करेगा कि लोग लड़ेंगे झगड़ेंगे नहीं, और देश की इंटीग्रिटी को मेंटेन करेगा। सबसे लास्ट में बताया गया कि इस कॉन्स्टिट्यूशन को हमने कब अडॉप्ट किया, अडॉप्शन की डेट ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर 1949। अडॉप्ट ये तभी हो गया था, इंप्लीमेंट हुआ था ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को। और यहाँ पे एक बात अगर आप टेक्स्ट में देखोगे तो और समझ में आ जाएगी कि कॉन्स्टिट्यूशन को हमने खुद ही अडॉप्ट किया है, हमने खुद ही बनाया है और हमने खुद ही को इस खुद के ऊपर इंप्लीमेंट कर लिया है। मतलब कोई बाहर से सरकार आके हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना के हमारे ऊपर जबरदस्ती थोप के नहीं गई है, ठीक है, बढ़िया, ठीक है, बढ़िया बात है, अच्छी बात है। अकॉर्डिंग टू, हाँ बिल्कुल, पालकी वाला के अकॉर्डिंग प्रियम्बल आइडेंटिटी कार्ड है कॉन्स्टिट्यूशन का, सही बात है। हाँ सिंपल है, इसलिए कोई पढ़ के नहीं जाता, और प्रियम्बल से क्वेश्चन आता है ना दिमाग घूम जाता है। ठीक है, ये अच्छी बात है कि मैं आपकी तरह बोल रहा हूँ। ऐसे क्वेश्चन आएगा तो छः अटेम्प्ट में आप बारह बार क्रैक कर लोगे, ऐसे ही आता है फिर होता नहीं है। हिस्ट्री का लेक्चर मैंने ले लिया है बहुत ब्रीफ में। हाँ मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूँ, just ask. Bag of borrowing पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को बोलते हैं। बढ़िया बात, चलो।
ठीक है, ये बात हो गई। अब आओ देखो, ये देखो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन का है उसमें कुछ चीज़ें चेंज की गई थी हमारे प्रेम्बल में। जैसे प्रेम्बल में जो डिस्क्रिप्शन था उसमें हमने पहले हुआ करता था सॉवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ठीक है, फिर हमने उसको चेंज किया, उसको किया sovereign socialist secular democratic republic. तो यहाँ पे हमने दो कीवर्ड ऐड कर दिए थे, सोशलिस्ट और सेक्युलर। और फिर जो दूसरी लाइन थी यूनिटी ऑफ द नेशन, उसको हमने चेंज करके unity and integrity of the nation कर दिया था। तो कॉन्स्टिट्यूशन में तीन नए वर्ड जोड़े गए थे, दोज वर सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। कुछ लोग इस एंड को भी पकड़ लेते हैं तो बोलते हैं चार वर्ड जोड़े गए थे। आप इतनी टेक्निकलिटी के चक्कर में पढ़ना मत, तीन वर्ड जोड़े गए थे, सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी, बात खत्म, ठीक है। अब इनका मतलब देखना है तो देख लो। सॉवरेन का मतलब ये होता है, sovereignty is the supreme power as I told you earlier. और सॉवरेंटी के दो मतलब होते हैं, internal sovereignty and external sovereignty. मतलब इंटरनल अफेयर्स में पॉलिसी कैसे बनाती है सरकार, देश के अंदर कैसे कामकाज चलेगा वो स्टेट डिसाइड करेगा, ठीक है। और एक्सटर्नल सॉवरेनिटी का मतलब ये होता है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी क्या है, उसमें हमें कोई दूसरा देश डिक्टेट नहीं करेगा, we know हमें क्या करना है, एस जयशंकर जी डिसाइड कर लेंगे क्या करना है, आप परेशान मत हो। सोशलिस्ट का मतलब ये होता है, देखो सोशलिज्म के दो मतलब होते हैं, एक होता है इकोनॉमिक मतलब, एक होता है पॉलिटिकल मतलब। पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से सोशलिज्म का मतलब ये होता है कि हम इक्वलिटी इंश्योर करेंगे, सोशल इक्वलिटी और इकोनॉमिक इक्वलिटी, ये ओवरऑल इसका मतलब है। तो जो इक्वलिटी की बात हम करते हैं एज एन आइडियल, तो ये तो इसका मतलब हो गया पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से कि सोसाइटी में सभी लोग एक बराबर होंगे, सभी को एक जैसे राइट मिलेंगे, किसी के साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। और जब आप इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से जाते हो तो यहाँ पर सोशलिज्म में हम क्लोज्ड इकोनॉमी की बात करते हैं कि जो इकोनॉमी होगी वो क्लोज्ड होगी, सरकार का मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर कंट्रोल होगा, जो कंपनीज होंगी वो पब्लिक सेक्टर्स में रन होंगी। तो देखो जब हम ऑप्ट कर रहे थे तो हम बड़े कंफ्यूज थे कि हम सोशलिज्म अपनाएँ या कैपिटलिज्म अपनाएँ। फिर नेहरू जी थे तो उनका झुकाव सोशलिज्म की ओर ज़्यादा था, लेकिन पटेल जी जो थे वो चाहते थे कि हम कैपिटलिज्म के मॉडल को ऑप्ट करें या उनके कुछ एलिमेंट्स ऑप्ट करें। तो कुल मिला के हमने मध्यम मार्ग निकाला, बुद्धा जी को याद किया और मिडिल पाथ ऑप्ट कर लिया। तो हमने जो मॉडल ऑप्ट किया है that is of democratic socialism, यानी कि हमने डेमोक्रेसी में सोशलिज्म को मिक्स कर दिया, ठीक है। तो कैपिटलिज्म क्या बोलता है, सारे पे प्राइवेट ओनरशिप होगी, और सोशलिज्म बोलता है सारा सरकार ले लेगी। हमने बीच का रास्ता अपनाया, कुछ सरकार को दे दो, कुछ प्राइवेट को रख दो, ठीक है। और हमने इक्वलिटी को स्टैब्लिश करने की कोशिश की। ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के ओरिजिनल टेक्स्ट में नहीं हुआ करता था, इसे हमने फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में 1946 में ऐड किया था। और सोशलिज्म का मतलब होता है कि हम सोशलिस्ट एंड्स को, मतलब डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का मतलब होता है कि हम सोशलिस्ट मीन्स को डेमोक्रेटिक तरीके से अचीव करेंगे। नाउ सेक्युलर, सेक्युलर का मतलब ये होता है कि equidistance to all the religion, सभी धर्मों से एक बराबर दूरी और उन्हें एक जैसा ट्रीट करना।
तो India as a state secular है, मतलब हम सभी धर्मों को, सभी रिलीजन्स को एक जैसा ट्रीट करते हैं, किसी को भी प्रेफरेंस नहीं दी जाती, किसी को भी पीछे नहीं ढकेला जाता। अब यहाँ पे देखिए जो इसकी हिंदी है ना सेकुलरिज्म की, वो वैसे तो होती है धर्मनिरपेक्ष, लेकिन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के टेक्स्ट में जो वर्ड इस्तेमाल किया गया है that is पंथ निरपेक्ष। और पंथ निरपेक्ष इसलिए यूज किया गया है, पंथ निरपेक्ष इसलिए यूज किया गया है क्योंकि इसका अपना एक मतलब है। सेकुलर का वैसे मतलब तो धर्मनिरपेक्ष हो जाता है, लेकिन पंथ निरपेक्ष का मतलब ये है कि हर रिलीजन में कुछ पंथ होता है, हर धर्म में कुछ पंथ होता है। पंथ का मतलब होता है रास्ता। जैसे अगर आप हिंदुज्म को पकड़ो तो हिंदुज्म में आपको वैष्णविज्म मिलेगा, भगवतिज्म मिलेगा, शक्तिज्म मिलेगा, शैविज्म मिलेगा। ये ये हिंदुज्म के भीतर ही कई सारे रास्ते हैं। वैसे आप इस्लाम में जाओगे तो सिया हैं, सुन्नी हैं, इसके अलावा वहाबीज हैं, अहमदियाज हैं, a lot of sect are there. मतलब एक ही गॉड तक पहुंचने के कई सारे रास्ते। क्रिश्चियनिटी में जाओगे तो फिर कैथलिक्स हैं, प्रोटेस्टेंट्स हैं, वैसे ही आपको बुद्धिज्म और जैनिज्म में भी कई सारे सेक्ट मिलेंगे। अब ऐसा ना हो जाए कि कोई सरकार बोले कि देखो हम तो हिंदुज्म को नहीं प्रमोट कर रहे हैं, हम तो शैविज्म को प्रमोट कर रहे हैं, या कोई सरकार ये बोले कि देखो हम इस्लाम को प्रमोट नहीं कर रहे हैं, हम तो सुन्नी जो सेक्ट है उसे प्रमोट कर रहे हैं। तो ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट ना हो, इसीलिए हमने साफ किया कि रिलीजन नहीं, आप उसके विद इन सेक्ट को भी प्रमोट नहीं कर सकते और आपको सभी के साथ इक्विडिस्टेंस मेंटेन करनी होगी। जो कॉन्सेप्ट है, जो कॉन्सेप्ट है इंडियन सेकुलरिज्म का, that is of positive secularism, जहां पे हम सभी रिलीजन को एक जैसा ट्रीट करते हैं। वाइल जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है सेकुलरिज्म का वो नेगेटिव है, जहां पर वो हर रिलीजन से एक डिस्टेंस मेंटेन करके चलते हैं। ठीक है, मतलब वहां पे विमेन पादरी बनेगी कि नहीं बनेगी वो डिसाइड करेंगे, सरकार इंटरवीन नहीं करेगी। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, अगर सबरीमाला टेम्पल में विमेन की एंट्री नहीं होगी तो मामला रिलीजियस है, लेकिन गवर्नमेंट इंटरवीन करेगी। अगर कोई तीन बार तलाक बोल के किसी विमेन को छोड़ देगा तो मामला भले ही रिलीजियस है, गवर्नमेंट इंटरवीन करेगी। मतलब जो डेरोगेटरी प्रैक्टिसेस हैं रिलीजन की, उन्हें बेयर नहीं किया जाएगा। ये मतलब है सेकुलरिज्म का। ठीक है, इसके अलावा देखो एक टर्किश सेकुलरिज्म पहले हुआ करता था, मतलब जहां पे मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने जबरदस्ती रिलीजन को सप्रेस किया। ठीक है, उन्होंने बोला कि आप पांच बार नमाज मत पढ़ो, तीन बार चल पढ़ो चल जाएगा, आप दाढ़ी मन हो रखो ना रखो, मन हो हैट पहनो ना पहनो, वो जो एक टोपी होती है वो पहनो ना पहनो, तो उन्होंने ये कुछ चेंजेस किए, तो वो टर्किश सेकुलरिज्म है। ठीक है, तो टाइप्स होते हैं, मैंने अभी आपको वेस्टर्न, इंडियन और टर्किश तीनों बता दिया। चलो नाउ डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेसी दो वर्ड से मिलकर बना है, डेमोस प्लस क्रेशिया। डेमोस का मतलब होता है पीपल, क्रेशिया का मतलब होता है rule, it means rule of the people. ठीक है, तो डेमोक्रेसी को हमने ऑप्ट किया है जहां पे लोग अपनी गवर्नमेंट को चुनते हैं और एक टाइम लिमिट के बाद उन्हें फिर से वापस से लोगों के बीच में आके अपने लिए वोट मांगना होता है। If they can not succeed in achieving the trust of the people, they will be thrown out of the government. And that is the model of democracy that we have opted in our constitution. Now, republic, republic का सीधा सा मतलब है head of the state must be elected, he or she can neither be nominated nor be hereditary. ठीक है, जो राज्य का मुखिया होगा, जो सरकार का मुखिया, राज्य, राज्य का मुखिया, हेड ऑफ द स्टेट, जैसे हमारे राष्ट्रपति हैं, वो चुने जाएंगे। वो ब्रिटेन की महारानी की तरह हेरिडेटरी नहीं हो सकते। एट द सेम टाइम यहाँ पे उन्हें नॉमिनेट भी नहीं किया जा सकता। सिंपल सा यही मतलब है रिपब्लिक का। नाउ जस्टिस, जो टर्म जस्टिस है इसका मतलब होता है कि हर किसी को वो मिले जो उसके लायक है, ड्यू।
Everyone must get their due, उसे ही कहा जाता है जस्टिस। जस्टिस का मतलब हमेशा किसी को जेल में डालना नहीं होता, जो जुडिशरी जस्टिस कर रही है। जस्टिस का मतलब होता है जो जिसके लायक है उसे आप वो दे दो। मतलब अगर किसी ने क्राइम किया है तो उसको आप पनिशमेंट दो, किसी ने कुछ ऐसा किया है जिससे सोसाइटी को बहुत बेनिफिट पहुंच रहा है तो आप उसे अवार्ड्स दो, भारत रत्न दो, परमवीर चक्र दो, ये भी जस्टिस ही होता है। अब मामला वो दूसरा है कि लोग क्राइम ज़्यादा करते हैं, जेल में ज़्यादा जाते हैं, बाकी लोग अच्छा काम कम करते हैं, तो जस्टिस का कनोटेशन पूरा नहीं हो पाता। तो हमारे यहाँ जो कॉन्सेप्ट है वो तीन तरीके के जस्टिस का है, सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस और पॉलिटिकल जस्टिस। सोशल जस्टिस का मतलब ये होता है कि हम एक इक्विटेबल सोसाइटी बनाएंगे जहां पर सभी लोगों को इक्वल सोशल स्टेटस मिलेगा। इकोनॉमिक जस्टिस का मतलब होता है कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है उनका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ को हम कम करेंगे, ऐसा नहीं किसी के पास खूब सारा पैसा कोई खाए बिन मर रहा। पॉलिटिकल जस्टिस का मतलब यह है कि सभी लोगों को इक्वल राइट होंगे, चाहे वोट करने का राइट हो या फिर इलेक्शन कंटेस्ट करने का राइट हो, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन का राइट हो, सबको बराबर राइट मिलेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं लिबर्टी की। लिबर्टी का मतलब ये होता है कि आप अपने विल को एक्सरसाइज कर पाएं, और लिबर्टी का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रेन, जहां पर आपके ऊपर कोई इंपोजिशन ना हो, आपकी एक्टिविटीज को जबरदस्ती ना रोका जाए। इन फंडामेंटल्स के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, जस्टिस का क्या मतलब है, राइट का क्या मतलब है, लिबर्टी का क्या मतलब है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसीलिए मैं इनको एक्सप्लेन भी कर दे रहा हूँ। देखिए लिबर्टी का मतलब होता है एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रेन, कि आपकी एक्टिविटीज़ को कोई रोके ना। एट द सेम टाइम ये अपॉर्चुनिटी देता है कि आप अपनी पर्सनालिटी को अच्छी तरीके से डेवलप कर सको। लिबर्टी या फिर फ्रीडम, जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सभी इंडिविजुअल्स को लिबर्टी देता है, किसकी? थॉट की, एक्सप्रेशन की, बिलीफ की, फेथ की, वर्शिप की। तो ये पांच चीज़ों की लिबर्टी मिलती है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। कई बार तो सिंपली पूछ लेते हैं कि किस चीज़, किस चीज़ की लिबर्टी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई है, इसमें से कोई एक स्विच कर देंगे दिमाग खराब हो जाएगा। नाउ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस फिर भी लिबर्टी के ऊपर इंपोज्ड होंगे, जो लॉजिकल हो, रीजन पे यानी कि बुद्धि पे बेस्ड हो, वो लगाए जाएंगे। ये नहीं बोलने का अधिकार है तो कुछ भी बोलोगे। जो लिबर्टी के आइडियाज हैं, इक्वलिटी के, फ्रेटर्निटी के, वो हमने फ्रेंच रिवोल्यूशन से लिए। नाउ इक्वलिटी, जो टर्म इक्वलिटी है इसका मतलब होता है एब्सेंस ऑफ प्रिविलेज। ये यूपीएससी पूछ भी चुकी है, यूपीएससी प्रीवियस ईयर में इक्वलिटी का मतलब पूछ चुकी है। मतलब किसी भी व्यक्ति को सोसाइटी में कोई स्पेशल स्टेटस नहीं मिलेगा, सभी लोगों को हम इक्वली ट्रीट करेंगे। ठीक है, ठीक है, political, greater vehicle, lesser vehicle, ठीक है, बढ़िया, अच्छा लिख रहे हो आप लोग, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, you are participating well, सभी लोग बढ़िया पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कंटिन्यू। ओके, जो टर्म इक्वलिटी है इसका मतलब होता है कि स्पेशल प्रिविलेजेस का एब्सेंस, जहां पे सोसाइटी और जो प्रोविजंस हैं उनकी एडुकेट अपॉर्चुनिटी सभी लोगों को मिले। जो प्रिएम्बल है वो सभी लोगों को इक्वलिटी स्टेटस की देता है, अपॉर्चुनिटी की देता है। और ये जो प्रोविजन है इसमें हमने सिविक, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक डायमेंशन को ऐड कर रखा है। That's okay. Now fraternity, fraternity का मतलब है कि एक दूसरे के साथ दुश्मनी नहीं रखेंगे, सबको अपना भाई मानेंगे, एक साथ मिलके रहेंगे। और अगर हम चाहते हैं ना कि देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी बनी रहे, यानी कि सब लोग इकट्ठा रहें और हमारा देश एकजुट रहे, इसके लिए फ्रेटर्निटी बहुत ज़रूरी है। Fraternity is the basic element for securing unity and integrity. अगर लोग ही आपस में कनेक्टेड नहीं है तो देश कैसे कनेक्टेड रहेगा? तो हमारा जो प्रियम्बल है उसके अकॉर्डिंग जो फ्रेटर्निटी है वो दो चीज़ें फुलफिल करती है। एक तो एक व्यक्ति की डिग्निटी को इंश्योर करती है और दूसरा देश की इंटीग्रिटी को इंश्योर करती है। अगर आप हर व्यक्ति को अपने जैसा समझोगे, अपना भाई अपना बहन मानोगे, तो ऐसी कंडीशन में उस पर्सन की भी डिग्निटी मेंटेन रहेगी और आपकी भी मेंटेन रहेगी, क्योंकि एक सेंस ऑफ क्लोजनेस आप में रहेगी तो देश कनेक्टेड रहेगा और नेशन भी जुड़ा हुआ रहेगा। इंटीग्रिटी जो वर्ड है वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से हमने जोड़ा, हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था। ऑब्जेक्टिव्स देखिए, जो प्रियम्बल है उसका फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव हमारे पास क्या है, या फिर हमने ये जो इनकॉर्पोरेट किया है, हमारा जो प्रियम्बल है वो क्या ऑब्जेक्टिव्स रखता है। ये एक वे ऑफ लाइफ है जहाँ पे हम फ्रेटर्निटी, लिबर्टी, इक्वलिटी इन्हें एक साथ जोड़ के रखते हैं। लिबर्टी को आप इक्वलिटी के साथ अलग नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपने लिबर्टी को इक्वलिटी के साथ अलग किया, इक्वलिटी को अगर आपने लिबर्टी से अलग किया तो लिबर्टी और इक्वलिटी के क्या इंपैक्ट होंगे वो मैं अभी आपको बता देता हूं। बिना इक्वलिटी के लिबर्टी में कुछ लोग तो पावरफुल हो जाएंगे, कुछ लोगों के पास कुछ नहीं होगा। मतलब लिबर्टी तो है लेकिन इक्वलिटी नहीं है, तो किसी के पास, जिसके पास लिबर्टी है वो बहुत पावरफुल है और जिसके पास लिबर्टी नहीं है वो तो गया। इक्वलिटी अगर आपने दे दी, लिबर्टी नहीं दी, तो एक व्यक्ति की जो कैपेबिलिटी है आप उसको सप्रेस कर दोगे, क्योंकि आपने सबको बराबर मान लिया, आप किसी को इंपॉर्टेंस दे ही नहीं रहे हो। फ्रेटर्निटी अगर आपने नहीं रखी तो लिबर्टी और इक्वलिटी दोनों बेकार हो जाएंगे, फिर तो आप सब लड़ी मर लोगे, फिर क्या मतलब निकलता है। तो फ्रेटर्निटी के बिना लिबर्टी और इक्वलिटी दोनों ही इंप्लीमेंट नहीं हो पाएंगे। मतलब ये तीनों एलिमेंट आपस में बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं और इंपॉर्टेंट हैं। हमारे Indian constitution के सोर्सेस की बात करते हैं, हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ से उठाया। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा तो हमने 1935 के एक्ट से उठा लिया था। वो जो बनाया हुआ था अंग्रेजों ने, वो हमको समझ में आता था, अच्छा लगता था, हमने उठा के रख लिया। वहाँ से जो उठाया वो है फेडरल स्कीम, यानी कि सेंटर और स्टेट अलग अलग होंगे, दोनों की पावर कॉन्स्टिट्यूशन में होगी। गवर्नर का office, judiciary, public service commission जिसकी आप तैयारी कर रहे हो, इमरजेंसी प्रोविजन जब क्राइसिस आता है तो यूज़ करते हैं, और एडमिनिस्ट्रेटिव डिटेल्स, सब हमने 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से उठा लिया। यहाँ पे हमने बताया कि किस देश से हमने क्या उठाया। ऑस्ट्रेलिया से concurrent list, freedom of trade, commerce and inter जो स्टेट ट्रेड होता है, ज्वाइंट सिटिंग दो हाउसेस के पार्लियामेंट की ऑस्ट्रेलिया से, कनाडा से फेडरेशन का सिस्टम, रेसिड्यूरी पावर सेंटर के पास होगी, स्टेट में गवर्नर्स का अपॉइंटमेंट सेंटर करेगा और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट के पास होगा। आयरलैंड से हमने उठाया डीपीएसपी को, राज्यसभा के मेंबर्स का नॉमिनेशन होगा और प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे होगा। जापान से उठाया प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ, इन्हें अभी आगे मिलेंगे समझेंगे। सोवियत यूनियन जो पहले यूएसएसआर के नाम से जाना जाता था, वहां से हमने फंडामेंटल ड्यूटीज को उठाया। जस्टिस के आइडिया, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल यहां से उठाया, ठीक है। यूके से हमने parliamentary government, rule of law, legislative procedure, single citizenship, cabinet system, prerogative writs जो हमारे आर्टिकल 32 में दिए गए हैं, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस और बाइकैमरलिज्म यानी कि लोकसभा राज्यसभा जैसे दो हाउस होंगे, ये सब यूके से उठाया।
यूएसए से उठाया fundamental right, independence of judiciary, judicial review, impeachment of president, उनको हटाने का तरीका, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जजेस का रिमूवल और वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट, ये सब यूएसए से उठाया। जर्मनी जो पहले वाइमर कॉन्स्टिट्यूशन हुआ करता था, फंडामेंटल राइट्स इमरजेंसी में सस्पेंड कर देंगे, ये हमने उधर से ले लिया। साउथ अफ्रीका से हमने अमेंडमेंट का प्रोसीजर Indian constitution में और राज्यसभा के मेंबर्स के इलेक्शन का तरीका उठा लिया। फ्रांस से हमने रिपब्लिकनिज्म उठाया, head of the state elected होगा, लिबर्टी इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी के आइडियाज भी प्रियम्बल में हमने फ्रांस से उठाए हैं। अब देखिए सुप्रीम कोर्ट ने किस तरीके से प्रियम्बल को इंटरप्रेट किया है या फिर जो एक रिलेशन रहा है फंडामेंटल राइट के साथ उसे एक्सप्लेन करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बेरूबारी यूनियन केस में 1960 में बोला था कि जो प्रियम्बल है वो जनरल पर्पस बताता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कई सारे प्रोविजंस का। एक्चुअली में कॉन्स्टिट्यूशन में जो बातें लिखी गई हैं उनका क्या मतलब है वो प्रियम्बल क्लियर करता है। इसीलिए अगर आपको हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स का माइंड समझना है तो प्रियम्बल पढ़ो, आपको समझ में आ जाएगा वो क्या सोचते थे। इस रिकॉग्निशन के बावजूद कि प्रियम्बल कितना सिग्निफिकेंट है, सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोल दी कि प्रियम्बल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है, मतलब वो पहले पेज पे है, कॉन्स्टिट्यूशन से अलग है, it's not part of constitution. Since it is not part of constitution तो आर्टिकल 368 इस पे लगेगा नहीं, और आर्टिकल 368 इस पे लगेगा नहीं तो इसका अमेंडमेंट हो नहीं सकता था कम से कम बेरूबारी केस तक। फिर आया केशवानंद भारती जजमेंट 1973 का, सुप्रीम कोर्ट ने अपना अर्लियर ओपिनियन जो बेरूबारी केस में था उसको रिजेक्ट कर दिया और बोला प्रियम्बल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है। इसका मतलब कि अगर हम इसमें अमेंडमेंट करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के ग्रैंड और नोबल विलेज जो विजन है उसे एक्सप्रेस करता है। एस आर बोम्मई केस 1994 में आया, सुप्रीम कोर्ट ने एक बार वही बात कही कि प्रियम्बल इंटीग्रल पार्ट है, अपनी ही बात को दोहरा दिया, इसमें कुछ नया नहीं था। नाउ यहां पर देखिए, अब हम बात कर रहे हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के इंपॉर्टेंट फीचर्स की। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लेंथिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन है दुनिया का, रीजन बिल्कुल साफ है, इसमें 448 से ज़्यादा आर्टिकल्स हैं, वैसे 395 ही हैं। जो कैपिटल ए कैपिटल भी किसी कॉन्स्टिट्यूशन के साथ अटैच होता है ना, वो एक अलग कॉन्स्टिट्यूशन होता है, मतलब एक अलग आर्टिकल होता है, कॉन्स्टिट्यूशन थोड़ी हो जाएगा। और जो स्मॉल ए स्मॉल बी होता है वो क्लॉज होता है, ठीक है। तो क्लॉज सब क्लॉज में ए भी जाता है और capital A capital B independent articles होते हैं, ठीक है। सो वैसे तो 450 से ज़्यादा आर्टिकल हैं, बट ओरिजिनली 395 ही है। हमने अलग अलग सोर्सेज से लिया है। इंडिया की जो डाइवर्सिटी है वो बहुत ज़्यादा है, अलग अलग कास्ट, रिलीजन, कास्ट, क्रीड के लोग यहाँ पे रहते हैं। हमारे देश में स्टेट्स को कोई कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बनाने दिया गया तो एक ही कॉन्स्टिट्यूशन बना है, और बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स, प्रॉब्लम्स थी जिनका सोल्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन को देना था, इसलिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा लेंदी बन गया। फेडरल सिस्टम हमने यूनिटरी फीचर्स के साथ अपनाया। फेडरल सिस्टम में हमने सेंटर और स्टेट का प्रोविजन रखा, और जब भी कोई क्राइसिस आएगा तो जो पूरा इंक्लाइनेशन है वो सेंटर की ओर चला जाएगा, ये हमने अडॉप्ट किया। Indian constitution में फेडरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। डुअल गवर्नमेंट सिस्टम है, मतलब एक तो सेंटर है एक स्टेट है। पावर्स का डिवीजन है, तीन जो ऑर्गन्स हैं गवर्नमेंट के, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और लेजिस्लेचर, उनके बीच में कॉन्स्टिट्यूशन को सुप्रीमेसी दी जाती है। ब्रिटेन में पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी है, पार्लियामेंट जो चाहती है वो होता है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है वो माना जाएगा। जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, उसके लिए बहुत सारे प्रोविजंस किए गए हैं ताकि वो अच्छे से अपना काम कर सकें। और बाई कैमरलिज्म है, यानी कि लोअर हाउस और अपर हाउस के बीच का डिवीजन है। Indian constitution यूनिक है कई सारे मामलों में, क्योंकि इसमें कई सारे यूनिटरी फीचर्स इंकॉर्पोरेट किए गए हैं डिस्पाइट बीइंग फेडरल, इसीलिए कई सारे स्कॉलर्स इसे क्वासी फेडरल बोलते हैं। कौन बोलता है Indian constitution को क्वासी फेडरल? आप बताइए कमेंट बॉक्स में, मुझे बताएगा कौन कि क्वासी फेडरल Indian constitution को किसने बोला था। Just put it in the comment box. चलो मेंशन करो। सेंटर को हमने स्ट्रांग बनाया है, ठीक है, और इंडिया सर्विसेज सेंटर और स्टेट दोनों के लिए हैं। इमरजेंसी प्रोविजंस इंक्लाइनेशन दिखाते हैं सेंटर की ओर, और गवर्नर्स अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। ये वो सारी चीज़ें हैं जो हमारे फेडरल स्कीम में यूनिटरी फीचर्स को पोर्ट्रे करती हैं, दिखाती हैं। हमारे यहाँ एक इंडिपेंडेंट और इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम है, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, आइए बताता हूं मैं आपको पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में। Executive is part of legislature, कार्यपालिका व्यवस्थापिका में से ली जाती है। The members of executives are part of the members of legislature. जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट सांसद होते हैं वही मंत्री बन जाते हैं ना, तो ये पार्लियामेंट्री सिस्टम का फीचर है। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, कोई एक फेल कर गया तो पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्ट्री को, पूरी मिनिस्ट्री को रिजाइन करना पड़ेगा। मेजॉरिटी पार्टी का रूल होता है, जिसको सबसे ज़्यादा सीट मिलेंगी वो गवर्नमेंट बनाने के लिए आगे आएगा। हाँ, उसे फिफ्टी परसेंट प्लस वन की मेजॉरिटी मेंटेन करनी पड़ेगी, है तो ठीक है, नहीं कोलेशन गवर्नमेंट बनाओ। प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर की लीडरशिप होती है, चीफ मिनिस्टर स्टेट में, प्राइम मिनिस्टर सेंटर में। लोअर हाउस का डिसोल्यूशन हो सकता है, जैसे कि लोकसभा और स्टेट असेंबली। गवर्नमेंट में कैबिनेट होती है, मतलब कुछ इनर कोर ग्रुप होता है मिनिस्टर्स का जो रूल करता है। हमने सॉवरेनिटी ऑफ पार्लियामेंट और जुडिशियल सुप्रीमेसी के बीच में एक बैलेंस स्टैब्लिश किया हुआ है। पार्लियामेंट को इनफ पावर दी गई है कई सारे मामलों में, उनकी प्रोसीडिंग कैसे चलेगी, वो अपनी प्रोसीडिंग को कब पब्लिश करना चाहते हैं कब नहीं, आप उनका कंटेम्प्ट नहीं कर सकते, वो पनिश कर सकते हैं, बाहरी लोगों को भी पनिश कर सकते हैं। कर्नाटक की, कर्नाटका के असेंबली ने दो जर्नलिस्ट को एक एक साल की जेल सुना दी थी, तो दे हैव दिस राइट. बाकी जुडिशरी सुप्रीम है, ब्रिटेन की तरह हमने सारे राइट्स पार्लियामेंट को नहीं दे रखे, तो हमने एक बैलेंस स्टैब्लिश किया है। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 13, 32 और 136 के तहत जुडिशियल रिव्यू कर सकती है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब ये है कि जो लॉ बनाया गया है हमारे लेजिस्लेचर के द्वारा, जो एक्शंस इंप्लीमेंट किए जा रहे हैं हमारे एग्जीक्यूटिव के द्वारा, वो उसे रिव्यू कर सकते हैं। इवन वो अपने खुद के जजमेंट को रिव्यू कर सकते हैं। और जुडिशियल रिव्यू की अथॉरिटी उनको कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड भी बनाती है। ठीक है, पार्लियामेंट जो है वो रिप्रेजेंटेटिव है लोगों के विल की, उसके पास अथॉरिटी है लॉ बनाने की, और वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के मेजर पार्ट को अमेंड भी कर सकती है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन फ्लेक्सिबल भी है और रिजिड भी है। फ्लेक्सिबिलिटी और रिजिडिटी का मतलब क्या है? अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन रबर का बना है तो उसे फ्लेक्सिबल माना जाता है, और अगर वो लोहे का या ईंट का बना हुआ हो तो फिर उसे रिजिड माना जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, गलत एक्सप्लेनेशन है। ठीक है।
फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये होता है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन को वैसे ही अमेंड कर सकते हो जैसे एक नॉर्मल लॉ बनता है। और रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये होता है कि उसके लिए आपके पास कोई स्पेशल प्रोसीजर है। तो अमेरिका में कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का प्रोसीजर एक स्पेशल है और रिजिड है। वहाँ पे मोस्ट ऑफ द केसेस में तो थ्री फोर्थ मेजोरिटी चाहिए होती है अमेंडमेंट करने के लिए, जबकि ब्रिटेन में तो कॉन्स्टिट्यूशन वैसे ही अमेंड हो जाता है जैसे कि नॉर्मल लॉ बनता है। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ कुछ प्रोविजंस नॉर्मली अमेंड हो जाते हैं, कुछ प्रोविजंस के लिए काफ़ी टफ प्रोविजंस हैं, टू थर्ड की मेजोरिटी चाहिए होती है, और कुछ प्रोविजंस में जो फेडरल स्कीम को इंपैक्ट करते हैं स्टेट का भी कंसर्न चाहिए होता है। तो हमारे यहाँ दोनों का मिक्सचर है। कुछ और भी प्रोविजंस हैं जिन्हें हमें स्पेशल पार्लियामेंट्री मेजोरिटी के साथ अमेंड करना होता है, जहां पे हमें आधे से ज़्यादा स्टेट्स की मदद चाहिए होती है, वो अप्रूव करेंगे तब, ठीक है। तो इस बात को इंश्योर करता है कि वाइडेस्ट पॉसिबल मेजोरिटी हो अगर कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया जा रहा है, स्पेसिफिकली ऐसी स्कीम जो हमारे फेडरेशन को इम्पैक्ट करती हो। अब हम बात करेंगे सिटीजनशिप के बारे में, ठीक है। वी आर गोइंग स्मूथ, सब कुछ एकदम ब्रीफ में मैं बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन करता हुआ चल रहा हूँ, ठीक है, बढ़िया। First past the post system, social system add है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से, सही बात है। केसीवीआर सभी लोगों ने बहुत बढ़िया आंसर किया है, केसीवीआर बहुत बढ़िया। एस के एस कृष्णा, आशुतोष, ठीक है आशुतोष अभी बढ़ा देते हैं, बढ़िया। चलिए सिटीजनशिप की बात करते हैं। सिटीजनशिप के बारे में सबसे पहले बता देता हूं कि सिटीजनशिप एक स्टेटस है जो किसी भी कंट्री में जो स्टेट होता है वो वहां के लोगों को ग्रांट करता है। सिटीजनशिप एक बहुत स्पेशल चीज़ है। सिटीजनशिप खाने में नमक के जैसी होती है, अगर आपको मिली हुई है तो आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन आपकी सिटीजनशिप खत्म कर देंगे तो आपको समझ में आएगा कि आपका क्या लॉस हो गया है। बीइंग सिटीजन ऑफ इंडिया आपको कई सारे प्रिविलेजेस मिलते हैं जो उन्हें नहीं मिलते जो नॉन सिटीजन है। आप किसी भी देश में कहीं फंस जाते हैं तो भारत की सरकार जीरो जी जान जी जान लगा देती है आपको वहां से निकालने में। That's because you are the citizen of India. India में दो तरीके के लोग होते हैं, सिटीजन्स और एलियंस। एलियंस वो हैं जो किसी दूसरे देश के निवासी हैं, वो जादू और पीके नहीं जो दूसरे देश से आते हैं, वो लोग एलियन वाले नहीं, ठीक है। सिटीजन जो वो इंडिविजुअल्स होते हैं जिन्हें स्टेट की फुल मेंबरशिप मिलती है और उनके पास सिविल और पॉलिटिकल राइट्स होते हैं। एलियंस वो होते हैं जो दूसरे देश के निवासी होते हैं, इंडिया में आके रह रहे हैं, उन्हें सारे सिविल और पॉलिटिकल राइट्स नहीं मिलते। एलियंस दो तरीके के होते हैं, फ्रेंडली एलियन और एनिमी एलियन। फ्रेंडली एलियन जैसे कि पीके और जादू, और एनिमी एलियन वो जो अमेरिका के ऊपर हमला करते हैं, ऐसा नहीं है। फ्रेंडली एलियन ऐसे देशों के निवासी होते हैं जिनके साथ हमारे अच्छे रिलेशंस हैं, और एनिमी एलियन ऐसे देशों के निवासियों को कहा जाता है जिनके साथ हम इन वॉर हों। मतलब पाकिस्तान और चाइना के निवासियों को, रेसिडेंट्स को हम एनिमी एलियन नहीं बोल सकते क्योंकि उनके साथ अभी हम लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं। यूक्रेन के लोग रशिया के लोगों को, रशिया के लोग यूक्रेन के लोगों को एनिमी एलियन बोल सकते हैं। So calling anyone enemy alien, it will be a precondition that you are in war with that country. अगर वो आ, मतलब एक सिंपल सी बात कही जाती है पॉलिटिक्स में, in the peace time no country is enemy country. शांति के समय में कोई भी देश दुश्मन देश नहीं होता और किसी भी देश का निवासी एनिमी एलियन नहीं होता। चलो, जो सिटीजनशिप है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट टू में मेंशन किया गया है, ठीक है, आर्टिकल फाइव टू इलेवन के बीच में। ये फुल पॉलिटिकल मेंबरशिप देता है, ये दिखाता है कि आप स्टेट की ओर परमानेंट अपनी एलिजियंस यानी कि निष्ठा रखते हैं। ये ऑफिशियल रिकॉग्निशन है कि आप उस देश का पार्ट हैं। आप प्लेज करते हो कि आप उस स्टेट के लिए लॉयल रहोगे और स्टेट अपने सिटीजन्स को प्रोटेक्ट भी करता है। सिटीजनशिप को अगर आप अवेल करते हो तो आपको मिलते हैं कई सारे राइट्स, आपको फुलफिल करनी होती हैं कुछ ड्यूटीज, आपको मिलते हैं कुछ प्रिविलेजेस और आपके ऊपर होते हैं कुछ ऑब्लिगेशन जिनको आपको फॉलो करना पड़ेगा। कुछ ऐसे ऑफिसेस हैं जिनको केवल इंडियन सिटीजन्स ही एज्यूम कर सकते हैं, जैसे कि president, vice president, supreme court के जज, हाई कोर्ट के जज, अटॉर्नी जनरल, स्टेट के governor, advocate general, member of parliament बनना, वोटिंग का राइट होना, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है, वो तो बात हो गई, स्टेट लेजिस्लेचर का मेंबर बनना और पब्लिक सर्विसेज में रिक्रूट होना और वोट करना, ये सारे राइट्स आपको तभी मिलेंगे जब आप इंडियन सिटीजन होंगे। तो इंडियन सिटीजन होने के बाद ही आपको ये राइट्स मिलते हैं। जो सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अडॉप्ट होने के साथ ही एप्लीकेबल हो गया छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास से। जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें हम देखते हैं कि जो सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है वो इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के कमेंसमेंट यानी कि इंप्लीमेंट होने के साथ इंप्लीमेंट हो जाता है। आर्टिकल 11 जो Indian constitution का है वो ये बताता है कि सिटीजनशिप के संबंध में अगर कोई चेंज किया जाना है या कुछ भी इसके प्रोविजंस बनाने हैं तो ये काम पार्लियामेंट करेगी। इस चीज़ को यूज़ करते हुए पार्लियामेंट ने सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955 बनाया। मतलब सिटीजनशिप के रिलेशन में कोई कानून बनाना है तो पार्लियामेंट बनाएगी, आर्टिकल 11 ऐसा बोलता है। आर्टिकल 5 बोलता है कि सिटीजनशिप डोमिसाइल के बेसिस पे, मतलब जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट हुआ तो जो भारत में रह रहा है वो नागरिक बन गया। आर्टिकल 6 कहता है कि कुछ लोग जो पाकिस्तान से इंडिया आए उनको नागरिकता दी जाएगी। आर्टिकल 7 बोलता है कि जो इंडिया से पाकिस्तान चले गए और फिर पाकिस्तान से इंडिया आ गए उनको राइट्स मिलेंगे। कोई ऐसा व्यक्ति जो इंडियन ओरिजिन का है, मतलब जिनके दादा परदादा, मतलब grand parents, grand grand parents India के थे, वो कैसे नागरिकता ले सकते हैं। आर्टिकल 9 ये बोलता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश की वॉलंटरली सिटीजनशिप अवेल कर लेता है तो हम उसकी सिटीजनशिप खत्म कर देंगे। आर्टिकल 10 ये बोलता है कि अगर किसी के पास सिटीजनशिप है तो वो बनी रहेगी जब तक कि बाई लॉ उसे स्क्रैप ना किया जाए। आप ऐसे किसी की सिटीजनशिप स्क्रैप नहीं कर सकते। और आर्टिकल 11 में ये बोलता है कि सिटीजनशिप के बारे में कोई कानून बनाना है तो पार्लियामेंट बनाएगा। सिटीजनशिप को एक्वायर करने के पांच तरीके हैं, बाय बर्थ, बाय डिसेंट यानी कि वंशानुगत आधार पे, बाय रजिस्ट्रेशन, बाय नेशनलाइजेशन और बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरी। ठीक है।
ओके, सबसे पहले, और हाँ, सिटीजनशिप जाने के तीन तरीके हैं, रिनंसिएशन, टर्मिनेशन और डिप्राइवेशन। ठीक है, तो पाने के पांच तरीके, by birth, by descent, by registration, by naturalisation, by incorporation of territory. और चले जाने के तीन तरीके, रिनंसिएशन, टर्मिनेशन, डिप्राइवेशन। चलो एक एक करके इनको बता देता हूँ। बाय बर्थ, इसे 19, देखो अगर आप भारत में पैदा हुए हो ना तो आपको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। कोई भी अगर भारत में पैदा हो रहा है तो उसको नागरिकता मिल जाती थी, लेकिन 1986 में इसके प्रोविजंस में थोड़ा चेंज किया गया। अगर कोई व्यक्ति 26 जनवरी 1950 या उसके बाद भारत में पैदा होता है और जून 30 1987 के बीच में पैदा होता है तो भारत का नागरिक वो पैदा होने से बन जाएगा। अगर वो जुलाई 1 1987 के बाद पैदा होता है, लेकिन पैदा होते वक्त उसके पेरेंट्स इंडिया के सिटीजन थे, तब उसे भारत की नागरिकता मिलेगी। कोई भी फॉरेन डिप्लोमेट जो इंडिया में पोस्टेड है, कोई टूरिस्ट या फिर कोई एनिमी एलियन जो टेम्परेरी पीरियड के लिए इंडिया में है, अगर इनके बच्चे यहाँ पैदा हो जाते हैं तो उन्हें नागरिकता नहीं मिलेगी। ठीक है, ऐसा थोड़ी है कि यहाँ पे आप आए थे तो आपको नागरिकता मिल जाएगी। बाय डिसेंट, बाय डिसेंट का मतलब ये होता है कि कोई भी बच्चा भारत के भले ही बाहर पैदा हो रहा हो, लेकिन पहले ये था कि अगर उसके पिताजी इंडियन सिटीजन हैं तो उसे नागरिकता मिल जाएगी। पहले मदर सिटीजन है तो नहीं मिलती थी। बाद में 1992 में इसको अमेंड करके जेंडर न्यूट्रल बनाया गया। अगर कोई बच्चा देश के बाहर भी पैदा होता है लेकिन उसके माता पिता में से कोई भी इंडियन सिटीजन है तो भारत का नागरिक बन जाएगा। बाय रजिस्ट्रेशन, बाय रजिस्ट्रेशन में सिर्फ इतना है कि कुछ सर्टेन कैटेगरी ऑफ लोग हैं जो बाय रजिस्ट्रेशन सिटीजनशिप ले सकते हैं। नेचुरलाइजेशन के जरिए तो कोई भी ले सकता है, ठीक है, लेकिन रजिस्ट्रेशन के जरिए कुछ लोग हैं जो सिटीजनशिप ले सकते हैं। जैसे इंडियन ओरिजिन का कोई पर्सन जिसके, जैसे कि उनके grand parents, grand grand parents में से कोई इंडियन ओरिजिन का था, तो वो चाहें तो इंडिया में पाँच सालों तक रह के और उसके बाद अप्लाई करके रजिस्ट्रेशन के जरिए अपनी सिटीजनशिप ले सकते हैं। कोई पर्सन जो किसी इंडियन सिटीजन से शादी कर ले तो वो पाँच साल यहाँ रह के रजिस्ट्रेशन के जरिए सिटीजनशिप ले सकता है। पर्सन जो कॉमनवेल्थ कंट्री के मेंबर हैं, ठीक है, कॉमनवेल्थ में वो देश हैं जो कभी भी ब्रिटेन की कॉलोनी हुआ करते थे, उनका एक ग्रुप बना है कॉमनवेल्थ के फॉर्म में। पहले वैसे ये छः महीने था, छः महीने रह के सिटीजनशिप ले लो, बाद में बढ़ा के इसको पाँच साल किया गया, थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया गया। अब आ जाओ बाई नेचुरलाइजेशन। ये कॉमन प्रैक्टिस है, कोई भी फॉरेनर इंडिया में आके रह सकता है और उसके बाद नेचुरलाइजेशन के जरिए मांग सकता है सिटीजनशिप। कोई भी दूसरा पर्सन। इसकी कुछ कंडीशंस हैं, जैसे कि वो दूसरे देश की सिटीजनशिप रिनाउंस करे, छोड़ दे जहां का वो सिटीजन है। दूसरा, उसका कैरेक्टर अच्छा हो। तीसरा, कि हमारे एट्थ शेड्यूल में 22 लैंग्वेजेस दी गई हैं, उनमें से उसे किसी एक लैंग्वेज की अच्छी जानकारी हो, जस्ट वन, और वो भारत का नागरिक बन सकता है। ठीक है, नाउ।
कोई भी ऐसा स्टेट जो इंडियंस को बाई नेचुरलाइजेशन, मतलब वहां पे लंबे समय तक स्टे करके सिटीजनशिप नहीं ग्रांट करता, हम किसी भी ऐसे देश के निवासी को इंडिया में बाई नेचुरलाइजेशन सिटीजनशिप नहीं देते। गवर्नमेंट ये सारी कंडीशंस वेव ऑफ कर सकती है अगर उन्हें ऐसा लगता है कि उस पर्सन ने science, art, literature, world peace या ह्यूमन प्रोग्रेस में कोई बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया है, कोई बहुत एमिनेंट पर्सन है, भारत सरकार उन्हें इन सभी कंडीशंस के एलिमिनेशन के बाद डायरेक्टली सिटीजनशिप दे सकती है क्योंकि आपने बहुत अच्छा काम किया है। तो Indian citizenship can be rewarded as well. By incorporation of territory, हम किसी भी टेरिटरी को ऑक्यूपाई करते हैं तो हम वहाँ के लोगों को इंडियन सिटीजन बना लेंगे, ठीक है। वैसे तो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर अपना ही हिस्सा है, तो वहाँ को उस टेरिटरी को जब हम वापस से लेंगे तो वहाँ के लोग ऑटोमेटिकली इंडियन सिटीजन बन जाएंगे। मान लो बाद में हम बलूचिस्तान भी ले लेते हैं, इस्लामाबाद ऑक्यूपाई कर लेते हैं, तो वहाँ के लोगों को हम by notification Indian, Indian citizen बना लेंगे, ठीक है। तो टेरिटरी को इनकॉर्पोरेट करने के बाद उन्हें इंडियन सिटीजन बना लिया जाएगा। सिटीजनशिप कैसे चली जाती है? रिनंसिएशन, टर्मिनेशन एंड डिप्राइवेशन तीन तरीके हैं। रिनंसिएशन का मतलब ये होता है, ये वॉलंटरी एक्ट होता है। अगर एक पर्सन इंडिया का सिटीजन है, एट द सेम टाइम वो किसी दूसरे देश की सिटीजनशिप ले सकता है, ले लिया है, तो वह इंडिया की सिटीजनशिप छोड़ सकता है। और जब एक पर्सन अपनी सिटीजनशिप छोड़ता है, मान लो ये तो हो गया रिनंसिएशन कि आपने खुद से अपनी सिटीजनशिप छोड़ दी, तो आप छोड़ सकते हो। मान लीजिए आपके घर में कोई बच्चा है, आपका बेटा है, बेटी है, वो छोटे हैं, अब उन्हें नहीं पता चौदह पंद्रह बारह साल की उम्र में कि इंडिया की सिटीजनशिप का क्या मतलब है, तो उस समय तो देखो वो लोग नहीं रहेंगे सिटीजन, माता पिता ने छोड़ दिया तो उनकी भी गई। लेकिन जब वो अठारह साल के होंगे तो वो चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं कि देखो हमें तब नहीं समझ में आया कि माता पिता ने इंडियन सिटीजनशिप छोड़ दी, बट हम बन, रहना चाहते हैं बिकॉज अभी हमें समझ आ गई है, तो सरकार उनको सिटीजनशिप दे देगी, बिकॉज जब उनके माता पिता ने सिटीजनशिप छोड़ी तो वो माइनर थे, ठीक है। बाय टर्मिनेशन, अगर किसी ने इंडियन सिटीजनशिप के साथ साथ किसी दूसरे देश की सिटीजनशिप को एक्वायर कर लिया और उसने इंडियन सिटीजनशिप को छोड़ा नहीं, तो हम उसकी जो सिटीजनशिप है वो ऑटोमेटिकली टर्मिनेट हो जाएगी। एक तो आप खुद से छोड़ दो, ठीक है, और दूसरा आपने अगर खुद से नहीं छोड़ा है और दूसरे देश की सिटीजनशिप ले ली है तो आपकी सिटीजनशिप टर्मिनेट हो जाएगी, दैट्स टर्मिनेशन। अब तीसरा है डिप्राइवेशन। डिप्राइवेशन का है कि जबरदस्ती आपकी सिटीजनशिप खत्म कर देंगे। अब उसकी कुछ प्री कंडीशंस हैं। ये कंपलसरी टर्मिनेशन होता है। अगर किसी व्यक्ति ने बाई फ्रॉड इंडिया की सिटीजनशिप ली है, ठीक है, या फिर उसने इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर डिसलॉयल्टी शो की है, तो हम उसकी सिटीजनशिप खत्म कर देंगे। इसके अलावा अगर उस पर्सन ने इंडिया से कोई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अनलॉफुली ट्रेड की है या कम्युनिकेट की है किसी एनिमी को ड्यूरिंग द वॉर, तो भी हम उसकी सिटीजनशिप खत्म कर देंगे। अगर किसी व्यक्ति ने सिटीजनशिप इंडिया की ली, वो इंडिया में रहते हुए अभी उसे पाँच साल ही हुए हैं, लेकिन इन बिटवीन उसने एक ऐसा क्राइम कमिट कर दिया जिससे उसे दो साल या दो से ज़्यादा साल की पनिशमेंट मिल गई, तो भी हम उसके सिटीजनशिप खत्म कर देंगे। इसके अलावा कि कोई ऑर्डिनरी इंडियन सिटीजन जो सात साल से इंडिया में नहीं रह रहा है, ठीक है, और वो अपना इंटेंशन भी शो नहीं कर रहा कि वो इंडिया का सिटीजन रह, रह, बने रहना चाहता है, इसके अलावा वो ना तो किसी ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है जिसका इंडिया मेंबर हो और ना ही वो फॉरेन में रह के पढ़ रहा है, तो उसकी सिटीजनशिप स्क्रैप कर देंगे। हालांकि इससे बचने का एक तरीका है कि आप साल में एक बार इंडियन कॉन्सुलेट में जाओ, एक डिप्लोमा, एक होता है एम्बेसी, कुछ कॉन्सुलेट्स होते हैं, कई बार कॉन्सुलेट्स एक से ज़्यादा होते हैं जहाँ पे इंडियन नेशनल्स को दूसरे देश में हेल्प की जाती है, तो आप वहाँ पे जाओ और बता दो कि देखो हम सिटीजन बने रहना चाहते हैं, तो फिर वो नहीं हटाएंगे आपको, ठीक है। चलिए <clears throat> फंडामेंटल राइट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर। रिया शर्मा का कहना है कि पूरा पाकिस्तान ले लेना चाहिए, अक्साई चिन भी ले लेना चाहिए, अफगानिस्तान छोड़ देंगे बफर जोन बनाने के लिए। बहुत बढ़िया प्लान है आपका। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आपके प्लान के बारे में कम्युनिकेट किया जाएगा। एलियंस को भी फंडामेंटल ड्यूटीज फॉलो करनी होती है क्या? कौन से एलियन? वो जो बाहर दूसरे ग्रह से आएंगे या वो एनिमी एलियन, फ्रेंडली एलियन वाले? ठीक है, चलो <clears throat> फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं। फंडामेंटल राइट्स को बताने से पहले मैं राइट्स बता देता हूं। Rights are the claims of the individuals those has been approved by the state and the society. अधिकार मनुष्य के वे दावे होते हैं जिन्हें राज्य तथा समाज के द्वारा वैधता प्रदान कर दी जाती है। एक तो इसका ये मतलब है कि स्टेट राइट्स क्या हैं, वो आपके क्लेम हैं। वैसे क्लेम्स जो आप स्टेट भी बोले कि हाँ आपका क्लेम सही है, सोसाइटी भी बोले आपका क्लेम सही है, तो आपका राइट बन जाता है। दूसरा तरीका ये होता है कि rights are those social conditions without which you can not attain your self development. अधिकार वे परिस्थितियां होती हैं, वो सिचुएशंस होती हैं, कंडीशंस होती हैं जिनकी एब्सेंस में आप अपना सेल्फ डेवलपमेंट नहीं कर पाओगे। तो ये तो मतलब हुआ राइट का। राइट की डेफिनेशन पूछ ली जाए तो आपको पता होना चाहिए कि राइट की डेफिनेशन क्या है, ठीक है। तो, तो राइट का मतलब हो गया। अब फंडामेंटल राइट की बात करते हैं। देखो, जब भी आप किसी चीज़ को डिफाइन कर रहे हो तो उसी चीज़ को यूज़ नहीं कर सकते। राइट्स आर दोज राइट्स, ऐसे नहीं डिफाइन करते। जो चीज़ यूज़ कर रहे हो वो कीवर्ड नहीं आएगा वहाँ पे, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं। कुछ राइट्स बहुत बेसिक होते हैं, इतने बेसिक होते हैं कि अगर वो भी आपसे ले लिए जाएं तो फिर आपके लिए सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा। जैसे आपको बोलने ही ना दिया जाए, भगवान ने जुबान दी है लेकिन आपको बोलने नहीं दे रहे, बोल रहे चुप रहो नहीं तो गोली मार देंगे। अब ये फंडामेंटल राइट है आपका, मतलब बोलोगे भी नहीं तो आप कैसे सर्वाइव कर पाओगे, ठीक है। आपको कहीं आने जाने ना दिया जाए, आपको खाना ना खाने दिया जाए, आपको पानी ना पीने दिया जाए, आपको सफोकेटिंग एटमॉस्फेयर में रख दिया जाए, आपको सोने ना दिया जाए। ये कुछ ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो आपसे नहीं छीनी जा सकती। अगर ये भी आपसे छीन ली जाएंगी तो आप सर्वाइव ही नहीं कर पाओगे। आपको कोई भी पकड़ के जेल में बंद कर दे, बिना मतलब का बंद कर दे। तो देखिए, कुछ राइट्स ऐसे होते हैं ना, वो बहुत बेसिक होते हैं, बहुत फंडामेंटल होते हैं, जिनके बिना एक इंसान सर्वाइव भी नहीं कर पाएगा, उन्हें फंडामेंटल राइट कहा जाता है। तो फंडामेंटल राइट्स इसेंशियल होते हैं ताकि एक व्यक्ति की लिबर्टी को प्रोटेक्ट किया जा सके, ये लिमिटेशंस इंपोज करते हैं गवर्नमेंट के ऊपर कि वो किसी व्यक्ति की लाइफ को हिंडर ना करें। राइट्स को फंडामेंटल इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मोस्ट एसेंशियल कंडीशंस हैं किसी भी व्यक्ति के फुल इंटेलेक्चुअल, मोरल और स्पिरिचुअल स्टेटस को अटेन करने के लिए। फंडामेंटल राइट्स इनएलिनेबल हैं, मतलब इन्हें छीना नहीं जा सकता, क्योंकि इन्हें अगर छीन लिया गया तो नॉर्मल टाइम्स में तो कम से कम आप इन्हें नहीं छीन सकते, स्पेशल टाइम में छीना जाता है। जो कॉन्सेप्ट है फंडामेंटल राइट का, ये अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन से डिराइव्ड है। फंडामेंटल राइट्स में इंडिविजुअल राइट्स और ग्रुप राइट्स दोनों ही इन्वॉल्व हैं, ठीक है। तो ये तो कुछ बेसिक बातें हो गई फंडामेंटल राइट के बारे में। फंडामेंटल राइट्स इन्फोर्सेबल और जस्टिशिएबल हैं। इन्फोर्सेबल का मतलब कि जो कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स दे दिए गए हैं सरकार को उन्हें लागू करना पड़ेगा, ये तो मतलब हुआ इन्फोर्सेबल का। जस्टिसेबल का मतलब ये है कि अगर उन राइट्स को इंप्लीमेंट नहीं किया गया तो आप कोर्ट ऑफ लॉ में जाओ, केस करो, कोई नहीं बोलेगा कुछ, और जिसने इंप्लीमेंट नहीं किया है वो गिल्टी भी माना जाएगा। ये निगेटिव ऑब्लिगेशन है स्टेट के ऊपर। फंडामेंटल राइट ये बताता है कि ये आपको नहीं करना है, that is mention by fundamental right. ये एब्सोल्यूट नहीं है बल्कि रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब बोलने का राइट है, इसका मतलब ये नहीं कुछ भी बोलोगे। Right to speech and expression है, it does not mean you will say anything you want. There must be some kind of restriction and those restriction must be reasonable. Absolute restriction नहीं लगाया जाएगा, ठीक है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाया जाएगा। तो ये बेसिक बातें हैं राइट्स के बारे में। फंडामेंटल राइट्स के नेचर की बात करते हैं। फंडामेंटल राइट्स एब्सोल्यूट राइट नहीं है बल्कि ये रिस्ट्रिक्टेड राइट्स हैं। हर फंडामेंटल राइट में कुछ लिमिटेशंस आपके ऊपर दिखेंगी। कुछ स्कॉलर्स तो गुस्से में आके ये भी बोल देते हैं कि जो पार्ट थ्री है चैप्टर जिसमें फंडामेंटल राइट दिया गया है, इसे हमें ये नहीं बोलना चाहिए कि ये फंडामेंटल राइट इस चैप्टर का टाइटल मत रखो, इस, इस चैप्टर का टाइटल रखो लिमिटेशंस ऑन फंडामेंटल राइट, क्योंकि इसमें फंडामेंटल राइट कम बताए गए हैं और लिमिटेशंस इसमें ज़्यादा बताई गई हैं। खैर वो तो नाराजगी की बात है। कॉन्स्टिट्यूशन सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करता है एक इंडिविजुअल के फंडामेंटल राइट के एंजॉयमेंट पे और ऑथराइज करता है पार्लियामेंट को कि वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं। फंडामेंटल राइट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाने के सर्टेन ग्राउंड्स हैं जो ये हैं। स्टेट की सॉवरेनिटी और सिक्योरिटी के लिए, पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और डिसेंसी के लिए, वीकर सेक्शन की वेलबीइंग के लिए जैसे कि बच्चे, women, S C, S T and OBC, और किसी फॉरेन स्टेट के साथ फ्रेंडली रिलेशन के लिए, इन सभी चीजों को प्रोटेक्ट करने के लिए fundamental rights can be restricted. बढ़िया बात, चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ फंडामेंटल राइट्स ऐसे जो एब्सोल्यूट हैं, कुछ फंडामेंटल राइट्स हैं जो एब्सोल्यूट हैं। वैसे तो फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं होते, रिस्ट्रिक्शन होते हैं, लेकिन कुछ फंडामेंटल राइट के ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। जैसे आर्टिकल 17, राइट अगेंस्ट अनटचेबिलिटी। आप किसी को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, टच मी नॉट वाला जेस्चर आप शो नहीं कर सकते कि मेरे नज़दीक मत आओ जस्ट बिकॉज तुम किसी कास्ट से बिलोंग करते हो। अगर आपने ऐसा किया यू विल बी पनिश्ड। और इस आर्टिकल के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई एक्सेप्शन नहीं है कि आप इस कंडीशन में अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस कर सकते हो और इस कंडीशन में नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। You can not practice untouchability, मतलब नहीं कर सकते, कोई इफर्ट नहीं।
राइट टू एजुकेशन, 6 से 14 साल के बच्चों को राइट टू एजुकेशन मिला है आर्टिकल 21 ए के अकॉर्डिंग, मतलब मिला है, सबको मिला है बिना किसी एक्सेप्शन के। आर्टिकल 24, 14 साल से कम उम्र के बच्चों को हैजार्डस वर्क में एम्प्लॉय नहीं किया जाएगा, मतलब नहीं किया जाएगा, बात साफ है, कोई एक्सेप्शन नहीं है कि इस कंडीशन में आप एम्प्लॉय कर सकते हो, इस कंडीशन में नहीं कर सकते हो, ये सब कुछ नहीं, नहीं कर सकते मतलब नहीं कर सकते। Article 25 clause 1, right to freedom of conscience, आप अपनी अंतरात्मा से क्या सोचते हो, इनर सेल्फ में क्या सोचते हो, इसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, इसके ऊपर तो कोई लगा भी नहीं सकता रिस्ट्रिक्शन में, क्या लगाओगे, मतलब मैं अपने मन में जो सोचना चाहता हूँ सोचूंगा, आप क्या कर लोगे, मैं बताऊंगा नहीं मैं क्या सोच रहा हूँ, आई विल नॉट टेल, ठीक है। चलो बात करते हैं फंडामेंटल राइट्स की। फंडामेंटल राइट्स जो आर्टिकल 20 और 21 में गारंटी किए गए हैं, उनको अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी के सारे फंडामेंटल राइट नेशनल इमरजेंसी में सस्पेंड किए जा सकते हैं। आर्टिकल 19 को केवल तब सस्पेंड किया जा सकता है जब जो नेशनल इमरजेंसी है वो वॉर या फिर एक्सटर्नल एग्रेशन के बेसिस पे लागू की गई हो। अगर आर्म्ड रेबेलियन के बेसिस पे इमरजेंसी लागू की गई है तो वहां पर आर्टिकल 19 सस्पेंड नहीं होगा। ये तो फंडामेंटल बात हो गई, when it can be suspended. Amendability of fundamental right की बात करते हैं। फंडामेंटल राइट अमेंड हो सकता है कि नहीं हो सकता है, बड़ा क्वेश्चन रहा इसका भी। नहीं और भी है, कॉमन सेंस लगाया करो समझ में आ जाएगा डीडी, ठीक है। मोहित ठीक है, ठीक है अचिंत, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। लिमिटेशन ज़्यादा हैं, राइट कम लगता है, बिल्कुल सही। कैथरीन पियर्स, सर्टेन कंडीशंस हैं, आई टेल, मेडिकल ग्राउंड्स पे चलता है, कोरोना हुआ तो ठीक है, कर सकते हो आप, टच मी नॉट वाला जेस्चर मेडिकल ग्राउंड पे चलेगा। Social discrimination is not allowed. अब आइए बात करते हैं कि फंडामेंटल राइट की अमेंडेबिलिटी। पहला अमेंडमेंट एक्ट आया था 1951 में, जहां पे आर्टिकल 14 में क्लॉज 4 ऐड किया गया और ये बोला गया कि एस सी एस टी के लिए हम स्पेशल प्रोविजन कर सकते हैं, ठीक है। और ये आया रिजर्वेशन सिस्टम। अब यहाँ पे जब पहला अमेंडमेंट किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, so this amendment was in fundamental right, तब डिबेट इमर्ज होके आई कि क्या हम फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकते हैं, जैसे पार्लियामेंट ने फट से अमेंड कर दिया, जैसे कि फट से अमेंड कर दिया। Okay, Shankari Prasad versus Union of India case 1951, Supreme Court ने यह बोला कि फंडामेंटल राइट अमेंड किए जा सकते हैं गवर्नमेंट के द्वारा। जवाहरलाल नेहरू जी थे प्रधानमंत्री, अब सुप्रीम कोर्ट कैसे मना करे, पाप लग जाएगा, इतने महान नेता थे। तो शंकरी प्रसाद केस में तो बोले कि फंडामेंटल राइट अमेंड कर सकते हैं, ठीक है।
Sajjan Singh versus state of Rajasthan case आया 1965 में। सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर से बोला कि फंडामेंटल राइट अमेंड कर सकते हैं। तो शंकरी प्रसाद केस में भी बोला, सज्जन सिंह केस में भी बोला, तो दोनों ऐसे केस आए थे, शंकरी प्रसाद सज्जन सिंह बोला कर सकते हो अमेंड। फिर आए Golaknath versus state of Punjab case, supreme court ने बोला कि फंडामेंटल राइट गोलकनाथ केस में इन्होंने बोल दिया कि फंडामेंटल राइट पार्लियामेंट अमेंड नहीं कर सकती। अब ये बात उस समय देखो इंदिरा गांधी जी हुआ करती थी प्राइम मिनिस्टर, इंदिरा गांधी जी को बहुत बुरा लगा। उन्होंने बोला कि जब पापा थे तब तो आप बोल रहे थे कि अमेंड कर सकते हैं, शंकरी प्रसाद केस में आपने बोला, सज्जन सिंह केस में बोला कि अमेंड कर सकते हैं, जब पिताजी हुआ करते थे, जब पिताजी के अलावा शास्त्री जी भी थे तब भी आपने बोला कि अमेंड कर सकते हैं, और जब हम आए हैं प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो आप गोलकनाथ केस में बोल रहे हो कि अमेंड नहीं कर सकते हैं। तो उन्होंने बोला देखो आपके पिताजी सज्जन आदमी थे और आप सज्जन आदमी नहीं हो, ठीक है, आप सज्जन औरत भी नहीं हो, तो फिर आपके ऊपर भरोसा नहीं है, तो आपको तो अमेंड नहीं करने देंगे। अब जब ऐसा हुआ तो इंदिरा गांधी जी बहुत नाराज हो गई और उन्होंने twenty fourth constitutional amendment act pass किया 1971 में। उन्होंने पार्लियामेंट के जरिए आर्टिकल 13 में क्लॉज 4 ऐड किया, ठीक है। एक्चुअली में आर्टिकल 13 में एक बात कही गई है, any law which violates fundamental right will be null and void. कोई भी ऐसा लॉ नहीं हो सकता जो फंडामेंटल राइट को वायलेट करे। आप अगर ऐसा करते हो तो फिर वो नल एंड वॉइड हो जाएगा। उन्होंने आर्टिकल 13 में ये जो लॉ वर्ड है इसका इंटरप्रिटेशन चेंज कर दिया और बोला कि आर्टिकल 368 के तहत जो अमेंडमेंट किया जाता है that will not be considered as the law under article 13। मतलब कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करके फंडामेंटल राइट में चेंज किया जाता है तो under article 13 it will not be considered as law, and if under article 13 it will not be considered as law, तो फंडामेंटल राइट में जो चेंज किया गया है बाय द कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट वो लेजिटिमेट बना रहेगा और सुप्रीम कोर्ट वहां पे जुडिशियल रिव्यू का इस्तेमाल नहीं कर सकता। ठीक है, ठीक है। इन्होंने आर्टिकल 368 का टाइटल भी चेंज कर दिया। पहले इसका टाइटल हुआ करता था कि amendment and the procedure of the procedure for the amendment of the constitution, बाद में power of parliament to amend the constitution and procedure therefore, ये टाइटल इन्होंने चेंज कर दिया। ठीक है, और यहीं पर क्लॉज 3 भी ऐड किया गया जिसमें लिखा गया nothing in article 13 shall apply to any amendment made under this article. इस चीज को भी यहां पे मेंशन कर दिया। फिर केशवानंद भारती केस आया 1973 का। सुप्रीम कोर्ट ने देखा।
700 पेज का जजमेंट पास किया सुप्रीम कोर्ट ने। अब बोला कि इंदिरा गांधी जी जो कह रही हैं सब सही है, उनको जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज करना है कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। बस 700 पेज में कहीं कोने में उन्होंने लिख दिया कि बेसिक स्ट्रक्चर वायलेट नहीं होना चाहिए। उनका मतलब साफ था कि देखो ये घर बना हुआ है, इस क्लासरूम है जिसमें मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, अब इस क्लासरूम में आपको कोई रिनोवेशन करना है, कुछ पेंटिंग करवानी है, कुछ और वुड वर्क करवाना है तो आप करवा लो, लेकिन अब इसका मतलब ये थोड़ी है कि एक रम्मा लेके आप नींव की जो ईंट है वो ले जाके खोदोगे, ये थोड़ी अलाउ किया जाएगा, रिनोवेशन करवा सकते हो। तो यही सुप्रीम कोर्ट ने बोला केशवानंद भारती जजमेंट में कि you can have changes in the constitution but these kind of changes can not destroy the basic structure of the constitution. सरकार ने पूछा कि क्या है बेसिक स्ट्रक्चर बता दो, उन्होंने कहा कभी आइएगा चाय पे बताएंगे क्या है बेसिक स्ट्रक्चर। वो कई बार चाय पे गए बट उन्होंने बताया नहीं। तो बेसिक स्ट्रक्चर क्या है ये जुडिशरी ने कभी नहीं बताया। कई सारे जजमेंट में कुछ चीज़ें जो वो बेसिक स्ट्रक्चर डिक्लेयर कर चुके हैं वो हमको पता है, वो मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि supremacy of constitution, republican and democratic form of government, secular character of constitution, separation of power, federal character of the constitution, welfare state, unity and integrity, sovereignty, democratic character, unity of the country, freedom, individual freedom और वेलफेयर स्टेट। इन सभी को अभी तक कोर्ट किसी न किसी केस में फंडामेंटल प्रिंसिपल मानते हुए बेसिक स्ट्रक्चर डिक्लेयर कर चुके हैं। दो डॉक्ट्रिन बता देता हूं, डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी और doctrine of eclipse. Judicial review की पावर है सुप्रीम कोर्ट के पास अंडर आर्टिकल 13। इसका मतलब कि कोई भी कानून अगर पार्लियामेंट ने बनाया है और वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता है तो वो उसे नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर सकते हैं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल बना सकते हैं। अब पहले प्रॉब्लम ये हो जाती थी कि मान लो एक बड़ा सा कानून बना, उसमें चार क्लॉज हैं, 1, 2, 3 एंड 4। अब इसमें एक क्लॉज 1 है जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करता है, 2, 3 और 4 नहीं करते हैं, तो क्या करेंगे, पूरा कॉन्स्टिट्यू पूरा जो लॉ है वही स्क्रैप कर देंगे। तो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी में ये बोला कि ऐसा नहीं है, if a law has several part and only a single part is violating constitution, then that part will be declared as null and void that is violating the constitution, not every part, not each and every part. ठीक है, तो अगर इसका केवल एक हिस्सा यानी कि पहला क्लॉज कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में है तो सिर्फ इस पार्ट को हम लोग नल एंड वाइड डिक्लेयर करेंगे, ये दूसरा तीसरा चौथा वैलिड रहेगा। इसे कहा जाता है डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी, मतलब several parts will be there and only that part will be considered as null and void which has violated constitution and not the complete law. फिर आता है doctrine of eclipse. Doctrine of eclipse का मतलब यह है कि कई सारे ऐसे कानून थे जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बनने से पहले हुआ करते थे। अब हमारा जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो वो सारे कानून खत्म हो गए और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के जो लॉज थे वो इंप्लीमेंट हो गए। अब बड़ा सवाल ये आया कि मान लो वो वो कानून कहाँ गए, मतलब हमने उनको स्क्रैप भी नहीं किया और हम उन्हें लागू भी नहीं कर रहे, तो उनके साथ हुआ क्या? तो इसके बाद हमारे सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि जैसे सूर्य ग्रहण मान लो कि सूर्य चाँद को ढक लेता है, ये सूर्य है, ये चाँद को ढक ले रहा है। ऐसे केस में ऐसा नहीं है कि चाँद कहीं गायब हो गया है, चाँद अपनी जगह पर है, उसके ऊपर केवल एक्लिप्स यानी कि ग्रहण आ गया है, और जब सूर्य यहाँ से हट जाएगा तो चाँद विजिबल हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे यही बात कही गई कि मान लो एक लॉ पहले से एग्जिस्टेंस में था जो हो सकता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आने से पहले भी रहा हो, और कोई नया हमारा पार्लियामेंट, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, तो वो जो पुराना कानून है ना वो कहीं गया नहीं है, बस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पीछे छुप गया है। और जब हमारा कोई भी ऐसा लॉ है जो हमने हटा दिया, मतलब हमने उस लॉ को ख़त्म कर दिया अपने कॉन्स्टिट्यूशन में से, वो प्रोविजन हटा दिया, तो जो पहले वाला प्रोविजन था ना वो ऑटोमेटिकली एप्लीकेबल हो जाएगा। इसे कहा गया doctrine of eclipse. I hope मैंने बता दिया कि डॉक्ट्रिन ऑफ एक्लिप्स क्या है और डॉक्ट्रिन ऑफ सेवरेबिलिटी क्या है। ठीक है, छह फंडामेंटल राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अभी हैं। Right to equality article 14 to 18, right to freedom article 19 to 22, right against exploitation article 23 and 24, right to freedom of religion article 25 and 28, cultural and educational rights article 29 and 30, right to constitutional remedies article 32। ठीक है, सात फंडामेंटल राइट हुआ करते थे 1971 में फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के जरिए जो आ, हमारा राइट टू प्रॉपर्टी था उसे स्क्रैप करके आर्टिकल 300 ए के तहत एक लीगल राइट बना दिया गया। आर्टिकल 20 और 21 ये तो पॉइंट मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं। आर्टिकल 12 बताता है कि स्टेट का क्या मतलब है। Union government, state government, panchayat, municipality, district boards, ये सारे पार्ट होंगे किसका? स्टेट का। कुछ अदर अथॉरिटीज चाहे वो स्टैचुरी हो या नॉन स्टैचुरी हो, ये सब स्टेट का पार्ट हो जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने प्राइवेट बॉडीज या एजेंसीज को भी स्टेट की डेफिनेशन में डाल दिया है जो स्टेट की जैसे काम करते हो या उनके पास स्टेट जैसी पावर हो। जो टर्म स्टेट है इसे एक वाइडर सेंस में डिफाइन किया गया है गवर्नमेंट एजेंसीज को लेकर। कोई प्राइवेट एजेंसी है जो सरकार का काम करती है, सरकार जैसी पावर रखती है, वो भी माना जाएगा कि स्टेट ही है। तो आर्टिकल 12 हो गया ये। आर्टिकल 13 जुडिशियल रिव्यू की पावर देता है, जिसमें बोला गया है कि all laws inconsistent with और in violation of any of the fundamental shall be void, fundamental right shall be void. कोई भी कानून ऐसा नहीं हो सकता जो फंडामेंटल राइट को वायलेट करता हो, अगर है तो हम उसे नल एंड वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। जो टर्म लॉ है आर्टिकल 13 में, इसका वाइडर कैनोटेशन है जिसमें शामिल है परमानेंट या फिर temporary, statutory instrument, orders, bylaws, regulations या नोटिफिकेशंस सब लॉ माने जाएंगे और ये कोई भी फंडामेंटल राइट वायलेट नहीं कर सकते। केशवानंद भारती केस में ये बोला गया, इवन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लॉ की कैटेगरी में आता है अंडर आर्टिकल 13। इसीलिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट फंडामेंटल राइट को चेंज कर रहा है उसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू लग सकता है। और आर्टिकल 226 में सिमिलर पावर जो है वो हाई कोर्ट के पास भी है।
आर्टिकल 14 की बात करते हैं, right to equality. Equality before law और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात की गई है। इक्वलिटी बिफोर लॉ का मतलब ये है कि कानून के सामने सब बराबर हैं, किसी को कोई स्पेशल प्रिविलेज नहीं है, that is the meaning of equality. ये एक नेगेटिव कॉन्सेप्ट है, मतलब कोई भी पर्सन अबव द लॉ नहीं है। इसका मतलब होता है कि किसी को कोई स्पेशल प्रिविलेज, प्रिविलेज नहीं मिलेगा और हर person irrespective of their social status उनके ऊपर कोर्ट के जुरिस्डिक्शंस इंप्लीमेंट होंगे। Equality before law rule of law का एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है। Equal protection of law, rule of law का मतलब है, इक्वलिटी बिफोर लॉ का मतलब है कानून के सामने सब बराबर। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि कानून के सामने अगर आप सबको बराबर ट्रीट करोगे तो कई बार ये इनइक्वलिटी हो जाएगी। सिंपल सी बात है, एक प्रेग्नेंट वुमेन है और एक हेल्दी पर्सन है। कोई ऐसी वुमेन है जो प्रेग्नेंट नहीं है और कोई ऐसी वुमेन है जो प्रेग्नेंट है, दोनों ने क्राइम कमिट किया है। आप दोनों को इक्वल पनिशमेंट नहीं दे सकते, इवन दो दोनों ने इक्वल क्राइम कमिट किया हो, क्योंकि जब आप एक प्रेग्नेंट वुमेन को पनिश कर रहे होते हैं तो आप एक बच्चे को भी पनिश कर रहे होते हैं जो उनके यूट्रस में है और उसने कोई क्राइम कमिट नहीं किया है, तो उनके लिए कुछ रियायतें रहेंगी, उसके बेसिस पर पार्डन भी होता है। तो ये कहा जाता है equality must be in equal circumstances, समानता समान परिस्थितियों में होनी चाहिए। Equality in unequal circumstances is inequality in itself. मैं दोहराता हूं अपनी लाइन को, equality in unequal circumstances is inequality in itself. असमान परिस्थितियों में समानता अपने आप में असमानता होती है। गेटिंग माय पॉइंट? मान लेते हैं कि 10 लोगों को रेस में शामिल किया जाना है और एक व्यक्ति है जो पैर से ठीक से चल नहीं सकता और आपने सभी को एक ही स्टार्टिंग पॉइंट पे खड़ा किया हुआ है क्योंकि आप तो इक्वलिटी बिफोर लॉ में बिलीव रखते हो, लेकिन ये इनइक्वलिटी है क्योंकि वो पैरों से ठीक से नहीं चल सकता, वो एक दिव्यांग पर्सन है। आपको उसे 500 मीटर आगे खड़ा करना चाहिए अगर रेस 1000 मीटर की है तो, तब होगी इक्वलिटी, ताकि वो कंपीट कर सके। इसी प्रिंसिपल को अपहेल्ड किया गया है इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ में। ये पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है, जो वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन का कॉन्सेप्ट है, उसे डिनोट करता है। इसके बेसिस पे कई तरीके का डिस्क्रिमिनेशन अलाउ किया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि कोई ऐसा स्टेट है जहां पे लिकर को बैन कर दिया गया है, लेकिन वहां पे जो सोल्जर्स हैं, जो हमारे आर्मी के जवान हैं, उन्हें लिकर का कंजम्पशन अलाउ किया जाएगा। या फिर मान लेते हैं कि वुमेन डिसएडवांटेज की कंडीशन में है, तो हम उनके लिए कोई स्पेशल प्रोविजन करेंगे, that is also lies under equal protection of law. हाँ, जब भी ऐसा किया जाए तो दो कंडीशंस का ध्यान रखा जाता है। जब भी आप स्पेशल प्रिविलेज किसी को दे रहे हो तो पहला पॉइंट होता है होमोजेनिटी। दो प्रिंसिपल्स अपहेल्ड किए जाते हैं जब equal protection of law implement किया जाता है, और दूसरा पर्पस।
होमोजेनिटी का मतलब ये है कि अगर आपने किसी एक सोल्जर को लिकर का कंजम्पशन अलाउ किया है तो सारे सोल्जर्स को लिकर का कंजम्पशन अलाउड होगा। ऐसा नहीं कि एक बटालियन पी सकती, दूसरा बटालियन नहीं पी सकती, ठीक है। तो सबको मतलब एक जैसा सबको ट्रीट करना होगा। सिमिलर जैसे जो लोग हैं, अगर आपने किसी एक वुमेन को कोई स्पेशल राइट दिया है तो सारे वुमेन को देना पड़ेगा। अगर आप सर्टेन एक कास्ट ग्रुप को कोई राइट दे रहे हो तो उस कास्ट ग्रुप के सभी लोगों को राइट देना पड़ेगा। It means you have to maintain homogeneity. And the next point is purpose. जब आप सोल्जर्स को लिकर का कंजम्पशन अलाउ कर रहे हो ना, तो उसका एक पर्पस है कि थोड़ा सा लिकर का कंजम्पशन मान लेते हैं 100 एम एल आप उनको अलाउ कर रहे हो, 100 M L they can consume. तो 100 एम एल अगर वो लिकर का कंजम्पशन करेंगे तो उनका माइंड थोड़ा लाइट रहेगा, फ्री रहेगा, they will feel better, they will be healthy. ये पर्पस है लिकर कंजम्पशन का सोल्जर्स के लिए कि उनका मन हल्का रहे, माइंड फ्री रहे, वो हेल्दी फील करें। इसके लिए आप उनको लिकर का कंजम्पशन अलाउ कर रहे हो। अब उसके लिए आपको क्वांटिटी डिफाइन करनी होगी कि 100 एम एल, 200 एम एल आप अलाउ कर रहे हो, इसके ऊपर नहीं। पता चला कि कोई एक बोतल लेके और फिर कहीं पे पड़ा हुआ है, तब तो पर्पस डिफीट हो गया ना। तो पर्पस इज इंपॉर्टेंट। अगर आपने विमेन को कोई स्पेशल प्रिविलेज देना है, आप मान लीजिए उनको 33% रिजर्वेशन दे रहे हो कि उनका अपलिफ्टमेंट हो, तो वो पर्पस फुलफिल होना चाहिए, तब आप वो दोगे, नहीं तो नहीं दोगे। तो ये होता है दूसरा पॉइंट जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। Rule of law, rule of law का कॉन्सेप्ट एवी डायसी ने दिया था, जिसके तहत सारी चीजें लॉ के बेसिस पर होनी चाहिए within the limits of the law. Arbitrary decision जो एक इंडिविजुअल गवर्नमेंट ऑफिशियल का होता है ये उसको लिमिट करता है, और सुप्रीम कोर्ट ने हेल्ड किया है कि जो रूल ऑफ लॉ है आर्टिकल 14 के एम्बिट में, वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर है। आर्टिकल 15 डिस्क्रिमिनेशन को रोकता है ओनली ऑन इन पांच ग्राउंड पे, रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ। इन पांच ग्राउंड पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। वर्ड ओनली का मतलब यह है कि बाकी किसी ग्राउंड पर डिस्क्रिमिनेशन हो सकता है। आर्टिकल 15 क्लॉज 1 ये बोलता है कि इन पांच ग्राउंड्स पर केवल स्टेट डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता, ठीक है, on 5 grounds only by state, ठीक है। आर्टिकल 15 क्लॉज 2, पांच ग्राउंड्स पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता, मतलब देखिए नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन 5 ग्राउंड्स और combination by both state and private individual. ये तो केवल स्टेट के लिए है, ठीक है, ये प्राइवेट इंडिविजुअल के लिए भी एप्लीकेबल है, जैसे public places, parks, road, wells, यहाँ पे आप किसी के एक्सेस को बार नहीं कर सकते। नॉन डिस्क्रिमिनेशन एक इनेबलिंग प्रोविजन है, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन, ये इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ से डिराइव्ड है आर्टिकल 14 से। इसी के बेसिस पर हमने कहा था आप स्पेशल प्रोविजन कर सकते हो। आर्टिकल 15 क्लॉज 3 इनेबलिंग प्रोविजन है जो कि विमेन और चिल्ड्रन को स्पेशल प्रोविजन देता है। इसी के बेसिस पे सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में रिजर्वेशन दिया गया है।
आर्टिकल 15 क्लॉज 4 स्टेट को परमिट करता है कि वो स्पेशल प्रोविजन कर सकते हैं सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस के लिए। एस सी एस टी के लिए रिजर्वेशन का प्रोविजन आर्टिकल 15 क्लॉज 4 के तहत किया गया है और इससे हमने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए संविधान में संशोधन करके जोड़ा था। Four exceptions to non discrimination are enabling provisions, मतलब ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कोर प्रोविजंस नहीं है, rather they are enabling provisions जिन्हें बाद में ऐड किया गया है। ठीक है, ये तो बात वैसे मैंने कर लिया। आर्टिकल 15 क्लॉज 5 एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में रिजर्वेशन की बात करता है। ठीक है, इसे नाइन्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए ऐड किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। ठीक है, क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट अशोक कुमार ठाकुर केस 2008 में अपहेल्ड किया गया कि हाँ, जो लोग क्रीमी लेयर में हैं, अदर बैकवर्ड क्लास के लोग, उनको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। आर्टिकल 15 क्लॉज 6 इसे 103, 103वें संवैधानिक संशोधन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ऐड किया गया, जिसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लोगों को 10% रिजर्वेशन दिया गया एम्प्लॉयमेंट में या फंडामेंटली बाकी डेवलपमेंटल पर्पज से एजुकेशन वगैरह में। आर्टिकल 16 पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में सभी लोगों को इक्वल अपॉर्चुनिटी देने की बात करता है। किसी भी व्यक्ति को only on religion, race, caste, sex, descent, place of birth और रेसिडेंस, इसके बेसिस पे डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा एम्प्लॉयमेंट में। हालाँकि रेसिडेंस के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन होता है, इसके लिए कुछ एक्सेप्शन दिए गए हैं। Parliament sons of the soil doctrine लगा सकती है, मतलब कोई स्टेट ये बोल सकता है कि हम इस जॉब में अपने स्टेट के लोगों को ही लेंगे। इसके लिए public employment requirement as residence act 1957 pass किया गया था और कुछ स्टेट्स को अलाउ किया गया था सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए कि आप केवल अपने स्टेट के लोगों को जॉब दे सकते हो। ये लॉ प्रोवाइड करता है कि कुछ रिलीजियस ऑफिसेस कुछ सर्टेन रिलीजन के लोगों के लिए ही ओपन होंगी। जैसे आर्मी में प्रीस्ट की पोस्ट होती है, मतलब पंडित की, पुरोहित की। अब एक मुस्लिम को तो आप पुरोहित नहीं बना सकते ना, मौलवी का पद है तो वो मुस्लिम के लिए होगा, ठीक है। कोई फादर है, कोई चर्च है, तो फिर वहां के लिए तो एक क्रिश्चियन ही चाहिए होंगे। सीधी सी बात है, लॉजिकल बात भी है कि जो हिंदू सिस्टम ऑफ रिलीजन है वो एक मुस्लिम उसके बारे में वेल अवेयर नहीं होगा, और मानता हूं कि वेल अवेयर है भी तो वो इतना एक्सपर्ट नहीं हो सकता कि वो सारे काम करवा सके। And same with the Islamic practices and the Hindus. तो यहाँ पे लॉजिकल है कि आप डिस्क्रिमिनेशन अलाउ करो एम्प्लॉयमेंट में, ठीक है। आर्टिकल 16 क्लॉज 4 रिजर्वेशन देता है ओबीसी, एससी, एसटी को। मंडल कमीशन आया, ओबीसी को 27% रिजर्वेशन मिला। इंदिरा साहनी केस 1992 आया, इसमें बोला गया कि प्रमोशन में हम रिजर्वेशन नहीं देंगे और 50% के ऊपर रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। क्रीमी लेयर लगेगा ओबीसी में और बैकवर्डनेस का जो टेस्ट है एससी एसटी के लिए वो नहीं किया जाएगा, वो उनको दे दिया जाएगा। आर्टिकल 16 में 4ए ऐड किया गया सेवेंटी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए, और यहाँ पे प्रमोशन में रिजर्वेशन दे दिया गया और कॉन्सिक्वेंशियल सीनियरिटी का कॉन्सेप्ट इंप्लीमेंट कर दिया गया। मान लेते हैं एक व्यक्ति जूनियर था, रिजर्वेशन पाकर वो सीनियर बन गया, तो वो एक बार सीनियर बन गया तो बन गया। पहले था कि उसको जबरदस्ती वापस से जूनियर बनाओ, जो पिछले वाला पर्सन है उसको डेलिबरेट प्रमोशन देके उसको तो नहीं डाउन कर सकते, बट वो बोला नहीं, जो सीनियर हो गया वो हो गया, जबरदस्ती किसी को सीनियर नहीं बनाएंगे। Article 16 clause 4 B eighty first constitutional amendment act के जरिए 2000 में जोड़ा गया। इसमें कैरी फॉरवर्ड पॉलिसी आई कि मान लेते हैं कि हमने 50 पोस्ट एससी के लिए ओपन करी थी, लेकिन हमें केवल 25 कैंडिडेट ही मिले, तो बाकी की जो 25 सीट होगी उसे हम अगले साल एडवर्टीज करेंगे और ये जो लिमिटेड कोटा है परसेंटेज का उसे ब्रीच नहीं माना जाएगा और इस पर वही लोग अपॉइंट होंगे, उस सीट को हम कैरी फॉरवर्ड कर देंगे। ये आर्टिकल 16 क्लॉज 4 बी कहता है। आर्टिकल 16 क्लॉज 6 103 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, यहाँ पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के रिजर्वेशन की बात की गई है, ये आपको पता है ऐड किया गया था। आर्टिकल 17 अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, किसी भी फॉर्म में अनटचेबिलिटी प्रोहिबिटेड है। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या पनिशमेंट है अनटचेबिलिटी का, इसको लेकर कुछ बात नहीं कही गई है, सिर्फ ये बोला गया है कि एज पर दी लॉ, तो लॉ बनाती है पार्लियामेंट, तो पार्लियामेंट ने इसके लिए अनटचेबिलिटी ऑफेंसेस एक्ट ऑफ 1955 बनाया, जो बाद में सिविल राइट्स एक्ट ऑफ 1955 में कन्वर्ट हो गया। अनटचेबिलिटी कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, सुप्रीम कोर्ट ने इसको डिफाइन किया है। Untouchability should not be understood in its literal and grammatical sense, मतलब आपको इसको वाइडर कनोटेशन में देखना होगा और प्रैक्टिस के हिस्टोरिकल रूट्स हैं, ठीक है। आर्टिकल 17 में जो राइट्स हैं ये प्राइवेट इंडिविजुअल के अगेंस्ट में भी अवेलेबल हैं। ऐसा नहीं कि केवल स्टेट डिस्क्रिमिनेट करेगा तो पनिशमेंट मिलेगी, कोई प्राइवेट इंडिविजुअल भी डिस्क्रिमिनेट करेगा तो पनिशमेंट मिलेगी। Punishment will be granted to the private individual as well, ठीक है, उनको भी ये पनिशमेंट दे दी जाएगी। अनटचेबिलिटी को ना केवल प्रैक्टिस करना बल्कि जस्टिफाई करना भी, ठीक है, परफेक्ट है, बढ़िया कर रहे हो आप लोग, ग्रेट। अनटचेबिलिटी को जस्टिफाई करना भी क्राइम माना जाता है, यू कैन नॉट जस्टिफाई कि इस ग्राउंड पे अनटचेबिलिटी कर सकते हैं। आर्टिकल 18 अबॉलिशन ऑफ टाइटल, पहले अंग्रेज टाइटल दे दिया करते थे, Rai Bahadur, knighthood kind of title, तो इस तरीके के टाइटल्स अबॉलिश कर दिए गए। केवल मिलिट्री और एकेडमिक टाइटल्स अलाउड है। आपने पीएचडी किया तो डॉक्टरेट, डॉक्टर आप लगा सकते हो, आपको ब्रिगेडियर, मेजर जनरल का टाइटल मिला है तो आप लगा सकते हो, क्योंकि वो मेरिट के बेसिस पे आपने अर्न किया है। अगर कोई भी, देखिए जो फॉरेन नेशनल्स हैं वो अगर इंडिया में एम्प्लॉयड हैं तो वो किसी फॉरेन स्टेट से तब तक कोई टाइटल एज्यूम नहीं कर सकते जब तक कि हमारे प्रेसिडेंट उनको अलाउ ना कर दें।
अगर मान ली किसी ने कोई टाइटल बोल भी दिया तो कोई पनिशमेंट नहीं मिलती। अगर कोई ये बोल दे कि मैं बोल दूं कि मैं राय बहादुर देवेंद्र दुबे हूं, तो इसका कोई पनिशमेंट नहीं है, ये अलाउड नहीं है। अलाउड नहीं है मतलब इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता, एक्नॉलेज नहीं किया जाता। अब मैं कुछ लोगों के बीच में बोल दूंगा तो ऐसा नहीं कि मुझको लेके जाएंगे जेल में बंद कर देंगे, तो इसमें कोई पनिशमेंट का प्रोविजन नहीं है। तो आप ये जानते रहो। एक्सेप्शन है, मिलिट्री और एकेडमिक टाइटल्स अलाउड हैं। भारत रत्न और पद्म भूषण ये अवार्ड्स हैं, ये टाइटल्स नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने Balaji Raghavan versus Union of India case में कहा था। इंडियन सिटीजन्स फ्री हैं कि वो अवार्ड्स रिसीव कर सकते हैं, लेकिन वो फॉरेन स्टेट से टाइटल एज्यूम नहीं कर सकते। अगर उन्होंने टाइटल एज्यूम किया है तो फिर उसके लिए अप्रूवल लेना पड़ेगा, टाइटल से अलाउड ही नहीं है। Right to freedom, article 19, article 19 में छह डेमोक्रेटिक फ्रीडम दी गई है। आर्टिकल 19 क्लॉज 1 में छह डेमोक्रेटिक फ्रीडम का जिक्र है। Right to freedom of speech and expression, मतलब आपको कुछ भी बोलने या एक्सप्रेस करने का राइट है। एक्सप्रेस करने का मतलब सिर्फ बोलना नहीं होता, आप पेंट कर सकते हो, स्केच बना सकते हो, आप कोई यूट्यूब वीडियो बना सकते हो, ठीक है, आप साइन लैंग्वेज में कोई पोस्टर बना सकते हो, किताब लिख सकते हो, टीवी सीरियल बना सकते हो, मूवी बना सकते हो, न्यूज़ चैनल में जाकर आप अपनी बातें कह सकते हो। तो एक्सप्रेस करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, it's not just saying something verbally. तो सबकी आज़ादी है, ये केवल इंडियन सिटीजन्स को अवेलेबल है। पांच ऐसे आर्टिकल्स हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया। मदिहा मीर ने पहले ही ये बात बता दी है कि आर्टिकल 15, 16, 19, 29 और 30 ये सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को अवेलेबल हैं। ये बात मैं अभी जस्ट बताने जा रहा था, तो बहुत बढ़िया काम किया आपने। ऐसे पांच आर्टिकल्स हैं जो केवल इंडियन सिटीजन्स को अवेलेबल हैं। These are not available to foreigners and those are 15, 16, 19, 29 and 30। बढ़िया बात, आपको पता है, अच्छी बात है, ठीक है। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन आर्टिकल 19 क्लॉज 2 में दिए गए हैं कि स्टेट की sovereignty, integrity, security, friendly relation with foreign state, public order, decency, morality, contempt of court, defamation, incitement of offence, इन सभी आधारों पर आपकी जो freedom of speech and expression है वो रोक सकते हैं। हाँ, रीजनेबिलिटी है कि नहीं है वो कोर्ट बताएगा। आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ए, इसी के तहत प्रेस को भी फ्रीडम मिलती है, ऐसा रोमेश थापर केस में 1950 में कोर्ट ने बोल दिया था, ठीक है, अलग से कुछ नहीं है। डिफेमेशन सेक्शन 499 आईपीसी का है। Subramanya Swamy Union of India case आया था अभी कुछ समय पहले। अगर किसी ने किसी को कुछ कह दिया है तो वो आर्टिकल 19 में डिफेमेशन में चला जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने क्रिमिनल डिफेमेशन को अपहेल्ड किया। हर व्यक्ति को आर्टिकल 21 के तहत राइट टू रिपुटेशन है, क्योंकि हर व्यक्ति को डिग्निफाइड लाइफ जीने का अधिकार है, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेटर्निटी के लिए जरूरी है कि हर व्यक्ति एक दूसरे की रिस्पेक्ट करे।
सेडिशन का आर्टिकल 124 ए आईपीसी का है। सुप्रीम कोर्ट ने केदारनाथ केस 1962 में इसे अपहेल्ड किया और बलवंत सिंह केस में 1995 में भी इसको अपहेल्ड किया कि भाई हमें ऐसा सेडिशन का केस जरूरी है, नहीं तो फिर कोई मानता नहीं है, ठीक है। क्लियर और इमीडिएट इंसाइटमेंट अगर आप वायलेंस का कर रहे हो या फिर आप कुछ ऐसा एडवोकेट कर रहे हो जिससे वायलेंस हो सकता है तो उसे सेडिशियस माना जाएगा। Censorship Indian cinematography act of 1952 भी इसे लिमिट करता है। हेट स्पीच के बारे में सेक्शन 153 ए में प्रोविजन किया गया है। Article 19 clause 1 sub clause B में right to assemble peacefully without arms का प्रोविजन है। आप इकट्ठा हो सकते हो बिना, मतलब इसी के जरिए, इसी प्रोविजन के तहत आप मीटिंग्स वगैरह कर सकते हो। हम लोग क्लास बुला के पढ़ा सकते हैं आपको इकट्ठा करके, क्योंकि हम जो इकट्ठा हो रहे हैं वो पीसफुली है और बिना हथियारों के है। हाँ, आप केवल पब्लिक लैंड पे ही ऐसी मीटिंग कर सकते हो, मतलब आपको पीसफुली बिना हथियारों के असेंबल होने का राइट है। इसका मतलब ये नहीं है कि 500 लोग मेरे घर के सामने आके बैठ जाओ कि नहीं हमें तो पीसफुली असेंबल होने का राइट है, हम तो पीसफुली असेंबल हुए हैं सर, देख लो कोई हथियार लेके थोड़ी आए हैं। तो भाई क्यों इकट्ठा हो जाओगे, मेरा घर है ना, मेरे घर के सामने आप क्यों बैठ जाओगे? पब्लिक प्लेस पे जाओ बैठो, कोई नहीं मना करेगा, ठीक है। तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस हैं इसमें भी, sovereignty, integrity of India, public order और मेंटेनेंस ऑफ ट्रैफिक किसी एरिया में रोका जा सकता है आपको रोकने बैठने से, ठीक है। आर्टिकल सेक्शन 144 सीआरपीसी का है जो कहता है कि मजिस्ट्रेट आपको रेस्ट्रेन कर सकते हैं कुछ समय के लिए असेंबल होने के लिए, और आईपीसी 141 है जिसमें यह कहा जा सकता है कि 5 या उससे ज्यादा लोग अनलॉफुली असेंबल नहीं हो सकते। Article 19 clause 1 sub clause C है जिसको एसोसिएशन फॉर्म करने का राइट दिया जाता है। तो cooperative societies, political parties, associations वो इसी आर्टिकल का इस्तेमाल करके बनते हैं। और नाइन्टी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2011 में आया था जिसके तहत कोऑपरेटिव सोसाइटीज बनाने का इसमें इनकॉर्पोरेशन कर दिया गया। और रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे भी लगेंगे, sovereignty and integrity of the India, public order, morality. हालांकि एसोसिएशंस बनाने का आपके पास अधिकार है, उनको सरकार रिकॉग्नाइज करे ना करे इसका अधिकार आपके पास नहीं है। मतलब आपने एसोसिएशन बना लिया तो आपको रिकॉग्नाइज करो, फंडामेंटल राइट है, नहीं, बनाने का राइट है, रिकॉग्निशन सरकार की मर्जी, वो देना दें। सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग राइट टू स्ट्राइक एक स्टैच्यूटरी राइट है, right to strike fundamental right नहीं है, उसे इंडस्ट्रियल जो एक्ट्स हैं उनके तहत डील किया जाता है, ठीक है। ओके, ग्रेट, बढ़िया। Article 19 clause 1 sub clause D, right to move freely, आप भारत देश में कहीं पे भी फ्रीली मूव कर सकते हो, ठीक है।
subject to reasonable restrictions. दो ग्राउंड्स पे, जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में होना चाहिए और शेड्यूल ट्राइब्स के, मतलब ये नहीं कि जो प्रोटेक्टेड एरिया है ट्राइब्स का वहाँ पे आप चले जाओगे जस्ट बिकॉज कि आपको कहीं भी जाने का राइट है। आप इंडिया में कहीं भी ट्रेवल कर सकते हो। आर्टिकल 19 में आपको अब्रॉड ट्रेवल करने का राइट है, क्योंकि आर्टिकल 21 आपको फ्रीडम देता है। आपके पास अब्रॉड जाने का भी राइट है, वहाँ से वापस आने का भी राइट है। Article 19 clause 1 sub clause E, आपको रिसाइड और सेटल होने का राइट है इंडिया के किसी भी पार्ट या टेरिटरी में, ठीक है। यहाँ पे भी रिस्ट्रिक्शंस हैं जनरल पब्लिक के इंटरेस्ट में और शेड्यूल ट्राइब के इंटरेस्ट में, ठीक है। Right to practice any profession, आपके पास कोई प्रोफेशन प्रैक्टिस करने का राइट है। हाँ, कुछ क्वालिफिकेशन ज़रूरी होगी, टेक्निकल क्वालिफिकेशन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के बेसिस पर रिक्वायर्ड हो सकती है। आप बिना मेडिकल डिग्री के कोई मेडिकल स्टोर खोल के नहीं बैठ सकते हैं, ठीक है। लोगों के जनरल वेलफेयर में आपको रोका जा सकता है। देखिए ये एफ नहीं है, ये जी है। Article 20, protection in respect of conviction of offences. जब आपको किसी अपराध में आरोपी बनाया जाएगा तो आपके पास क्या राइट होंगे। आर्बिट्री और एक्सेसिव पनिशमेंट आपको नहीं दी जा सकती, ठीक है। इसमें तीन क्लॉज हैं, no ex post facto legislation, कोई भी कानून बना के समय से पहले लागू नहीं किया जा सकता, ठीक है। हालांकि ऐसा कानून केवल क्रिमिनल केसेस में नहीं बनेगा, सिविल केसेस में बन सकता है। नो डबल जियोपार्डी, आपको एक ही क्राइम के लिए एक से ज़्यादा बार पनिश नहीं किया जाएगा। और नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन, आपको कंपेल नहीं किया जाएगा कि आप खुद के अगेंस्ट में एविडेंस दें। इसीलिए narco test, lie detector test, ये सभी जो प्रोसीडिंग्स होती हैं इनको वैलिड नहीं माना जाता, क्योंकि ये नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन को वायलेट करती हैं। Article 21, protection of life and personal liberty, किसी भी पर्सन को उसकी लाइफ और पर्सनल लिबर्टी जो है वो अवेलेबल रहेगी। प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ के तहत इसे छीना जा सकता है। फांसी की सजा तो होती है, तो प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ होती है। ए के गोपालन केस 1950 में आया था। लाइफ एंड लिबर्टी को डिफाइन किया जाना चाहिए प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ के सेंस में। फिर मेनका गांधी केस आया 1978 में, जहां पे बोला गया कि अब हम रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जो प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ है इसके अलावा ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ भी फॉलो करेंगे। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ का मतलब होता है कि क्या सही है, ड्यू है, उचित है। प्रोसीजर स्टैब्लिश्ड बाय लॉ में केवल तीन चीजें देखी जाती हैं, लॉ है कि नहीं है, लॉ को बनाने वाली बॉडी लेजिटिमेट है कि नहीं है, और उसने जो लॉ बनाने का प्रोसेस ऑप्ट किया है वो सही है कि नहीं है। ये तीन चीजें चेक कर ली तो procedure established by law done हो गया। लेकिन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ में ये भी देखते हैं कि उसके बाद जो लॉ बना वो सही बना या गलत बना।
आर्टिकल 21 के तहत कई सारे लॉज आ जाते हैं, right to privacy, passive euthanasia का मामला यहाँ पे आता है, राइट टू मैरी, आप अपनी चॉइस के किसी पर्सन से मैरी कर सकते हो, केसेस यहाँ दिए गए हैं, प्रीलिम्स में तो नहीं पूछेंगे। Right to reputation, primary education, इसके अलावा right to livelihood, right to rehabilitation of bonded labour, right to speedy justice, right to clean surrounding, right to travel abroad, right to sleep, ये बाबा रामदेव के केस में आया था। इन सभी को आर्टिकल 21 के तहत ही मान लिया गया है। आर्टिकल 21 ए राइट टू एजुकेशन देता है, 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन दी जाएगी। 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए 2002 में इसको जोड़ा गया, ठीक है। इसके पहले ये डीपीएसपी का पार्ट हुआ करता था आर्टिकल 45 में। आर्टिकल 22, अगर आपको अरेस्ट किया गया है तो फिर आपके पास क्या राइट्स है। आर्टिकल 22 क्लॉज 1 और क्लॉज 2 आपके राइट्स को बताता है, और आर्टिकल 22 के बाद बाकी के पांच, ये 1 और 2 के बाद जो पांच हैं वो तो एक्चुअली में बात करते हैं डिटेंशन की, कि उसमें जो प्रिवेंटिव डिटेंशन होता है उसमें क्या होता है। प्रिवेंटिव डिटेंशन और प्यूनिटिव डिटेंशन होते हैं, ठीक है। प्रिवेंटिव और प्यूनिटिव। प्यूनिटिव का मतलब होता है कि आपने क्राइम कमिट कर दिया है उसके बाद आपको पनिश करेंगे, और प्रिवेंटिव का मतलब होता है कि आपके क्राइम कमिट करने से पहले ही आपको पनिश कर देंगे, ठीक है। तो प्यूनिटिव डिटेंशन मैंने आपको बता दिया। देखिए इसमें क्या राइट्स होते हैं कि जब भी आपको कन्विक्ट किया जाएगा तो आपको सबसे पहले बताया जाएगा कि आपको क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है, और आपको राइट होगा कि आप एक लीगल प्रैक्टिशनर जो आपकी मर्जी का हो, लॉयर, आप उससे बात कर सकते हो। मजिस्ट्रेट के सामने आपको विद इन 24 आवर लेके जाएंगे और मजिस्ट्रेट जितने टाइम बोलेंगे उससे ज़्यादा टाइम तक आपको बंद करके नहीं रखेंगे। आर्टिकल 22 का क्लॉज 4 से और जो क्लॉज 7 है इसमें प्रिवेंटिव डिटेंशन की बात की गई है। डिटेंशन प्रिकॉशनरी नेचर का होता है, आप कोई अपराध कर सकते हो इसके लिए पहले गिरफ्तार कर लेंगे। तो 3 महीने से ज़्यादा एक बार में आपको गिरफ्तार नहीं कर सकते। 3 महीने के बाद अगर गिरफ्तार करना है तो एक एडवाइजरी बोर्ड बनेगा, वो बताएगा कि गिरफ्तार करना है या नहीं करना है। आगे लेजिस्लेशन प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में, डिफेंस, फॉरेन अफेयर्स, इंडिया की सिक्योरिटी, पार्लियामेंट के पास इस संबंध में लॉ बनाने का एक्सक्लूसिव राइट है। Security of state, maintenance of public order, maintenance of supplies of services essentials या कम्युनिटी, ये कंकरेंट पावर है जिसमें स्टेट और सेंटर दोनों में से कोई भी बना सकता है law. Right against exploitation, article twenty three, twenty three, अगर किसी व्यक्ति को कैप्चर किया गया, एबडक्ट किया गया, कहीं पे ले जाके बेच रहे हैं या उनसे ज़बरदस्ती काम करवा रहे हैं तो इसे रोका जाता है आर्टिकल 23 के तहत। आर्टिकल 23 का क्लॉज 1 ये बोलता है कि किसी भी ह्यूमन बीइंग की ट्रैफिकिंग नहीं करवा सकते, उनका बेगार मतलब ज़बरदस्ती उनसे काम नहीं करवा सकते। इसके लिए कानून बनाया गया immoral traffic prevention act of 1986, bonded labour abolition act of 1976। Article 23 का क्लॉज 2 है जहां पे स्टेट कंपलसरी सर्विस आपको करने को कह सकता है, जहां पर मान लीजिए स्टेट को जरूरत है और इसे बॉन्डेड लेबर नहीं माना जाएगा। इसमें हाँ वो जब भी करेंगे तो डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे रिलीजन, रेस, कास्ट और क्लास के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे कर सकते हैं। मतलब वो केवल मेन को सर्विस देने को बोल सकते हैं, वुमेन को एग्जाम कर सकते हैं, ऐसा वो कर सकते हैं। आर्टिकल 24 ये बच्चों को फैक्ट्रीज में हैजार्डस टास्क में लगाने से प्रोहिबिट करता है। ठीक है, अनूप राज, मजा लेने आए हो क्लास में? आप क्या चाहते हो कि मैं हर पाँच मिनट पे दो मिनट पे एक जोक मारता रहूँ ताकि आपको मजा आता रहे? अरे कुछ कंटेंट भी कंज्यूम करो। ठीक है, ठीक है। अब मैं स्टैंड अप कॉमेडियन तो हूँ नहीं कि ढाई घंटे की क्लास में मैं ढाई घंटे आपको जोक्स सुनाऊँगा, और जोक्स अगर मैं सुनाऊँगा भी तो फिर मैं कैसे कवर करूँगा, टॉपिक कैसे कवर कर पाऊँगा, मुश्किल हो जाएगी ना। तो थोड़ा पढ़ भी लो, बीच बीच में जहाँ मुझे लगेगा मैं कुछ उसे, उसे इंटरेस्टिंग बना दूँगा, कवर भी तो करना है। आर्टिकल 24, ये देखो बच्चों को रोकता है कि वो हैजार्डस वर्क में ना लगें। सुप्रीम कोर्ट ने MC Mehta state of Tamil Nadu case में बोला था कि स्टेट अथॉरिटीज़ को जिम्मेदारी है कि वो इकोनॉमिक, सोशल और ह्यूमैनिटेरियन राइट्स बच्चों के प्रोटेक्ट करें। Article 25, freedom of conscience, profession, practice and propagation of religion, ये आर्टिकल 25 में राइट दिया गया है। ठीक है, कंसाइंस का मतलब ये होता है कि आप अपनी अंतरात्मा से क्या सोचते हो। कई बार कोई किसी को बोलेगा कि चलो उठो, भारत माता की जय बोलो, जनगण मन गाओ, इसे भी आर्टिकल 25 के तहत कंसाइंस के एम्बिट में ही मानते हैं। आप अपनी अंतरात्मा से क्या फीलिंग रखते हो अपनी कंट्री के लिए, ये आपका फंडामेंटल राइट है। No one can force you. I hope आप किसी के साथ ऐसा नहीं करेंगे कि आप किसी को जबरदस्ती बोलेंगे भारत माता की जय बोलो। अगर कोई आपसे बोले ना तो बोल देना, क्या हो गया, भारत माता की जय बोलने में क्या दिक्कत है, बोल दो। लेकिन आप किसी को कंपेल मत करो, क्योंकि ये अपने फेथ का इशू है कि आप भारत माता की जय बोलना चाहते हो, नहीं बोलना चाहते हो, जनगण मन गाना चाहते हो, नहीं गाना चाहते हो, ये आपका अपना मामला है, पर्सनल इशू है कि आप अपनी कंट्री से कितना प्यार करते हो। पहली बात तो आप अपनी ओर से किसी को किसी ऐसे सिचुएशन में मत डालना, और अगर कोई आपको ज़बरदस्ती ऐसे सिचुएशन में डालने की कोशिश करे तो आप बोल देना, कहते खुश हो गए, हो गया, बस इतने से तुम्हारी खुशी थी तो खुश हो लो, हमने बोल दिया भारत माता की जय, क्या हो गया, ठीक है। नाउ फ्रीडम ऑफ कंसाइंस, इसमें देखिए रिलीजियस बिलीफ और रिलीजियस रिचुअल्स दोनों शामिल हैं। रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाए जा सकते हैं पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, हेल्थ और बाकी के प्रोविजंस मेंटेन करने के लिए। Article 26 freedom to manage religious affairs, सभी अपने रिलीजियस अफेयर्स को खुद ही मैनेज कर सकते हैं, वो अब रिलीजियस इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर सकते हैं, उसे मैनेज कर सकते हैं, उसे ओन कर सकते हैं। हाँ, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे भी रहेंगे पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ के। Article 27 freedom from payment of taxes, ठीक है।
ठीक है, freedom from payment of taxes and promotion of religion. जो भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है उनको टैक्स नहीं पे करना होता और अपने रिलीजन को प्रमोट कर सकते हैं। ठीक है, ये राइट आर्टिकल 27 में दिया गया है। और इसमें स्टेट किसी रिलीजन की ओर बायस नहीं हो सकता। हालांकि कुछ फी सेकुलर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए चार्ज की जा सकती है। आर्टिकल 28 रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस को अटेंड करने में फ्रीडम होती है। चार कैटेगरीज के इंस्टीट्यूशन होते हैं, जिनको स्टेट पूरी तरीके से ओन करे, जिनको स्टेट रिकॉग्नाइज करे, जो स्टेट से एड रिसीव कर रहे हैं, जिनको स्टेट एडमिनिस्टर तो कर रहा है लेकिन वो किसी रिलीजियस इंडोमेंट, किसी रिलीजियस ट्रस्ट के द्वारा बनाए गए हैं। यहाँ पे देखो, पहले वाले में तो रिलीजियस प्रैक्टिस मतलब रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दिए ही नहीं जा सकते, इन तीनों में दिए तो जा सकते हैं लेकिन बच्चा उन्हें फॉलो करे या ना करे उसकी मर्जी है, फोर्स नहीं कर सकते। आर्टिकल 29 माइनॉरिटीज के इंटरेस्ट को प्रिजर्व करेंगे। इसमें बोला गया है एनी सेक्शन ऑफ सिटीजन, मतलब कि सभी भारतीय नागरिकों के लिए अवेलेबल है, it's not just for minorities कि उनके पास अगर उनकी कोई डिस्टिंक्ट लैंग्वेज है, स्क्रिप्ट है, कल्चर है, तो वो उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट के अकॉर्डिंग ये किसी रिलीजियस या कल्चरल माइनॉरिटी के लिए रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, बल्कि सभी के लिए एप्लीकेबल है। किसी भी सिटीजन को एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जो फुल या पार्शियली स्टेट के द्वारा फंडेड है, केवल रिलीजन, रेस, कास्ट या लैंग्वेज के बेसिस पे एडमिशन से रोका नहीं जाएगा। हाँ, जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है वो कुछ कोटा लगा सकते हैं माइनॉरिटी स्टूडेंट के लिए, बट रोक नहीं सकते किसी को। Article 30, right to minorities to establish and administer educational institutions, वो इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को स्टैब्लिश और एडमिनिस्टर कर सकते हैं। सभी जो माइनॉरिटीज हैं उनके पास राइट होगा कि वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को अपनी चॉइस के स्टैब्लिश और एडमिनिस्टर कर सकते हैं। आर्टिकल 32 एक इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क तैयार करता है जहां पर अगर आपके फंडामेंटल राइट वायलेट होते हैं तो आप सीधा सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। बी आर अंबेडकर जी ने इसे heart and soul of the constitution कहा। ये सुप्रीम कोर्ट को एम्पावर करता है कि फंडामेंटल राइट को अच्छे से इन्फोर्स किया जाए। और हमने ये कॉन्सेप्ट यूके से लिया, रिट्स का कॉन्सेप्ट जो है हमने यूके से लिया है। ठीक है, पांच टाइप्स के रिट्स हैं। पहला हैबियस कॉर्पस, इसका मतलब होता है टू हैव अ बॉडी। किसी को इलीगल तरीके से डिटेन कर दिया गया है तो कोई भी पर्सन जाके हैबियस कॉर्पस मांग सकता है कि आप हमको उस पर्सन को सामने रखो। ठीक है, यहाँ पे लोकस स्टैंडी अप्लाई नहीं होती, मतलब जो व्यक्ति एग्रीव्ड है, परेशान है, वो जाए केस करे जरूरी नहीं। आपको अगर डिटेन किया गया है ना, तो बीइंग टीचर मैं जाके आपके लिए हैबियस कॉर्पस मांग सकता हूं कि मेरा स्टूडेंट डिटेन्ड है, आप उसके लिए फंड ये रिट जारी करो और उसको छुड़वाओ। मतलब आप मेरे लिए मांग सकते हो हैबियस कॉर्पस, ये कोई किसी के लिए मांग सकता है और कोई प्राइवेट पर्सन में किसी को डिटेन नहीं कर सकता। एक मूवी आई थी जिंदा, जिंदा मूवी में क्या हुआ था कि जॉन इब्राहिम थे, उन्होंने संजय दत्त को डिटेन कर लिया था, सात साल तक बंद किया था, क्योंकि संजय दत्त उनकी बड़ी बहन के पीछे पड़े हुए थे और उनके बारे में उन्होंने र्यूमर फैला दिया था, जिससे उनकी बड़ी बहन ने सुसाइड कर लिया था। अब संजय दत्त तब मतलब उन्होंने ऐसा र्यूमर फैला दिया, उस समय जॉन, ये जो जॉन इब्राहिम थे वो छोटे थे, उनको पता था कि अगर इस व्यक्ति को मेरी बहन के मर्डर में सजा मिलती तो सात साल की मिलती। तो उन्होंने उस व्यक्ति को एक प्राइवेट जेल में बंद किया, संजय दत्त को सात साल प्राइवेट जेल में बंद किया। ये पूरी मूवी का प्लॉट है। बट अगर कोई ऐसा करता है तो वहां पे ये हैबियस कॉर्पस मांग सकता है। किसी को खबर लग जाए कि डिटेन किया है, हैबियस कॉर्पस मांगो, पुलिस जाएगी, आर्मी जाएगी, निकाल के लेके आएगी, ठीक है। मैंडेमस, वी कमांड, यहां पे देखिए ये स्टैचुरी नेचर का है, डिस्क्रिशनरी डायरेक्ट पब्लिक अथॉरिटी ये कहा जाता है। जैसे मान लीजिए कोई पब्लिक अथॉरिटी है वो अपना काम नहीं कर रही है, तो आप जाके कोर्ट से कहो कि आप मैंडेमस जारी करो, तो मैंडेमस उस अथॉरिटी के लिए जारी किया जाएगा, उनसे बोला जाएगा अपना काम जो आपको दिया गया उसको करो और ऐसे लापरवाही मत करो। ये केवल स्टेट अथॉरिटीज के अगेंस्ट में है, लेकिन ये प्रेसिडेंट और गवर्नर के अगेंस्ट में नहीं लगाया जा सकता, ये प्राइवेट इंडिविजुअल्स के अगेंस्ट में नहीं लगाया जा सकता। लोकस स्टैंडी का कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी अप्लाई नहीं होता, ठीक है। प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन का मतलब होता है टू फॉरबिड, यानी कि मना करना। जो इंफीरियर कोर्ट्स हैं या सेमी जुडिशियल बॉडीज हैं, इनको सुपीरियर कोर्ट डिक्टेट कर सकता है कि आप जो केस सुन रहे हो उसमें आप अपनी अथॉरिटी से बाहर जा रहे हो, तो ट्रायल के पहले ही उनसे बोला जा सकता है कि केस छोड़ दो, इसे हम देखेंगे, ठीक है। लोकस स्टैंडी अप्लाई होती है, जिसका केस है वही जाएगा, कोई भी जाके नहीं पहुंच सकता। और प्रिवेंटिव नेचर का है, मतलब मिस जजमेंट ना आए उसे रोकने के लिए प्रोहिबिशन जारी किया जाता है। सर्शियोरारी, सर्शियोरारी का मतलब होता है टू बी सर्टिफाइड या इन्फॉर्म। अगर कोई लोअर कोर्ट है, लोअर जुडिशियल अथॉरिटी है, वो कोई भी जजमेंट दे रही है जो उसके एम्बिट के बाहर है, तो जो सुपीरियर कोर्ट है वो बोलता है कि भाई आप लिमिट के बाहर जा रहे हो, रुक जाओ, हम देखेंगे ये मामला क्या है, ठीक है। ये प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव दोनों नेचर का होता है। अगर लॉ में एरर है तो ये उसको करेक्ट करते हैं। लोकस स्टैंडी अप्लाई होती है, जो एग्रीव्ड पर्सन है केवल वही जा सकता है, कोई भी जाके सर्शियोरारी नहीं मांग सकता। क्यू वारंटो, इसका मतलब होता है किस हक से कोई पर्सन किसी पब्लिक पोस्ट पे बैठा हुआ है जबकि वो उसके लिए एलिजिबल नहीं है और कोई काम कर रहा है, कोई डॉक्टरेट की डिग्री नहीं रखता, उसके पास अपॉइंटमेंट लेटर नहीं है और वो सरकारी हॉस्पिटल में जाके लोगों का इलाज कर रहा है, तब आप जाके क्यू वारंटो मांग सकते हो, उससे पूछा जाएगा, उसे जेल में डाला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ये केवल देखिए, okay, inquires legality of the claim of person, public office, ठीक है, office of the substantial importance, जो इंपॉर्टेंट ऑफिसेस हैं वहां पे चेक किया जाता है। मिनिस्टीरियल ऑफिस पे लागू नहीं होता है, लोकस स्टैंडी अप्लाई नहीं होती है, कोई भी पर्सन जाके बोल सकता है कि भाई ये पर्सन क्यों काम कर रहा है, ये सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टर क्यों बना हुआ है जबकि इसका अपॉइंटमेंट नहीं हुआ है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट को इस तरीके से ये डिफेंडर और गारंटर बना देता है फंडामेंटल राइट का। सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन एक्सक्लूसिव नहीं है, हाई कोर्ट के पास भी आर्टिकल 226 के तहत ऐसे ही रिट्स जारी करने का अधिकार है। आर्टिकल 32 के तहत ये कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को चेक कर सकते हैं कि मतलब जो भी कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट है उसे सही तरीके से इंप्लीमेंट किया जाए। स्कोप और एप्लीकेशन फंडामेंटल राइट का सर्टेन लेजिस्लेशंस के जरिए लिमिट किया जा सकता है, ठीक है।
आर्टिकल 31 ए ऐसे लॉस को बचाता है जो किसी व्यक्ति की प्रॉपर्टी को कैप्चर करते हो। आर्टिकल 31 बी लेजिस्लेशन को वैलिडेशन देता है नाइन्थ शेड्यूल में जिन्हें रख दिया गया हो। अगर कोई भी लॉ पहले बनता था फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड तो उसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू ना लगे, इसलिए आर्टिकल 31 बी लाया गया था कि अगर वो लॉ नाइन्थ शेड्यूल में चला गया तो उस पर जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। I R Coelho case 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि केशवानंद भारती जजमेंट के पहले जो लॉज नाइन्थ शेड्यूल में गए थे उन पर जुडिशियल रिव्यू नहीं लगेगा, लेकिन उसके बाद यानी कि 1973 के बाद जो भी लॉ नाइन्थ शेड्यूल में डाले गए उन पर जुडिशियल रिव्यू लगेगा। आर्टिकल 31 सी ये किसी भी लॉ को saving of laws giving effect to certain directive principles, ये कुछ डीपीएसपीज को प्रोटेक्ट करता है। आर्टिकल 31 सी जो है इसने डीपीएसपीज के स्कोप को बढ़ा दिया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के जरिए। डॉक्ट्रिन ऑफ हार्मोनियस बैलेंस का कॉन्सेप्ट आया मिनर्वा मिल्स केस में, मतलब जब डिबेट आती है कि फंडामेंटल राइट इंपॉर्टेंट है या फिर डीपीएसपी। मदिहा, ठीक है, देखिए थोड़ा सा स्पीड में तो हमें कवर करना होगा, पॉलिटी ज़्यादा है नहीं कवर कैसे करेंगे, रिवीजन कर रहे हैं ना, तो रिवीजन जैसे लो, ठीक है। आर्टिकल 33 पार्लियामेंट को एम्पावर करता है कि वो फंडामेंटल राइट्स के कुछ प्रोविजंस एब्रोगेट कर सकते हैं सिक्योरिटी सर्विसेज के लिए। सोल्जर्स को सारे फंडामेंटल राइट नहीं मिलते, और इस बारे में जो लॉ बनाने का राइट है वो केवल पार्लियामेंट को है, स्टेट लेजिस्लेचर को नहीं है। कोर्ट मार्शल के जो केसेस होते हैं उन्हें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जुरिस्डिक्शन के बाहर रखा जाता है, मतलब ये फंडामेंटल राइट वाले पार्ट से। आर्टिकल 34 ये मार्शल लॉ के बारे में प्रोविजन करता है। आर्टिकल 35 ये बताता है power to make laws giving effect to certain fundamental rights to be vested with the parliament not with the state. Parliaments कुछ आर्टिकल ऐसा है जिसमें बोला गया है कि एज पर द लॉ ये काम होगा, तो एज पर द लॉ जो बोला गया है उसमें लॉ जो बनाएगा वो पार्लियामेंट बनाएगा, ठीक है। पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर वो पार्लियामेंट कानून बनाएगा। आर्टिकल 16 क्लॉज 3, आर्टिकल 32 क्लॉज 3, आर्टिकल 33, आर्टिकल 34, इन बारे में जो भी कानून बनना है वो पार्लियामेंट ही बनाएगा। राइट टू प्रॉपर्टी ओरिजिनली ये आर्टिकल 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज एफ में था, ठीक है, बाद में इसे हटा के और आर्टिकल 13 1 में भी इसका प्रोविजन था, इन दोनों को स्क्रैप करके 300 ए में डाल दिया गया। आर्टिकल 300 ए में राइट टू प्रॉपर्टी का प्रोविजन ऐड कर दिया गया। राइट टू वोट आर्टिकल 326 में है, ये एक लीगल राइट है, ये कोई फंडामेंटल राइट नहीं है, ये कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं। आर्टिकल 226 में है कि कोई भी टैक्स तब तक नहीं लिया जा सकता जब तक कि उसके लिए लॉ ना बनाया गया हो। आर्टिकल 300 ए है कि ट्रेड कॉमर्स पूरे भारत में कोई भी व्यक्ति फ्रीली कर सकता है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं डीपीएसपीज के बारे में, directive principles of state policy के बारे में, ठीक है।
ठीक है, चलिए बढ़िया, समझते रहिए। DPSP, directive principles of state policy, ये कुछ गाइडलाइंस हैं जो स्टेट को ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि जब भी वो लॉ बना रहे होंगे तो फॉलो करेंगे। क्योंकि जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था तो कुछ ऐसी कंडीशंस थी जिन्हें इंप्लीमेंट कर पाना पॉसिबल नहीं था, क्योंकि हमारे पास या तो पैसों की कमी थी या सोशल कंडीशन ऐसी नहीं थी कि हम उन्हें इंप्लीमेंट कर सकें। तो हमने उन्हें डीपीएसपी में डाल दिया ये बोल के कि जब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की ऐसी हालत हो जाएगी, हमारे देश की ऐसी कंडीशन हो जाएगी कि हमारे पास पैसे होंगे, सोशल कंडीशंस अच्छी होंगी, तो धीमे धीमे करके हम इन डीपीएसपी को इंप्लीमेंट कर देंगे। तो इन्हें नॉन जस्टिसेबल नेचर का बनाया गया, मतलब अगर इन्हें इंप्लीमेंट ना किया जाए तो आप कोर्ट में जाके इनके लिए केस नहीं कर सकते हो। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने डॉक्टर जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं उन्हें novel feature of the constitution कहा, और इसे अगर आप ऐड करो डीपीएसपी को फंडामेंटल राइट के साथ तो इसे कंसाइंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। जो प्रोविजन है डीपीएसपी का वो आर्टिकल 36 से 51 के बीच में है। ये 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हुआ करता था उसी से निकाल लिया गया है। वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है उसे अचीव करने की हम कोशिश करते हैं इसके जरिए। आर्टिकल 36 स्टेट शब्द यानी कि टर्म को डिफाइन करता है, कुछ डिफाइन नहीं करता। बहुत काम चोरी करी गई है आर्टिकल 36 में, सिर्फ इतना बोल दिया गया है कि जो आर्टिकल 11 में डेफिनेशन थी ना वही वाला यहाँ भी लगेगा। देखो कितना बढ़िया था ना, वही आर्टिकल 12 में लिख देते कि ये वाला जो हम डेफिनेशन बता रहे हैं डीपीएसपी में भी लगेगा, एक आर्टिकल बच जाता ना हमारा, कुछ और उसमें हम लिख लेते हैं। नहीं तो देखो कितनी काम चोरी करी गई है यहाँ आर्टिकल 36 में। आर्टिकल 37 में बोला गया है कि डीपीएसपी नॉन जस्टिसिएबल है, ठीक है, मतलब कि डीपीएसपी अगर इंप्लीमेंट ना हो तो कोर्ट में जाके केस नहीं करोगे। डीपीएसपी को ब्रॉडली हम तीन पार्ट्स में क्लासीफाई करते हैं, सोशलिस्ट, गांधीयन और वेस्टर्न लिबरल। आर्टिकल 38 जहां पे बोला गया है कि स्टेट को जरूरत होगी कि वो सोशल ऑर्डर को मेंटेन करे और लोगों का वेलफेयर करे, मतलब वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है वो आर्टिकल 38 में है। वेलफेयर स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है वो आर्टिकल 38 में है और ये सोशलिस्ट प्रिंसिपल है। यहाँ पे सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, मतलब जो सोशल जस्टिस है, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल, हम उसे इंश्योर करने की कोशिश करते हैं। इनइक्वलिटी को मिनिमाइज करने की बात की जाती है, ठीक है। आर्टिकल 39 कुछ प्रिंसिपल्स जो स्टेट फॉलो करेगा, सोशलिस्ट प्रिंसिपल। आर्टिकल 39 ए सभी को एडिक्वेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड मिलेगा। कुछ डीपीएसपी इंप्लीमेंट हो चुके हैं, ठीक है, जैसे मनरेगा आया ना तो लाइवलीहुड दिया, आर्टिकल 39 ए का इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 39 बी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होगा रिसोर्सेज का, सभी को, ऐसा नहीं कि किसी को ज़्यादा किसी को कम मिलेगा पैसा। इसके लिए हम जिसकी ज़्यादा इनकम है उसको ज़्यादा टैक्स देना पड़ता है, जिसकी कम है उसको कम देना पड़ता है। आर्टिकल 39 सी है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ को रोकेंगे, ठीक है। कई सारे एग्जाम्पल्स हैं। प्रोग्रेसिव टैक्सेशन ये आर्टिकल 39 बी के लिए है। लैंड रिफॉर्म हम लेके आए थे, बैंक्स का या कॉर्पोरेशंस का नेशनलाइजेशन किया था। आर्टिकल 31 सी जो है ना, इसमें ये बोल दिया गया था आर्टिकल थर्टी फिफ्थ, मतलब इंदिरा गांधी जी 25वां संशोधन लेके आई थी, उसमें उन्होंने बोला कि आर्टिकल 31 इंप्लीमेंट करने के लिए, हाँ 31 सी में राइट टू प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट जो था, इसके पहले मतलब आ, ये बोला गया कि 39 बी और सी, आर्टिकल 31 सी, फिर से जो, यहाँ जो मैं कह रहा हूँ ना ध्यान से सुनना, आर्टिकल 31 सी में ये कहा गया है कि आर्टिकल 31 बी और 31 सी को अगर इंप्लीमेंट करना हो और उसके लिए आर्टिकल 14 और 19 वायलेट हो जाएं तो कोई बात नहीं है। फिर से दोहराता हूं अपनी बात, आर्टिकल 31 सी में ऐसा कहा गया है कि अगर आर्टिकल 39 बी और 39 सी को इंप्लीमेंट करने के लिए आर्टिकल 14 और 19 वायलेट करना पड़ जाए तो कोई बात नहीं है, ठीक है। यहां पे डीपीएसपी को फंडामेंटल राइट्स से ज्यादा इंपॉर्टेंस दे दी गई है और ये इंदिरा गांधी जी ने 25वें संशोधन में कर दिया था। आर्टिकल 39 डी है जहां पे बोला गया है equal pay for equal work, एक जैसा काम कर रहे हैं तो एक जैसा पेमेंट मिलेगा मेन और वुमेन को। इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट आया था 1976 में इसे इंप्लीमेंट करने के लिए। आर्टिकल 39 ई है जहां पे बोला गया है कि वर्कर्स, मेन, वुमेन और बच्चों की हेल्थ को हम प्रोटेक्ट करेंगे। प्लांटेशन लेबर एक्ट आया था, चाइल्ड लेबर प्रोहिबिशन एक्ट आया था, ये सब इसी को इंप्लीमेंट करने के लिए आए। आर्टिकल 39 एफ आया जहां पे बोला गया कि बच्चों को अपॉर्चुनिटी देंगे कि वो हेल्थी मैनर में खुद को डेवलप कर सकें। ये पहले नहीं था, हमने सेवेंटी सिक्स अमेंडमेंट के जरिए इसको ऐड किया। आर्टिकल 39 ए इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड की बात करता है। कई बार किसी लोगों के पास लॉयर हायर करने का पैसा नहीं होता तो सरकार अपनी ओर से लॉयर दे देती है, और नालसा वगैरह बनाए गए हैं फ्री लीगल एड के लिए। ये सोशलिस्ट प्रिंसिपल है, इसे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के जरिए इंसर्ट किया गया था, तो नालसा इसका इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 40 ये कहता है विलेज पंचायत का ऑर्गेनाइजेशन, गांधीयन प्रिंसिपल है। सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट जो आया था वो इसे इंप्लीमेंट करने के लिए आया था। Article 41 right to work, right to education, right to public assistance in certain cases, socialist principle है। मनरेगा, राइट टू एजुकेशन एक जो बुजुर्ग लोगों को पेंशन दी जाती है, ओल्ड एज होम्स बनाए जाते हैं, ये सब आर्टिकल 41 का इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 42 जस्ट और ह्यूमन कंडीशन वर्कर्स के लिए और मैटरनिटी रिलीफ, ये सोशलिस्ट प्रिंसिपल है। मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट आया, फैक्ट्रीज एक्ट आया, प्लांटेशन लेबर एक्ट आया, सब आर्टिकल 42 को इंप्लीमेंट करने के लिए। Article 43 decent standard of life and living workers के लिए सोशलिस्ट प्रिंसिपल है। मिनिमम वेजेस एक्ट आया आर्टिकल 43 इंप्लीमेंट करने के लिए। आर्टिकल 43 ए वर्कर्स का पार्टिसिपेशन इंडस्ट्री के मैनेजमेंट में सोशलिस्ट प्रिंसिपल है, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था। फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से जोड़ा 1976 में, यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है 2017 में यहां से।
यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आर्टिकल 43 बी कोऑपरेटिव्स का प्रमोशन, ये नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट एक्ट के जरिए 2011 में इंक्लूड किया गया। आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर आएंगे। इंडिया में गोवा के अलावा किसी भी और जगह पे यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है। इसके जरिए हम पर्सनल मैटर्स में जैसे कि marriage, divorce, maintenance, succession, adaptation, adoption, हाँ ठीक है, और एडॉप्शन के केस में हम एक जैसा कानून बनाना चाहते हैं। ये अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हुआ है एक्सेप्ट गोवा। गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड है, भारत के किसी और हिस्से में नहीं है। Hindu marriage act, Indian Christian marriage act, special marriage act, Muslim personal law act 1937, ऐसे कई सारे डिफरेंट लॉज हैं, बट हम यूनिफॉर्म लॉ अभी तक नहीं बना पाए हैं। आर्टिकल 45 अर्ली चाइल्डहुड केयर 6 साल के बच्चों तक, लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है। इसे 86 अमेंडमेंट एक्ट में इंप्लीमेंट किया गया, अमेंड किया गया। ICDS programme, integrated child development scheme और इम्यूनाइजेशन ड्राइव, इसको इंप्लीमेंट करने के लिए आया। आर्टिकल 46 प्रमोशन ऑफ एजुकेशनल और economic interest of SC ST and other weaker section, ये जो लिखा है ना अदर वीकर सेक्शन, इसी के बेसिस पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को रिजर्वेशन दिया गया है। जो 103वां संशोधन आया था ना, तो बोलते हैं कि वो आर्टिकल 46 का इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 47 स्टेट की ड्यूटी होगी कि वो न्यूट्रिशन के लेवल और स्टैंडर्ड को बढ़ाएगा और पब्लिक हेल्थ को इंप्रूव करेगा। ये सोशलिस्ट प्रिंसिपल है। इसका दूसरा हिस्सा है कि हम कंजम्पशन इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स का कम करेंगे, ये गांधीयन प्रिंसिपल है। ठीक है, पीडीएस जो स्कीम आती है, मिड डे मील स्कीम है, सब इसका इंप्लीमेंटेशन है। लिकर बैन पॉलिसी है केरला, बिहार, गुजरात में, ये सब इसी का इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 48 एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को हम प्रमोट करेंगे साइंटिफिक लाइन पे, और मिल्च एनिमल्स का स्लॉटर रोकेंगे, जैसे काउज एंड काफ्स, मतलब ऐसे जानवर जो दूध देते हैं, वो लाइवलीहुड का मीन्स होते हैं, हम उनको मारेंगे नहीं, उनको बचाएंगे। Green revolution, white revolution, pink revolution, cow slaughter banning laws जैसे गुजरात में, ये सब आर्टिकल 48 का इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 48 ए ये प्रोटेक्ट और इंप्रूव करने की बात करता है एनवायरनमेंट को, ये लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है। इसे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के जरिए 1976 में इंक्लूड किया गया और इसके साथ इंडिया दुनिया का एकमात्र ऐसा, ठीक है, दुनिया का एकमात्र ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बन गया जहां पे एनवायरनमेंट का क्लॉज कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है। Environment protection act of 1986, wild life act of 1972, ये सब इसका इंप्लीमेंटेशन है। आर्टिकल 49, दुविधा की बात यह है ना कि जो स्लाइड चेंज करने का टैब है वो इस तरफ है, तो मुझे इस तरफ आना पड़ जाता है और फिर थोड़ा सा कंटेंट हाइड हो जाता है ना, चलो ध्यान रखेंगे। Article 49 protection of monuments, monuments वगैरह को बचाएंगे जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं, लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है। हृदय स्कीम वगैरह सब आई है, इसी को इंप्लीमेंट करने के लिए आई है, ठीक है।
नेक्स्ट आर्टिकल 50, जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से अलग रखेंगे। आर्टिकल 51, इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करेंगे। लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है, neighbourhood first policy, NAM, no nuclear first use, Panchsheel, UN peace keeping forces में कंट्रीब्यूशन, ये सब इसी का रिजल्ट है। देखो आशुतोष कितना अच्छा अच्छा ऑप्शन बता रहे हैं ना, निकल जाता है वैसे, नॉट अ बिग डील। देखिए कुछ एडिशन हुआ आर्टिकल्स का फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट के जरिए, article 39 F, article 39 A, article 43 A, article 48 A. Forty fourth amendment में आर्टिकल 38 2 को ऐड किया गया। आर्टिकल 86 अमेंडमेंट के जरिए जो आर्टिकल 45 है उसमें चेंज हुआ और 6 साल के बच्चों तक की एजुकेशन का प्रोविजन हुआ। नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट में आर्टिकल 43 बी ऐड किया गया। तो ये जो अमेंडमेंट्स ऐड हुए हैं उनकी बात कर रहा हूँ। फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपीज में कंपैरिजन, ये पॉलिटिकल डेमोक्रेसी का फाउंडेशन है, वो सोशल इकोनॉमिक डेमोक्रेसी का फाउंडेशन है। ये निगेटिव ऑब्लिगेशन है फंडामेंटल राइट, तो डीपीएसपी पॉजिटिव ऑब्लिगेशन है। फंडामेंटल राइट जस्टिसिएबल है जबकि डीपीएसपी नॉन जस्टिसिएबल है। फंडामेंटल राइट ऑटोमेटिकली इन्फोर्स हो जाते हैं, डीपीएसपीज को बाय लॉ इन्फोर्स करना पड़ता है। आर्टिकल 335, कुछ डीपीएसपी जो हमारे डीपीएसपी के चैप्टर से बाहर हैं, जॉब्स में रिजर्वेशन एससी एसटी और के लिए गवर्नमेंट में, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन में एफिशिएंसी को ध्यान में रख के हम रिजर्वेशन में मेंटेन कर सकते हैं। आर्टिकल 350 ए, इसमें ये बोला गया है कि प्राइमरी स्टेज पर हम मदर टंग में इंस्ट्रक्शन देंगे। सेवेंथ अमेंडमेंट के जरिए 1956 में इसे इंक्लूड किया गया। आर्टिकल 351 हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करेंगे, ठीक है, और इंडिया में कंपोजिट कल्चर को जो एक्सप्रेस करे। फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करते हैं। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के जरिए 1976 में ऐड किया गया, हमने इसको यूएसएसआर से लिया। स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन पे इसे इनकॉर्पोरेट किया गया था, ठीक है। दस फंडामेंटल ड्यूटीज ओरिजिनली थी, बाद में एक और ऐड की गई एटी सिक्स अमेंडमेंट के जरिए 2002 में। नॉन जस्टिसिएबल नेचर का है, this is in the non justiciable nature, ठीक है, मतलब अगर इन्हें इंप्लीमेंट ना करें तो आप केस नहीं कर सकते, ठीक है। फिफ्टी, आर्टिकल 51, वन ए में फंडामेंटल राइट का, अ, पूरा सिस्टम है। इसमें ये पहला तो ये है कि हम नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम को अवॉइड करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे। दूसरा ये है कि हम जो नोबल आइडियल्स हैं नेशनल स्ट्रगल के, उनको चेरिश करेंगे, ठीक है।
तीसरा ये है कि हम स्टेट की सॉवरेनिटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट करेंगे। चौथा ये है कि कंट्री को डिफेंड करेंगे और नेशनल सर्विस के लिए हाजिर हो जाएंगे जब भी हमें कहा जाएगा ऐसा करने के लिए। हम हार्मनी और स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड को प्रमोट करेंगे, पांचवा है। छठा है कि हम प्रिजर्व करेंगे रिच हेरिटेज को और कल्चर को। सातवां ये है कि हम नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करेंगे और लिविंग क्रीचर्स के प्रति अपना कंपैशन दिखाएंगे। आठवां है कि साइंटिफिक टेम्पर, ह्यूमनिज्म और spirit of inquiry reform develop करेंगे। नौवां है कि पब्लिक प्रॉपर्टी को हम बचाएंगे और वायलेंस को छोड़ देंगे। दसवां है कि हम इंडिविजुअल और कलेक्टिव इक्विटी में एक्सेलेंस अचीव करेंगे। और ग्यारहवां है कि जो पेरेंट्स हैं वो छः से चौदह साल के बच्चों को एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी देंगे। ये एटी सिक्स अमेंडमेंट के जरिए दो हज़ार दो में ऐड किया गया था। अब आइए बात करते हैं हम लोग फेडरल स्ट्रक्चर जो Indian Polity का है उसके बारे में। देखिए, फेडरेशन में छह एलिमेंट्स होते हैं, उनको पहले बता देता हूं। फेडरेशन में छह एलिमेंट्स होते हैं। Let me tell you that. चलिए मैं इसे देखता हूँ। ओके, ठीक है, छह एलिमेंट्स होते हैं। Written constitution, rigid constitution, supremacy of the constitution, ठीक है, written constitution, rigid constitution, supremacy of the constitution, bicameral legislature, Lok Sabha Rajya Sabha दोनों हो, ठीक है, division of power, centre state के बीच में पावर्स का डिवीजन हो, और इंडिपेंडेंट जुडिशरी। ये छह एलिमेंट्स होते हैं जो फेडरेशन को फेडरेशन बनाते हैं। अब जब हम फेडरेशन की बात करते हैं तो जो हमारा फेडरल स्ट्रक्चर है उसमें सेंटर स्टेट के बीच में पावर्स का डिवीजन किया गया है, और जो तीन फील्ड्स में है, लेजिस्लेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल। यहीं पर हम सेंटर स्टेट रिलेशन कवर कर लेते हैं, ठीक है। तो पार्लियामेंट बाय लॉ ये कहती है कि स्टेट लेजिस्लेचर केवल स्टेट के लिए लॉ बना सकती है, ठीक है, जबकि पार्लियामेंट पूरे देश के लिए लॉ बना सकता है। तीन लिस्ट दी गई है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। इनका जिक्र आर्टिकल 246 में मिलता है। सेंटर स्टेट के बीच का जो डिस्प्यूट है, सुप्रीम कोर्ट उसे आर्टिकल 131 के तहत रिजॉल्व करती है। Doctrine of pith and substance का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब कि देखा जाएगा कि क्रक्स क्या है इशू का। और डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन का मतलब ये होता है कि अगर आप कान सीधा नहीं पकड़ सकते तो फिर ऐसे घुमा के भी नहीं पकड़ सकते, मतलब आप लीपा पोती करके किसी कानून को सही नहीं बना सकते, गलत है तो गलत है। रेसिड्यूरी पावर जो है वो सेंटर के पास है आर्टिकल 248 के तहत। पार्लियामेंट के पास ऐसी पावर होगी लॉ बनाने की और वो टैक्स इंपोज कर सकते हैं सेंटर के सभी इश्यूज पे। आर्टिकल 249 ये बोलता है, अभी हम बात कर रहे हैं फंडामेंटल लेजिस्लेटिव रिलेशन की, लेजिस्लेटिव मामलों में सेंटर स्टेट के बीच का क्या रिलेशन है। आर्टिकल 249 पार्लियामेंट को पावर देता है कि वो स्टेट लिस्ट में किसी भी मुद्दे पर कानून बना सकते हैं अगर वो नेशनल इंटरेस्ट में ज़रूरी हो तो, ठीक है। एक मामला ये है कि राज्यसभा चाहे तो एक स्पेशल मेजॉरिटी से यानी कि to third present and voting से किसी भी स्टेट के सब्जेक्ट के ऊपर सेंटर को लॉ बनाने के लिए एम्पावर कर सकती है। लॉ ऐसे पार्लियामेंट के द्वारा बनाए जा सकते हैं और ऐसा कोई भी लॉ अगर बनाया गया है तो वो छः महीने के बाद, ठीक है, जो रेजोल्यूशन है उसके छः महीने के बाद एक्सपायर कर जाएगा अगर राज्यसभा की रिक्वेस्ट पे लॉ बना है तो। आर्टिकल दो टू फिफ्टी ये बोलता है कि पार्लियामेंट चाहे तो स्टेट लिस्ट के किसी भी सब्जेक्ट पे इमरजेंसी के प्रोक्लेमेशन के ड्यूरेशन में लॉ बना सकती है। पार्लियामेंट चाहे तो स्टेट लिस्ट के किसी सब्जेक्ट पे लॉ बना सकती है अगर इमरजेंसी प्रोक्लेम्ड है तो। हाँ, नेशनल इमरजेंसी खत्म होने के छह महीने बाद वो लॉ खत्म हो जाएंगे। आर्टिकल 250 ये बोलता है कि पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो स्टेट लिस्ट, ये तो पॉइंट हो गया है। आर्टिकल 249 और 250 स्टेट लेजिस्लेचर को उस सब्जेक्ट पे कानून बनाने से नहीं रोकते जिन पर पार्लियामेंट ने कानून बनाया है। हालांकि कॉन्ट्रोवर्शन में आएगा तो पार्लियामेंट का माना जाएगा। आर्टिकल 252 पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स के लिए कानून बना सकते हैं अगर दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स आकर खुद ही सेंटर से रिक्वेस्ट करें कि हमारे लिए कानून बना दो, ठीक है, वो केवल उन पे लागू होगा। कोई और स्टेट चाहे तो उस लॉ को ज्वाइन कर सकता है। वंस इट्स डन तो फिर उसमें कोई अमेंडमेंट वगैरह करना है तो सेंटर ही करेगा, स्टेट नहीं करेगा। और जिन कानून जिन स्टेट्स ने रिक्वेस्ट किया है केवल उन्हीं पे लगेगा। आर्टिकल 253 इंटरनेशनल ट्रीटीज को इंप्लीमेंट करने के लिए अगर सेंटर चाहे तो स्टेट के सब्जेक्ट पे लॉ बना सकता है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
ओके, पार्लियामेंट इंटरनेशनल ट्रीटीज को इंप्लीमेंट करने के लिए लॉ बना सकती है। आर्टिकल 256 स्टेट लिस्ट के सभी मैटर्स जहां पर आर्टिकल 356 इंपोज कर दिया, यानी कि स्टेट इमरजेंसी, तो स्टेट में जो भी सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं स्टेट लिस्ट पे उन पर सेंटर कानून बनाएगी। और जो लॉ पार्लियामेंट बनाती है वो प्रेसिडेंट रूल के खत्म हो जाने के बाद भी ऑपरेटिव रहेंगे जब तक कि नई गवर्नमेंट उसे हटा ना दे। ये तो हो गया लेजिस्लेटिव रिलेशन। अब आइए बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशन में। एक्चुअली में जो डिवीजन है ना हमारे यहाँ सेंटर स्टेट के बीच का, वो ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेटिव है, लेजिस्लेटिव उतना ज़्यादा नहीं है। तो एडमिनिस्ट्रेशन में काफ़ी डिवीजन है। जो एग्जीक्यूटिव पावर है हर स्टेट की, वो इस तरीके से बनाई जाएगी कि वो पार्लियामेंट के लॉज के साथ कंप्लायंस में रहे। पार्लियामेंट ने जो लॉ बनाया है, स्टेट कोई ऐसा लॉ नहीं बना सकता कि वो पार्लियामेंट के अगेंस्ट में चला जाए। जो एग्जीक्यूटिव पावर है यूनियन की, वो स्टेट के ऊपर एक्सटेंड होती है जहां कहीं भी ज़रूरी महसूस हो, क्योंकि जो लॉ बनाएगा सेंटर वो लागू कहाँ होगा, हवा में थोड़ी लागू होगा, वो तो पूरे देश में लागू होगा, मतलब स्टेट्स में ही लागू होगा। यूनियन का कंट्रोल हो जाता है स्टेट के एडमिनिस्ट्रेशन पे कुछ केसेस में आर्टिकल 257 के तहत। यूनियन गवर्नमेंट डायरेक्शन दे सकती है स्टेट को कि आपको इस केस में ये करना है। कम्युनिकेशन लाइंस नेशनल हो या मिलिट्री इंपॉर्टेंस की हो, उन्हें मेंटेन करने की जिम्मेदारी भले ही वो स्टेट में है, सेंटर की होंगी, लेकिन जिम्मेदारी स्टेट की होगी। नेशनल हाईवे और वाटरवेज डिक्लेयर करने का राइट सेंटर के पास है। जो रे स्टेट में रेलवे है उसके प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी जो है वो मामला तो स्टेट का होता है, रेलवे तो जा स्टेट में से रहा है, लेकिन प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी सेंटर की है। जो भी कॉस्ट इंकर होगी ऐसे परफॉर्मेंस को, इन चीज़ों को कन्वे करने में, मैनेज करने में, सिक्योरिटी मेंटेन करने में, उसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे करेगी। ठीक है। पार्लियामेंट की power, power of parliament to confer powers on state in certain cases. Article 258 में ये बोला गया है कि प्रेसिडेंट अगर चाहें तो स्टेट के गवर्नर की प्रायर कंसेंट लेकर उनको ये बोल सकते हैं कि ये यूनियन का कुछ काम है, आप देख लो, कर दो। ये राइट है सेंटर के पास कि भाई ये मेरा काम है, आप कर दो ना। स्टेट के गवर्नर से पूछ लेंगे, प्रेसिडेंट बोल देंगे। ठीक है। जो पार्लियामेंट ने लॉ बनाए हैं यूनियन लिस्ट के अंदर, उसके भी इंप्लीमेंटेशन का काम अगर यूनियन चाहे तो बोल सकता है स्टेट को करने को, ये काम वो उनको करने को भी बोल सकते हैं। Now power of state to entrust functions to union, article 258। पहले ऐसा प्रोविजन नहीं था, मतलब सेंटर तो स्टेट को बोल सकता था कि भाई ये मेरा काम है, प्लीज आप कर दो। स्टेट सेंटर को नहीं बोल सकता था कि भाई साहब ये हमारा काम है, आप कर दो ना प्लीज। लेकिन बाद में अमेंडमेंट करके आर्टिकल 258 ए ऐड किया गया। This is a different डिफरेंट आर्टिकल। तो गवर्नमेंट ऑफ जो स्टेट है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंसेंट से बोल सकती है कि ये हमारे एग्जीक्यूटिव डोमेन का काम है, प्लीज इसे आप कर दो। तो ये राइट आर्टिकल 258 ए में है। पब्लिक एट रिकॉर्ड और जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, जो भी कानून बनाए जाएंगे पार्लियामेंट के द्वारा, जो रिकॉर्ड्स मेंटेन किए जाएंगे, जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स होंगी, वो पूरे देश में लागू होंगी और स्टेट्स की जिम्मेदारी होंगी कि वो उसको मेंटेन करें। ठीक है, ठीक है, ओके। अब फाइनेंशियल रिलेशंस की बात करते हैं। आर्टिकल 268 से 293 के बीच में पार्ट 12 में फाइनेंशियल रिलेशंस का जिक्र है। कोई भी टैक्स तब तक नहीं लगाया जाएगा जब तक कि उसके लिए लॉ ना बने। आर्टिकल 265 में प्रोविजन है। टैक्स इंपोज करने के लिए लॉ होना चाहिए, लॉ टैक्स ऑथोराइज करे, ठीक है, और टैक्स लेवी और कलेक्ट किया जाएगा बिल्कुल वैसे ही जैसे कि लॉ में बताया गया होगा। ऐसा आर्टिकल 265 में साफ-साफ बोला गया है। Stamp duty within a state union levy करेगा, यानी कि इंपोज करेगा। स्टैम्प ड्यूटी लगाएगा कौन? यूनियन लगाएगा, लेकिन कलेक्ट और बंटवारा करने का अधिकार स्टेट के पास होगा। आर्टिकल 268 ऐसा कहता है। यूनियन और स्टेट के पास एडिक्वेट फाइनेंशियल रिसोर्सेस हों, इसके लिए दोनों के बीच में जो रिसोर्सेस हैं उनका डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया जाएगा। डिस्क्रिशनरी ग्रांट का प्रोविजन आर्टिकल 282 में है, जहां पे सेंटर और स्टेट दोनों के पास ग्रांट देने का राइट है पब्लिक पर्पस से। कि स्टेट को कितना ग्रांट देना है ये जो राइट है ये सेंटर के पास है। यहां पे अंतर आता है स्टैचुरी ग्रांट और डिस्क्रिशनरी ग्रांट में। स्टैचुरी ग्रांट किसको कितना दिया जाएगा ये बताता है फाइनेंस कमीशन, लेकिन डिस्क्रिशनरी ग्रांट किसको कितना दिया जाएगा पहले ये प्लानिंग कमीशन डिसाइड करता था, अब नीति आयोग डिसाइड करता है। और सेंट्रल गवर्नमेंट जो ज़्यादातर ग्रांट देती है वो स्टैचुरी ग्रांट नहीं होता, बल्कि वो होता है डिस्क्रिशनरी ग्रांट, मतलब वो अपनी मर्जी से स्टेट्स को उनके एडिशनल खर्चे के लिए ग्रांट दे देते हैं। कुछ और भी ग्रांट होते हैं जहाँ पे third type of grant in aid की बात की गई है, जो एक टेम्प्रेरी पीरियड के लिए दिया जाता है किस, किसी सर्टेन नीड को पूरा करने के लिए। Parliament grant in aid states को प्रोवाइड कर सकता है, मतलब प्रोविजन कर सकता है कि स्टेट इस तरीके से सेंटर से ग्रांट इन एड ले सकता है और उतना जो अमाउंट होगा वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पे चार्ज कर दिया जाएगा। अगर पार्लियामेंट ने कोई लॉ बना दिया कि ये स्टेट सेंटर से इतना ग्रांट ले सकता है, तो फिर वो जो हमारा सीएफआई है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, उसमें से ऑटोमेटिकली उस स्टेट को मिल जाएगा। ठीक है, नाउ जीएसटी की बात कर लेते हैं। 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए जीएसटी को इंप्लीमेंट किया गया। देश में कॉमन मार्केट और कॉमन टैक्स रेट इंप्लीमेंट कर दिया गया। एक कॉमन मार्केट और कॉमन टैक्स रेट इंप्लीमेंट कर दिया गया। ठीक है।
कॉमन मार्केट और कॉमन टैक्स रेट इंप्लीमेंट कर दिया गया। इंपॉर्टेंट चेंजेस जो कॉन्स्टिट्यूशन में किए गए, आर्टिकल 264 में 264 ए ऐड किया गया, जिसमें यह बोला गया कि ये नया आर्टिकल जो है ये जीएसटी के तहत इंक्लूड किया गया। इसके अकॉर्डिंग पार्लियामेंट और जो स्टेट का लेजिस्लेचर है दोनों के पास पावर होगी कि वो जीएसटी के रेफरेंस में लॉ बना सकते हैं। पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर होगी ऐसे लॉज बनाने की जो तब जीएसटी के रेफरेंस में बनाए जा सकते हैं जब किसी गुड्स या सर्विसेज की दो स्टेट्स के बीच में ट्रेड और कॉमर्स हो रहा हो। मतलब वैसे तो जीएसटी के रेफरेंस में सेंटर और स्टेट दोनों लॉ बना सकते हैं, लेकिन जब दो स्टेट्स के बीच में सामान की या गुड्स की या सर्विसेज की आवाजाही होगी तो इस रेफरेंस में जो लॉ बनाना होगा वो केवल बना सकता है सेंटर, स्टेट नहीं बनाएगा। आर्टिकल 269 ए ये बोलता है कि गुड्स और सर्विसेज टैक्स में जो सप्लाईज होगी दो स्टेट्स के बीच में या जो कॉमर्स दो स्टेट्स के बीच में होगा, उससे जो भी पैसा आएगा उसे लगाने और कलेक्ट करने का राइट तो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा, लेकिन उस टैक्स को अप्रोप्रिएट यानी कि बांट दिया जाएगा यूनियन और स्टेट के बीच में उसी मैनर में जिस मैनर में पार्लियामेंट बाय लॉ डिसाइड करेगा। ठीक है, जीएसटी काउंसिल का कॉम्पोजिशन क्या है? आर्टिकल 246 ए में इसका कॉम्पोजिशन बताया गया है। इसमें यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चेयरपर्सन होते हैं, जो minister of state in charge of revenue और फाइनेंस होंगे वो मेंबर होंगे। Minister in charge of finance जिस स्टेट के हैं, हर स्टेट से वो उसके मेंबर हो जाएंगे। क्या काउंसिल का फंक्शन है? टैक्स, सेस और सरचार्ज लेवी करना गुड्स और सर्विसेज के ऊपर, कितना कहां लगाया जाएगा काउंसिल बताएगी। गुड्स जो जीएसटी में रहेंगे और कौन से एग्जेम्प्ट रहेंगे ये बताएंगे। Principle governing apportionment of GST, मतलब किसको कितना मिलेगा और किस बेसिस पे मिलेगा वो आईजीएसटी के केस में बताएंगे। मतलब दो राज्यों के बीच में ट्रेड हो रहा है, ठीक है, दो राज्यों के बीच में ट्रेड हो रहा है तो फिर कहां कितना जाएगा वो ये देखेंगे। कोई और मैटर जो काउंसिल के पास जाएगा वो उसे देखेंगे। कोरम, आधे मेंबर्स होंगे तब जाके बातचीत होगी तो नहीं होगी, नहीं तो फिर बैठक में कोई डिसीजन नहीं होगा। 3/4 मेजोरिटी चाहिए होगी डिसीजन लेने के लिए। 1/3 वेटेज सेंट्रल गवर्नमेंट का है, 2/3 वेटेज स्टेट गवर्नमेंट का। मतलब डिसीजन लेने के लिए सेंटर के साथ कई सारे स्टेट अलाइन होंगे तब जाके डिसीजन हो पाएगा। जीएसटी काउंसिल जो है वो कोई भी ऐसा मैकेनिज्म स्टैब्लिश कर सकती है जिससे डिस्प्यूट सेंटर स्टेट के बीच में रिजॉल्व हो जाए, अगर ऐसा कोई मामला आता है तो। इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट की बात करते हैं। इस मामले में इंटरस्टेट रिवर वाटर डिस्प्यूट का जो प्रोविजन है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 262 में दिया गया है। पार्लियामेंट ने बाई लॉ, मतलब पार्लियामेंट में बोला गया है कि बाई लॉ अगर पार्लियामेंट चाहे तो ये बता सकती है कि ऐसे मामलों में सुप्रीम कोर्ट का कोई जुरिस्डिक्शन नहीं होगा। इसके लिए कानून बना था interstate river water dispute act 1956 में। उसी के तहत आज जो डिस्प्यूट होता है दो राज्यों के बीच में पानी का, उसे निपटाया जाता है। प्रोविजंस के अकॉर्डिंग अगर स्टेट गवर्नमेंट कोई रिक्वेस्ट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट से कि भाई हमारे देश का, हमारे राज्य का पानी दूसरे राज्य में जा रहा है, तो ऐसे मामले को पहले सेंटर बाय निगोशिएशन रिजॉल्व करेगा, और अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो फिर उसे वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल के पास भेज दिया जाएगा और वो उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करेंगे। जो एक्ट है उसे 2002 में अमेंड किया गया और सरकारिया कमीशन की रिकमेंडेशन को इनकॉर्पोरेट कर लिया गया और कहा गया कि अगर रिक्वेस्ट आई है तो एक साल के भीतर अगर आप अगर एक साल के भीतर आप इश्यू रिजॉल्व कर सकते हो तो ठीक है, नहीं कर सकते हो तो फिर आप ट्रिब्यूनल बनाओ, सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला। और तीन साल के भीतर आप डिसीजन लो, ऐसा नहीं कि सत्रह सत्रह साल डिसीजन ही नहीं आ रहा है, जैसे कावेरी वाटर डिस्प्यूट में नहीं आया था। इंटरस्टेट काउंसिल की बात करते हैं। आर्टिकल दो में Indian constitution में इंटरस्टेट काउंसिल की बात की गई है। President by order interstate council public interest में स्टैब्लिश कर सकते हैं, जो राज्यों के बीच में डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करेंगी। ड्यूटीज क्या हैं कि ऐसे डिस्प्यूट्स जो दो राज्यों के बीच में है वो उनकी इंक्वायरी करें, इन्वेस्टिगेट करें, ऐसे इश्यूज को डिस्कस करें, ऐसे सब्जेक्ट्स को जिनके बीच में उनके इंटरेस्ट क्लैश कर रहे हैं, और रिकमेंडेशन दें कि बेटर कोऑर्डिनेशन कैसे स्टैब्लिश हो सकता है स्टेट्स के बीच में। फर्स्ट इंटरस्टेट काउंसिल 1990 में स्टैब्लिश की गई थी सरकारिया कमीशन की रिकमेंडेशन पे, और कंपोजिशन में प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन थे, सीएम सभी स्टेट्स और यूटीज के थे, यूटीज के एडमिनिस्ट्रेटर्स थे, छह कैबिनेट मिनिस्टर्स जो यूनियन के थे उन्हें नॉमिनेट किया गया था पीएम के द्वारा। 26 सालों में ये सिर्फ 11 बार मिली है, मतलब इनका काम बहुत अच्छा नहीं है। और अभी कुछ समय पहले मतलब 2016 में ये 10 सालों के बाद मिले थे, तो इनकी मुलाकात होती नहीं, बहुत डिसफंक्शनल बॉडी है। जोनल काउंसिल की बात करते हैं। पूरे इंडिया को हमने पांच जोन्स में डिवाइड किया, बाद में एक जोनल काउंसिल और ऐड किया। तो northern zonal council, central zonal council, western zonal council, southern zonal council और ईस्टर्न जोनल काउंसिल, ये पांच जोनल काउंसिल बनाया, जिसमें स्टेट्स को ग्रुप कर दिया आपस में, बोला आप लोग आपस में बात करके अपना मुद्दा रिजॉल्व कर लो, और बाद में एक और नॉर्थ ईस्टर्न जोनल काउंसिल हमने बनाया। तो इसमें तो देखो पांच पहले बने, नॉर्दर्न, सेंट्रल, ईस्टर्न, वेस्टर्न और सदर्न। और जो होम मिनिस्टर होते हैं सेंटर से वो इसके चेयरमैन होते हैं, स्टेट से सभी स्टेट्स के सीएम होते हैं और दो अदर मिनिस्टर उनको सीएम नॉमिनेट कर सकते हैं। वाइस चेयरमैन का पद जो होता है वो स्टेट के सीएम बाई रोटेशन अवेल करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर जो यूटीज के होंगे उस जोन के वो भी इसका हिस्सा बनेंगे, ठीक है। कुछ लोग एडवाइजर की तरह जा सकते हैं जिनके पास वोटिंग राइट नहीं होगा, जैसे एक पर्सन प्लानिंग कमीशन से जाएगा, हर स्टेट के चीफ सेक्रेटरी जाएंगे उस जोन के, और जो डेवलपमेंट कमिश्नर है हर स्टेट के उस जोन के वो भी जाएंगे। वो बैठ सकते हैं, डिबेट डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, but they can not vote, they can not vote, ठीक है, ठीक है, ओके। जोनल काउंसिल बाद में एक और ऐड की गई छठी, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए। नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल को क्रिएट किया गया एक सेपरेट एक्ट जो पार्लियामेंट था उसके द्वारा, north eastern council act of 1971। इसमें असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा और सिक्किम शामिल हैं। बाकी तो नॉर्थ ईस्ट के पूरा आपको सब समझ में आ ही रहा होगा। इसमें एक सिक्किम को भी ऐड करके रखना। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, यानी कि सेवन सिस्टर्स तो हैं ही, प्लस ये भी है, सिक्किम भी है, तो आठ हो गए नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल में। इसका फंक्शन बिल्कुल वैसे ही जैसे जोनल काउंसिल का है, बट हाँ इनके पास कुछ एडिशनल फंक्शन है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की जो टोपोग्राफी है वो डिफरेंट है। तो इस समय समय पे इनके काम को रिव्यू किया जाता है कि ये बढ़िया तरीके से सिक्योरिटी पब्लिक ऑर्डर जो रीजन है उसमें मेंटेन करें। इमरजेंसी प्रोविजन की बात करते हैं, पार्ट 17 आर्टिकल 352 से 360 के बीच में प्रोविजंस हैं। Article 352 national emergency, article 356 state emergency, article 360 financial emergency. ठीक है, एम यही है कि देश की सॉवरेनिटी, यूनिटी और इंटीग्रिटी को प्रोटेक्ट किया जाए और एड और एडवाइस यहां पर ली जाए इन पूरे इश्यूज को एक्सरसाइज करने के लिए। ठीक है, ठीक है, चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। अभिषेक चौबे, आज ही पूरा पॉलिटी कंप्लीट होगा, आज ही होगा, करके ही जाएंगे, जब तक होगा नहीं हिलेंगे नहीं इधर से, पूरा करेंगे। ठीक है, नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 के तहत नेशनल इमरजेंसी तीन बेसिस पे डिक्लेयर कर सकते हैं, वॉर, एक्सटर्नल एग्रेशन और आर्म्ड रिबेलियन। पहले ये हुआ करता था इंटरनल डिस्टरबेंस, बाद में इसको रिप्लेस कर दिया गया। ठीक है, इंटरनल डिस्टर्बेंस पहले था। ठीक है, पहले हुआ करता था इंटरनल डिस्टर्बेंस और बाद में इसे आर्म्ड रिबेलियन से हमने कन्वर्ट कर दिया, चेंज कर दिया। प्रेसिडेंट नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर कर सकते हैं, प्रेसिडेंट के पास ये राइट है। तीन बार आज तक नेशनल इमरजेंसी प्रोक्लेम की गई है, 1962, 1971, 1975। इस नेचर के क्वेश्चन आते हैं, याद रखना इसको। 1962 और 71 में एक्सटर्नल एग्रेशन के बेसिस पे था और 75 में इंटरनल डिस्टर्बेंस के बेसिस पे था। ठीक है, बाद में ये टर्म ही हमने हटा दिया। थर्टी एट्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आया, मतलब इसमें ये बोला गया कि प्रेसिडेंट का सेटिस्फैक्शन जुडिशियल रिव्यू के बियॉन्ड है। प्रेसिडेंट को लगता है इमरजेंसी लगा सकते हैं तो लगा सकते हैं, फिर कोर्ट नहीं देखेगा कि लगा रहे हैं तो सही लगा रहे हैं, गलत लगा रहे हैं। थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट आया 1975 में, जहां पे कोर्ट का जुरिस्डिक्शन यहां पे बार कर दिया गया कि जो इलेक्शन डिस्प्यूट है पीएम का और स्पीकर का, उसमें जुडिशरी नहीं इंटरवीन करेगी, they will see. Supreme court ने एक्चुअली में राज नारायण केस में 1975 में आ, इंदिरा गांधी जी का कैंडिडेचर रद्द कर दिया, जिसके बाद उन्होंने जो इंस्टेबिलिटी क्रिएट हुई उसके बाद नेशनल इमरजेंसी लगा दी। सेपरेशन ऑफ पावर को बेसिक स्ट्रक्चर डिक्लेयर किया गया है। प्रेसिडेंट आर्टिकल 359 के तहत फंडामेंटल राइट्स को सस्पेंड कर सकते हैं, आर्टिकल 14, 21 और 22 को। पहले ऐसा था, फिर एडीएम जबलपुर केस आया जिसमें ये उनसे पूछा गया कि नेशनल इमरजेंसी लग गई तो क्या आर्टिकल 21 भी सस्पेंड कर देंगे क्या, और 20 भी सस्पेंड कर देंगे, मतलब किसी को भी जेल में डाल देंगे, कुछ बताएंगे नहीं और आपकी जान भी ले सकते हैं अगर नेशनल इमरजेंसी लग गई तो। एडीएम जबलपुर केस, जिसे हैबियस कॉर्पस केस भी कहा जाता है। अब इसमें मामला ये निकल के आया कि कोर्ट क्या स्टैंड लेगा। कोर्ट ने जो स्टैंड लिया वो जस्टिफाइड नहीं है, तो उन्होंने बोला इमरजेंसी लग गई तो जो मर्जी वो कर सकती है सरकार, कोई रोकेगा नहीं। इसे जुडिशियल हिस्ट्री में एक ब्लैक चैप्टर की तरह देखा जाता है। प्रेसिडेंट अपने सेटिस्फैक्शन पे नेशनल इमरजेंसी लगा सकते हैं। ऐसा कहा जाता है जब नेशनल इमरजेंसी इंदिरा गांधी जी ने लगाया था उस समय फखरुद्दीन अली अहमद प्रेसिडेंट हुआ करते थे। तो जब उन्होंने इमरजेंसी के पेपर पे साइन किया था तो वो बाथिंग टब में नहा रहे थे, उन्होंने पढ़ा भी नहीं था, बस इंदिरा गांधी जी ने बोला था कि इमरजेंसी लगाने, उन्होंने साइन कर दिया। That was the emergency, brutal emergency. Thirty eighth amendment, कोई रिव्यू नहीं हो सकता। हालांकि इस प्रोविजन को 1978 में फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से हमने अंडन कर दिया था। फिर ये बोला गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में कि रिटर्न रिकमेंडेशन चाहिए कैबिनेट की, और कैबिनेट वर्ड पहली बार हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इसी रेफरेंस में जुड़ा, नहीं तो कैबिनेट वर्ड हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जुड़ा नहीं था। ठीक है, कभी डिटेल में क्लास लेने का मौका मिलेगा तो ज़रूर से मैं 1975 की इमरजेंसी एक्सप्लेन करूंगा, बट अभी वो इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, Proclamation to be approved by both house of parliament within one month. और अब अगर लग गया है नेशनल इमरजेंसी तो दोनों हाउस, लोकसभा राज्यसभा, एक महीने के भीतर उसको अप्रूव करेंगे। प्रोक्लेमेशन को आप इंडेफिनिट टाइम तक एक्सटेंड कर सकते हो, लेकिन हर छह महीने पर उसे पार्लियामेंट का अप्रूवल मिलना चाहिए, और जो अप्रूवल मिलेगा वो मिलना चाहिए स्पेशल मेजॉरिटी से, यानी कि टू थर्ड मेजॉरिटी से प्रेजेंट एंड वोटिंग, प्लस उसमें एब्सोल्यूट मेजॉरिटी ऐड हो, मतलब two third present and voting should not be less than the half of the majority. ये फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में बोला गया। प्रोक्लेमेशन प्रेसिडेंट किसी भी समय रिवोक कर सकते हैं या लोकसभा एक सिंपल मेजॉरिटी से प्रोक्लेमेशन पास कर सकती है। कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव रिलेशन में? आर्टिकल 353 एक्सप्लेन करता है। सेंटर एग्जीक्यूटिव डायरेक्शन दे सकता है स्टेट को, पार्लियामेंट स्टेट के मैटर पे कानून बना सकती है, और यूनियन कोई भी अथॉरिटी को पावर दे सकता है। फाइनेंशियल रिलेशनशिप आर्टिकल 354 में एक्सप्लेन किया गया है कि रेवेन्यू का जो डिस्ट्रीब्यूशन है सेंटर और स्टेट का वो भी मॉडिफाई किया जा सकता है।
फंडामेंटल राइट के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है? आर्टिकल 358 ऑटोमेटिकली आर्टिकल 19 को सस्पेंड कर देगा अगर इमरजेंसी वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन के बेसिस पे है। आर्टिकल 359 में सस्पेंशन किया जा सकता है प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के जरिए आर्टिकल, अ, सारे फंडामेंटल राइट को। हालांकि आर्टिकल 21 और 20 सस्पेंड नहीं होगा किसी भी केस में। आर्टिकल 355 ये बोलता है यूनियन गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो स्टेट को किसी भी प्रकार के खतरे से प्रोटेक्ट करेंगे। आर्टिकल 356 बोलता है अब स्टेट इमरजेंसी के बारे में, it talks about state emergency कि अगर सेटिस्फाइड हैं प्रेसिडेंट कि जो स्टेट है उसमें एडमिनिस्ट्रेशन कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं चल रहा है तो फिर स्टेट इमरजेंसी लगाई जा सकती है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने अगर मेजॉरिटी लूज कर दी है और कोई भी नया सरकार नहीं बना पा रहा है तो स्टेट इमरजेंसी लग सकती है। स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन पीस और ऑर्डर मेंटेन ना कर पाए या स्टेट का एडमिनिस्ट्रेशन सेकुलर वैल्यूज को मेंटेन ना कर पाए, ऐसा एस आर बोम्मई केस में बोला गया था कि इसके बेसिस पे भी लग सकती है स्टेट इमरजेंसी। अगर जो डायरेक्शंस दिए गए हैं आर्टिकल 365 के तहत सेंटर के द्वारा स्टेट को और स्टेट उसे फॉलो ना करे, it can also be ground for the state emergency. S R Bommai guidelines आई थी 1994 में। प्रेसिडेंट जो भी इमरजेंसी के ग्राउंड्स पे इमरजेंसी लगा रहे हैं उस पर जुडिशियल रिव्यू होगा। स्टेट गवर्नमेंट को अपॉर्चुनिटी मिले कि वो फ्लोर टेस्ट पे जाके अपनी मेजोरिटी प्रूव करें, सिर्फ इस वजह से क्योंकि आपको लगता है मेजोरिटी नहीं है आप नहीं स्टेट इमरजेंसी लगा सकते। और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को डिसॉल्व नहीं किया जाएगा, केवल सस्पेंड किया जाएगा। पहले डिसॉल्व कर देते थे, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन होगा कि वो इस बात को साबित करें कि स्टेट इमरजेंसी लगाने के लिए इनफ सबूत अवेलेबल थे। कोर्ट कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड करवा सकता है अफेक्टेड लोगों को। स्टेट एंटी सेकुलर अगर पॉलिटिक्स परस्यू कर रहा है तो स्टेट इमरजेंसी लग सकती है। आर्टिकल 356 एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर है, इसका इस्तेमाल जब मर्जी तब नहीं किया जाना चाहिए। बी आर अंबेडकर जी तो ये सोचते थे कि आर्टिकल 356 का कभी यूज ही नहीं होगा और ये एक डेड लेटर बन के रह जाएगा। जब आर्टिकल 356 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डाल रहे थे तो अंबेडकर जी से पूछा गया ऐसे तो सेंटर स्टेट की गवर्नमेंट सस्पेंड कर देगा, क्या करेगा कोई? तो अंबेडकर जी लगता है लोगों को अच्छा समझते थे, तो उन्होंने बोला नहीं ऐसा होगा नहीं, कोई आर्टिकल 356 का इस्तेमाल ही नहीं करेगा और ये तो डेड लेटर बन के रह जाएगा, बस जरूरत पड़ने के लिए डाल देते हैं, क्या पता कभी कोई ज़रूरत पड़ ही जाए तो। अब आप देखो कि इसका बहुत मैसिव मिसयूज हुआ, क्योंकि जब, अ, इमरजेंसी खत्म हुई और जनता दल की सरकार बनी 1978 में, तो जनता दल की सरकार बनने के बाद उन्होंने 9 राज्यों में जहां कांग्रेस की सरकार थी उसको एक झटके में सस्पेंड कर दिया, ये बोल के कि अब लोग चाहते ही नहीं कि जन-, अ, कांग्रेस की सरकार रहे, और वहां पे स्टेट इमरजेंसी लगा दी गई। दैट वाज मैसिव मिसयूज, क्योंकि इसका कोई ग्राउंड ही नहीं था कि आप 9 राज्यों में अचानक से स्टेट इमरजेंसी लगा दो, ठीक है। फिर 1980 में जब इंदिरा गांधी जी इलेक्शन जीत कर आई तो उन्होंने 9 राज्यों में जहां नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट थी वहां पे स्टेट इमरजेंसी लगा दी।
बोले जब आपको लग रहा था कि जनता हमसे खुश नहीं है तो हमको लगता है कि जनता हमसे खुश है, हर जगह कांग्रेस की सरकार होनी चाहिए। मतलब आप समझो कि नौ नौ राज्यों में एक एक साथ नेशनल स्टेट इमरजेंसी लगाई जा रही है। अब प्रेसिडेंट रूल के इंपोजिशन की बात करते हैं। आर्टिकल 356 में प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट रूल इंपोज कर सकते हैं अगर गवर्नर उनको बोले कि जो स्टेट है वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस के अकॉर्डिंग काम नहीं हो रहा, और अगर स्टेट इमरजेंसी लगती है तो पार्लियामेंट के दोनों हाउस विद इन टू मंथ उसको अप्रूव करेंगे। एक बार में ये छह महीने के लिए अप्रूव किया जा सकता है और एक बार अप्रूव होने पर ये मैक्सिमम तीन साल चल सकता है। मतलब एक बार में तो आप एक्सटेंड करके एक साल बढ़ा सकते हो, ठीक है। उसके बाद जब दो साल और बढ़ाना हो ना तो उसके लिए भी प्रोविजन है। इलेक्शन कमीशन ये बोले कि भाई हम इलेक्शन नहीं करवा सकते, माहौल नहीं है, तब आगे का दो साल बढ़ेगा, नहीं तो बढ़ेगा नहीं, ठीक है। एक ईयर तक तो आप ऐसे छह छह महीने करके बढ़ा सकते हो, लेकिन नेशनल इमरजेंसी देखिए अगर पूरे पार्ट में या उस हिस्से में जहां पे वो स्टेट है लगी हुई है तब, और इलेक्शन कमीशन ये बोल दे कि इलेक्शन करवाने की हालत नहीं है या यहाँ पे अभी कंडीशन नहीं है कि अब इलेक्शन करवा के नई सरकार ला सकें, तब आप इसे आगे दो और साल बढ़ा सकते हो, यानी कि एक साल प्लस दो साल। मैक्सिमम स्टेट इमरजेंसी तीन साल लग सकती है, इससे ज्यादा नहीं। सिंपल मेजॉरिटी से इसको अप्रूव और एक्सटेंड किया जा सकता है और प्रेसिडेंट किसी भी समय इसे प्रोवोक कर सकते हैं, इन्वोक कर सकते हैं या रिवोक, रिवोक कर सकते हैं। इन्वोक करने का मतलब तो लागू करना होता है, रिवोक कर सकते हैं, ठीक है। कॉन्सिक्वेंस ये होता है कि सारी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो स्टेट की होती है वो सेंटर के पास आ जाती है, लेजिस्लेटिव पावर जो स्टेट का है वो अब सेंटर एक्सरसाइज करेगा। आर्टिकल 360 बात करते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी की। प्रेसिडेंट को लगता है कि फाइनेंशियल मैटर्स अभी बहुत खराब हो गए हैं, स्टेट का फाइनेंस खतरे में है, तो वो सिंपल हाँ, तब वो आर्टिकल 360 के तहत जो फाइनेंशियल इमरजेंसी है वो लगा सकते हैं। पार्लियामेंट को वैसे ही विद इन टू मंथ इसे अप्रूव करना होगा। एक बार ये लग गया तो इनडेफिनिट टाइम तक चलेगा जब तक इसे रिवोक ना कर दिया जाए। प्रेसिडेंट जब चाहें तब इसे रिवोक कर सकते हैं और भारत में आज तक कभी भी फाइनेंशियल इमरजेंसी को नहीं लगाया गया है, ठीक है। It has never been imposed, आज तक इसे कभी भी नहीं लगाया गया है। बढ़िया बात। चलिए कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं। यूनियन गवर्नमेंट डायरेक्टिव दे सकती है फाइनेंशियल प्रोप्राइटी के लिए कि पैसा आराम से खर्चा करो, ज़्यादा मत खर्चा करो, दिक्कत है। सैलरी सभी एम्प्लॉयज़ की कम कर सकते हैं। मनी बिल, फाइनेंशियल बिल जो स्टेट के हैं वो भी प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए आएंगे और सैलरीज में कमी की जा सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट की। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की सैलरी भी कम हो सकती है। देखो फंसाने के लिए यही देते हैं, बोलेंगे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की सैलरी भी कम कर सकते हैं स्टेट जब फाइनेंशियल इमरजेंसी लगी हो। और हमें क्या लगता है कि इससे तो उनकी इंडिपेंडेंस खतरे में पड़ जाएगी, तो हम बोलते हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन ऐसा हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जो जजेस हैं उनकी भी सैलरी कम कर सकते हैं। अब आइए हम लोग बात करेंगे यूनियन एग्जीक्यूटिव के बारे में।
यूनियन एग्जीक्यूटिव का में शामिल है president, vice president, prime minister, council of ministers और attorney general. President president head of the state होते हैं और फर्स्ट सिटीजन माने जाते हैं इंडिया के। आर्टिकल 52 कहता है कि एक प्रेसिडेंट होंगे। आर्टिकल 53 कहता है कि जो एग्जीक्यूटिव पावर होगी यूनियन की वो प्रेसिडेंट के पास होगी। आर्टिकल 74 में बोला गया है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से प्रेसिडेंट काम करेंगे और प्रेसिडेंट को जो एडवाइस मिलेगी उसी के हिसाब से वो काम करेंगे। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में बोला गया कि जो एडवाइस मिलेगी वो बाइंडिंग होगी। तो प्रेसिडेंट इस तरीके से नॉमिनल एग्जीक्यूटिव बन गए और रियल एग्जीक्यूटिव हो गए प्राइम मिनिस्टर। आर्टिकल 56 बताता है कि इनका जो टर्म होगा वो पांच साल का होगा और अगर ये रिजाइन, अगर इनको रिजाइन करना है तो ये वाइस प्रेसिडेंट को रिजाइन करेंगे और वाइस प्रेसिडेंट बाद में ये मामला स्पीकर को बता देंगे। इन्हें इंपीचमेंट के जरिए हटाया जा सकता है जिसका एक प्रोसेस है। आर्टिकल 61 में इसका प्रोविजन है और इनका री इलेक्शन हो सकता है, आर्टिकल 57 में ये बोला गया है। आर्टिकल 58 में क्वालिफिकेशन बताई गई है, भारत के नागरिक हों, उम्र कम से कम 35 साल हो, लोकसभा का मेंबर बनने की काबिलियत रखते हों और कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट इनके पास ना हो। प्रेसिडेंट का जो ऑफिस है, वाइस प्रेसिडेंट का, गवर्नर का, मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो स्टेट के जो मिनिस्टर हैं, यूनियन के हैं, ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के एम्बिट में नहीं आते हैं। आर्टिकल 59 ऑफिस की कंडीशंस, वो एमपी एमएलए नहीं हो सकते, कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में नहीं हो सकते। उनको एक मिलता है राष्ट्रपति भवन जिसका उनको कोई रेंट नहीं देना पड़ता और वो जो एमोलमेंट्स वगैरह मिलते हैं वो बने रहेंगे। आर्टिकल 60 उनकी ओथ सीजीआई दिलवाते हैं। ओथ जो उनको दिलवाई जाएगी वो सीजीआई दिलवाएंगे या फिर सीनियर मोस्ट सुप्रीम कोर्ट जज अगर सीजीआई प्रेजेंट नहीं है तो। प्रेसिडेंट का इलेक्शन एक इलेक्टोरल कॉलेज के माध्यम से होता है जिसमें इलेक्टेड मेंबर होते हैं दोनों हाउसेस के, नॉमिनेटेड नहीं होते। लेजिस्लेटिव असेंबली के भी इलेक्टेड मेंबर होंगे, elected member of legislative assembly. Proportional representation का सहारा लिया जाता है, सीक्रेट बैलेट से वोटिंग होती है और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम का मॉडल ऑप्ट किया जाता है। इसके लिए वोट वैल्यू निकाली जाती है, ठीक है। वोट वैल्यू में क्या होता है कि जितने भी एमएलए हैं, हम पहले एक स्टेट को उठाएंगे और उस स्टेट की जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें हम वहां जितने एमएलए हैं उनको डिवाइड कर देंगे। अब स्टेट की पॉपुलेशन बहुत सारी होती है, एमएलए होते हैं गिनती के, जब डिवाइड करोगे तो नंबर आएगा बहुत बड़ा। उस नंबर को छोटा करने के लिए हम 1000 से डिवाइड कर देंगे तो छोटा सा नंबर आ जाएगा। अब ऐसे कई सारे स्टेट्स का हम जो एमएलएज हैं उनकी वोट वैल्यू निकाल लेंगे और फिर उन सारे स्टेट्स की वोट वैल्यू को हम जोड़ेंगे और एमपी से डिवाइड कर देंगे, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट से, तो हमें मिल जाएगा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की वोट वैल्यू। अब यहां पे जो वोट वैल्यू होगी वो स्टेट की, जो स्टेट की वोट वैल्यू होगी वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में डिफर कर सकती है, लेकिन सारे एमपीज की, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की वोट वैल्यू एक जैसी होती है। अब यहां पे हम देखते हैं कि वैल्यू ऑफ एमपी जो लोकसभा के हैं और जो राज्यसभा के हैं उनकी एक बराबर होती है, क्योंकि सबको इक्वल लिया जाता है। इसके बाद जब वोट पड़ेगा तो फिर कोटा देखा जाएगा। कोटा होता है 50% प्लस वन, जितने वैलिड वोट पड़े हैं उसमें से आधे से ज्यादा मिलेगा तो जीतोगे। और सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम में क्या होता है कि मान लेते हैं चार लोग इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, ए बी सी डी, तो जब आप वोट करने जाओगे ना तो आपको सबको वोट करना पड़ेगा। एक मतलब मैं चाहता हूं सबसे पहले ए जीते, फिर बी, फिर सी, फिर डी। ऐसे नहीं कि मैं चाहता हूं ए जीते जैसे आप वोट करने जाते हो वैसे नहीं, आपको सबको प्रायोरिटी देनी पड़ेगी। फिर सब ऐसे प्रायोरिटी देंगे, फिर हम देखेंगे कि कौन ऐसा है जिसको सबसे कम फर्स्ट प्रायोरिटी का वोट मिला है। तो मान लेते हैं ए को केवल एक ही फर्स्ट प्रायोरिटी का वोट मिला है, तो हम इनको क्रॉस कर देंगे। अब ये गए, अब जिसने इनको फर्स्ट प्रायोरिटी का वोट दिया था, ठीक है, उन्होंने किसी को तो सेकंड प्रायोरिटी का वोट दिया होगा ना, तो मतलब इनका ये वोट इनको आ जाएगा, इनका ये वोट इनको आ जाएगा, इनको पहले से दो मिला था तो अब ये जीत जाएंगे। मतलब ऐसे वोट ट्रांसफर होता है, ठीक है। आ, आपको जिसने फर्स्ट प्रायोरिटी का वोट दिया था, ठीक है, आप तो बाहर हो गए, तो जिसने आपको फर्स्ट प्रायोरिटी दी थी उसने किसी को तो सेकंड प्रायोरिटी दी होगी ना, तो आपका वोट उसको मिल जाएगा। यहां पे वोट वेस्ट नहीं होता, सबका वोट यूटिलाइज हो जाता है और सबकी मर्जी से एक जो प्रेसिडेंट है वो चुन लिए जाते हैं। आर्टिकल 71 में बोला गया है कि सुप्रीम कोर्ट के पास ओरिजिनल और एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन है अगर इलेक्शन डिस्प्यूट आता है प्रेसिडेंट का तो, ठीक है। इलेक्टोरल कॉलेज में वैकेंसी है, कुछ लोग वोट करने नहीं गए, इसके बेसिस पर प्रेसिडेंट का इलेक्शन इनवैलिडेट नहीं किया जाता। इंपीचमेंट जो है उसके लिए रेजोल्यूशन आता है, उसका प्रोसीजर क्या है, उसका ग्राउंड है कि प्रेसिडेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन वायलेट किया हो, मतलब वो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग काम ना करें। कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है कि वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस से काम करेंगे, और अगर वो ये बात नहीं मानते हैं तो फिर उनके खिलाफ इंपीचमेंट आ सकता है। उन्हें 14 दिन पहले नोटिस दो, एक हाउस पास करेगा स्पेशल मेजोरिटी से, ठीक है। सबसे पहले तो रेजोल्यूशन को सपोर्ट करें कम से कम 1/4 मेंबर जिस भी हाउस में उसको प्रपोज कर रहे हैं, फिर 2/3 मेंबर की मेजोरिटी से उसको पास करें, उसके बाद वो सेकंड हाउस में जाएगा और सेकंड हाउस इन्वेस्टिगेट करेगा चार्जेस सही है कि नहीं है, ठीक है। उसके सबके पहले 14 दिन पहले नोटिस देना पड़ेगा कि आपके खिलाफ इंपीचमेंट ला रहे हैं। सेकंड हाउस मामला इन्वेस्टिगेट करेगा, अगर उसने भी पास कर दिया तो प्रेसिडेंट इंपीच हो जाएंगे। अगर प्रेसिडेंट के ऑफिस में वैकेंसी होती है डेथ, रेजिग्नेशन, इंपीचमेंट की वजह से, तो वाइस प्रेसिडेंट पोस्ट पर आ जाएंगे। वाइस प्रेसिडेंट की भी अगर वैकेंसी हो जाती है, वो मर जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, कुछ और हो जाता है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो प्रेसिडेंट बन जाएंगे। प्रेसिडेंट के पावर्स एंड फंक्शंस, वो एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं, वो उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एडवाइस पे काम करते हैं, सारे एग्जीक्यूटिव एक्शंस उनके नाम से ही लिए जाते हैं। उनके पास कुछ डिग्नेटरीज को अपॉइंट और रिमूव करने का राइट होता है, जैसे CAG, CEC, election commission, attorney general, UPSC, JPSC, जजेस, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के, इन सभी लोगों को, ठीक है।
लेजिस्लेटिव पावर्स में वो पार्लियामेंट का इंटीग्रल पार्ट है, कोई भी बिल कानून तब बनेगा जब वो साइन करेंगे। पार्लियामेंट के सेशन को बुलाना, प्रोरोग करना, डिसॉल्व करना, ये उनका काम है। वो प्रेसिडेंट को, उनके पास राइट होता है कि वो हाउस को मैसेज भेज सकते हैं, प्रेसिडेंट स्पेशल एड्रेस दे सकते हैं हाउस का, ठीक है। उनके पास मेंबर्स को नॉमिनेट करने का राइट होता है हाउस में। लोकसभा में वो दो मेंबर्स पहले नॉमिनेट करते थे, अभी ये सिस्टम नहीं है, खत्म हो गया एंग्लो इंडियंस वाला। बारह मेंबर्स वो नॉमिनेट कर सकते हैं जिन्होंने आर्ट्स, साइंस, लिटरेचर या सोशल सर्विस में अच्छा कंट्रीब्यूट किया हो आर्टिकल 80 के तहत। प्रायर सैंक्शन या इंट्रोडक्शन कई सारे बिल्स में उनका रिक्वायर्ड होता है, वो बोलेंगे तब बिल इंट्रोड्यूस होगा। जैसे नए स्टेट्स बनाने हैं या फिर कोई फाइनेंशियल बिल अप्रूव करना, फाइनेंशियल बिल लाना है तो पहले प्रेसिडेंट अप्रूव करेंगे तब वो इंट्रोड्यूस होगा। प्रेसिडेंट के पास लेजिस्लेशन को एसेंट करने का राइट है, वो मतलब उनके पास कोई बिल आएगा वो चाहे तो एसेंट दें, चाहे तो ना दें, और चाहे तो उसे कंसिडरेशन के लिए रिटर्न कर दें। उनके पास कुछ वीटोज होते हैं, एब्सोल्यूट, क्वालिफाइड, सस्पेंसिव और पॉकेट। इंडियन प्रेसिडेंट, देखो चार तरीके के वीटो होते हैं। इंडियन प्रेसिडेंट के पास एब्सोल्यूट वीटो है, सस्पेंस, सस्पेंसिव वीटो है, पॉकेट वीटो है, क्वालिफाइड वीटो नहीं है। क्वालिफाइड वीटो में क्या होता है कि अगर प्रेसिडेंट ने ये बोल दिया कि भाई ये बिल मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, रिटर्न कर दिया, तो अगली बार उससे बड़ी मेजोरिटी से उसको पास होना चाहिए, ठीक है। मुस्कान रतन 36 रेडीमेड प्रेसिडेंट, बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि 34 जज हैं अभी हमारे पास और एक प्रेसिडेंट और एक वाइस प्रेसिडेंट है, तो 36 रेडीमेड प्रेसिडेंट हमारे पास हमेशा अवेलेबल रहते हैं, ठीक है। Okay now go ahead. President के पास वीटो पावर होता है, कुछ बिल्स को वो रोक सकते हैं जो स्टेट लेजिस्लेचर से रिलेटेड हो। गवर्नर ने अगर कोई बिल गवर्नर के पास राज्य में जाता है आर्टिकल 200 के तहत, तो गवर्नर उस पर एसेंट दे सकते हैं, विदहोल्ड कर सकते हैं, रिकंसिडरेशन के लिए वापस कर सकते हैं या प्रेसिडेंट के पास भेज देते हैं। तो प्रेसिडेंट अब डिसाइड करेंगे कि उस बिल का क्या होगा। अगर प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए कोई बिल रिजर्व किया गया है आर्टिकल 201 के तहत, तो प्रेसिडेंट के पास ऑप्शन है वो एसेंट दें, विदहोल्ड कर दें, रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेज दें, या फिर ठीक है, और उन्होंने अगर रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेजा है और स्टेट लेजिस्लेचर ने विद इन सिक्स मंथ उसे रिटर्न करके वापस से पास करके भेज दिया, जरूरी नहीं कि वो वापस से एसेंट दें, उनकी मर्जी, देना चाहे दें, ना देना चाहे ना दें। प्रेसिडेंट ज्वाइंट सिटिंग बुला सकते हैं। अगर कोई ऑर्डिनरी बिल लोकसभा राज्यसभा में पास नहीं हो पा रहा है, अटक गया है, तो एक ज्वाइंट सिटिंग वो बुलाएंगे, उसे प्रिसाइड करते हैं स्पीकर। कोई भी हाउस अगर सेशन में नहीं है तो वो ऑर्डिनेंस इशू कर सकते हैं। ऑर्डिनेंस एक लॉ होता है, ये मैक्सिमम छह महीने तक एप्लीकेबल होता है और हाउस सेशन में आ जाए तो छह हफ्ते मैक्सिमम टाइम होता है, हाउस को पास करना पड़ेगा, नहीं तो खत्म हो जाएगा। ये पैरेलल पावर नहीं है। अगर हाउस सेशन में है तो प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस इशू नहीं कर सकते, अगर हाउस सेशन में नहीं है तभी प्रेसिडेंट ये इशू कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में ऐसा प्रोविजन था, हमने वहीं से उठाया है। और जो ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है वो जुडिशियल रिव्यू के एम्बिट में आती है। आरसी कूपर केस में कोर्ट ने बोला, थर्टी एट्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में बोला गया कि प्रेसिडेंट अगर सेटिस्फाइड हैं तो उनका सेटिस्फेक्शन जुडिशियल रिव्यू के एम्बिट के बाहर है। हालांकि बाद में इसे फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में नल एंड वाइड कर दिया गया था। ऑर्डिनेंसेस को बार बार प्रोमिलगेट करना फ्रॉड है, ऐसा कोर्ट ने बोला। सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को कृष्ण कुमार केस में 2017 में बोला था कि लोग कानून बनाते नहीं क्योंकि कानून बन नहीं पाता, ठीक है, बन नहीं पाता तो इसीलिए, ठीक है, इसलिए फिर यहां पे बार बार ऑर्डिनेंस इशू होता है। तो ये ऑर्डिनेंस का मिसयूज है, that is the misuse of ordinance. Governor को लगभग वैसी ही पावर होती है आर्टिकल 213 के तहत। हाँ, कुछ लेजिस्लेशंस में मतलब गवर्नर की पावर्स जो है वो प्रेसिडेंट के जैसी ही होती है मोरलेस। पार्डनिंग पावर होती है प्रेसिडेंट के पास, पार्डन पूरी तरीके से माफ कर देना, कम्यूटेशन पनिशमेंट का जो नेचर है वो चेंज कर देना। फांसी की सजा मिली थी, आजीवन कारावास दे दिया, नेचर चेंज हो गया। रेमिशन का मतलब होता है टर्म कम कर दिया, 20 साल की सजा मिली थी 10 साल कर दिया। रिस्पाइट का मतलब होता है कि लेसर पनिशमेंट कुछ स्पेशल केसेस में, मान लो कोई विमेन है, प्रेग्नेंट है तो कम पनिशमेंट दे देंगे, रिस्पाइट है। रिप्रीव का मतलब होता है कि कुछ समय के लिए एग्जीक्यूशन रोक देंगे। अक्सर ऐसा फांसी की सजा में किया जाता है डेथ सेंटेंस में। मान लो किसी को डेथ सेंटेंस देना है अगले महीने की 5 तारीख को और फिर उसने पार्डन के लिए प्ली किया हुआ है, तो पार्डन के लिए जब तक प्रेसिडेंट उसका केस सुनेंगे तब तक तो आप तो उसको फांसी पे चढ़ा दोगे बेचारे को, तो फिर क्या मतलब निकलेगा, फिर तो नहीं बात बन पाएगी ना। तो इस चीज को खत्म करने के लिए, मतलब अगर किसी ने पार्डन के लिए अप्लाई किया हुआ है, someone has applied for the pardon और उसे समय मिलना चाहिए ना, तो फिर उस केस में जो सबसे पहले काम होता है वो यही होता है कि जो रिप्राइव है या रिप्रीव है उसे हम सबसे पहले एग्जीक्यूट कर देते हैं। It is executed in the first place, ठीक है। Let's go ahead. Court martial के केस में जिसमें प्रोसिक्यूटिंग एजेंसी सेंट्रल गवर्नमेंट हो, इसमें केवल प्रेसिडेंट के पास पावर होती है, गवर्नर के पास इस केस में कोई पावर नहीं होती, ठीक है। और आर्टिकल 72 के तहत उनके जो राइट्स हैं वो जुडिशियल रिव्यू के एम्बिट में आते हैं, no need to go for the cases, ठीक है।
अब देखिए इसमें वही कुछ डिटेल्स हैं जो पार्डन करने की पावर होती है उसमें, कि जो वो पार्डन करेंगे वो मनमाने तरीके से नहीं करेंगे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस पे करेंगे, और ये पावर एक डेफिनेट टाइम फ्रेम में किया जाए। ये नहीं कि आप दस-दस साल डिसीजन ही नहीं ले रहे हो कि पार्डन करना है कि नहीं करना है। किसी को फांसी की सजा हो गई है, अब हो भी नहीं रही है और आप उसे पार्डन भी नहीं कर रहे हो, ठीक है। रेमिशन का पावर आर्टिकल 432 और 433 जो सीआरपीसी का है उसके एम्बिट में भी अवेलेबल रहेगा। ओके, इसमें ओरल हियरिंग का राइट नहीं होता। मान लो प्रेसिडेंट के पास कोई केस गया तो प्रेसिडेंट उसको बुलाएँ और उससे सुने कि भाई आप क्यों चाहते हो हम आपको पार्डन कर दें, ये सब नहीं होता। प्रेसिडेंट को मन लगेगा तो कर देंगे, नहीं मन लगेगा तो नहीं करेंगे। गवर्नर के पास भी पार्डन, कम्यूट, रेमिट, रिप्रीव और रिस्पाइट की पावर होती है जहां पे स्टेट का लॉ एप्लीकेबल हो, स्टेट का लॉ एप्लीकेबल हो, और वो कोर्ट मार्शल के केसेस में कोई राइट नहीं रखते। कोर्ट मार्शल का अगर केस है आर्मी वाला तो उनके पास कोई राइट नहीं होगा, और ये डेथ सेंटेंस नहीं माफ कर सकते, डेथ सेंटेंस में इनको पार्डन का राइट नहीं है, ठीक है। तो ये तो यहीं पे वही बात यहाँ लिखी हुई। वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं, एक वाइस प्रेसिडेंट होंगे और ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं राज्यसभा के। एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होने का मतलब ये होता है कि जो कोई भी वाइस प्रेसिडेंट होगा वो ऑटोमेटिकली बन जाएगा राज्यसभा का चेयरपर्सन। ये बिल्कुल वैसे ही है कि आपकी माताजी के जो भी भाई हैं वो आपके एक्स ऑफिशियो मामा हैं, जो भी आपकी माताजी का भाई है वो आपका एक्स ऑफिशियो मामा है बिना किसी ऑब्जेक्शन के, ठीक है। तो प्रेसिडेंट डेथ, रेजिग्नेशन या रिमूवल के केस में उनकी जगह पे वाइस प्रेसिडेंट आ जाते हैं, प्रेसिडेंट बन जाते हैं और अपनी ड्यूटीज बिल्कुल वैसे डिस्चार्ज करेंगे जैसे प्रेसिडेंट डिस्चार्ज करते हैं। वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन आर्टिकल 66 में दिया गया है। एक इलेक्टोरल कॉलेज बनता है, proportional representation, single transferable vote system और सीक्रेट बैलेट से वोटिंग होती है, जैसे मैंने प्रेसिडेंट में बताया था। इलेक्टोरल कॉलेज में दोनों ही हाउसेस के मेंबर होते हैं पार्लियामेंट के, इलेक्टेड और नॉमिनेटेड। प्रेसिडेंट में केवल इलेक्टेड होते हैं, इसमें नॉमिनेटेड वाले भी होते हैं, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बिल्कुल प्रेसिडेंट जैसा ही है, एक अंतर है बस, वो लोकसभा के मेंबर होने की एलिजिबिलिटी रखते हो, वाइस प्रेसिडेंट राज्यसभा का मेंबर होने की एलिजिबिलिटी रखता हो। इनकी ओथ प्रेसिडेंट करवाते हैं, 5 ईयर का टर्म होता है, प्रेसिडेंट को रिजाइन कर सकते हैं। इन्हें 14 दिन का नोटिस देके राज्यसभा में रिमूव किया जाता है और जब भी रिमूव किया जाता है तो इफेक्टिव मेजोरिटी का इस्तेमाल होता है। इफेक्टिव मेजोरिटी का होता है the then majority, मतलब जो भी वैकेंसी होगी ना उसे माइनस कर देंगे और उसके बाद उसकी मेजोरिटी, मान लो 545 लोग हैं, मान अभी तो 543 हैं, इसमें आप वैकेंसी माइनस कर दो और उसके बाद उसकी मेजोरिटी निकाल लो, इसे कहा जाता है इफेक्टिव मेजोरिटी। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी इफेक्टिव मेजोरिटी टर्म यूज नहीं किया गया है, इसकी जगह पे जो टर्म यूज होता है that is the then majority.
The then majority term use होता है, ठीक है। ये तब तक अपने पद पे बने रहेंगे जब तक कि इनका सक्सेसर आ नहीं जाता, टर्म खत्म होने पे गद्दी नहीं छोड़ते। अगर वाइस प्रेसिडेंट की ऑफिस में वैकेंसी है, उनका टर्म खत्म हो जाने के बाद एक्सपायरेशन, डेथ, रेजिग्नेशन, रिमूवल या किसी भी और वजह से, तो इलेक्शन होगा as soon as possible. President के केस में है विद इन सिक्स मंथ, इनके केस में है एज सून एज पॉसिबल, छह महीना नहीं बोला गया है। ये सब जानते रहो, टेक्निकलिटी है। Prime minister head of the government होते हैं, लोकसभा में जो मेजॉरिटी पार्टी होती है उसके लीडर को प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए प्रेसिडेंट इनवाइट करते हैं। वो इंडिया के सिटीजन हो, राज्यसभा लोकसभा किसी भी एक के मेंबर हो, नहीं है तो फिर छह महीने के भीतर बने। उनकी उम्र कम से कम तीस साल होनी चाहिए, राज्यसभा से आ रहे हैं तो पच्चीस साल होनी चाहिए कम से कम अगर लोकसभा से आ रहे हैं तो। प्राइम मिनिस्टर कंट्री को सर्व करते हैं, कई सारे उनके फंक्शंस होते हैं, वो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होते हैं। पोर्टफोलियो एलोकेशन करने का किसको कौन सा मंत्रालय मिलेगा, ये काम इनके द्वारा किया जाता है, ठीक है। This function is done by him. Okay okay. Chairman होते हैं ये कैबिनेट के, कैबिनेट में जो मिनिस्टर्स होते हैं वो इनके चेयरमैन की तरह काम करते हैं। प्राइम मिनिस्टर मतलब कई सारे कैबिनेट में जो मिनिस्टर्स होते हैं, कोर मिनिस्टर जिनकी हम बात कर रहे थे, ये उनके चेयरमैन होते हैं। ये अपने डिसीजन को इंपोज कर सकते हैं और क्रूशियल ओपिनियन भी ग्रांट कर सकते हैं। ऑफिशियल रिप्रेजेंटेशन कंट्री को इनके द्वारा दिया जाता है किसी भी ग्लोबल मैटर में। प्रेसिडेंट और कैबिनेट के बीच का ये लिंक होते हैं। ये सभी इंपॉर्टेंट डिसीजंस को प्रेसिडेंट को कम्युनिकेट करते हैं। Prime minister, nuclear command authority, NITI Aayog, appointment committee of the cabinet, department of the atomic energy, department of space and ministry of personnel, public grievance and pensions, इन सभी के हेड होते हैं। पूछ लिया जाता है किसके हेड है। चीफ एडवाइजर होते हैं ये प्रेसिडेंट के लिए, और प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट ये दोनों काउंसिल ऑफ, मतलब जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो प्रेसिडेंट को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के साथ कनेक्ट करते हैं। तीन चीजें हैं, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं, बाकी मिनिस्टर्स प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं पीएम के एडवाइस पे। मिनिस्टर्स अपने ऑफिस पे प्रेसिडेंट के प्लेजर के थ्रू बने रहते हैं और प्रेसिडेंट का pleasure is the pleasure of the prime minister. Council of ministers collectively responsible होते हैं लोकसभा के लिए। पीएम कम्युनिकेट करते हैं सभी डिसीजंस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के प्रेसिडेंट को, वही रिपीटेड है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात करते हैं, इन्हें अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पर। प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं इंडिया के, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को जो अपॉइंट करते हैं वो पूरे हाउस की स्ट्रेंथ का 50% से ज्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। नंबर 15% के ऊपर नहीं बढ़ सकता। नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में ये बोला गया कि डिस्क्वालिफिकेशन अगर मिनिस्टर्स का डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएगा अगर ये जो 15% का क्राइटेरिया आगे बढ़ता है, ठीक है।
Minister ceases to exist as one if he is not member of either house of parliament. अगर कोई ऐसा पर्सन है जो मिनिस्टर बनना चाहता है तो बन सकता है, कहीं का भी मिनिस्टर, कहीं का भी मेंबर नहीं लोकसभा राज्यसभा का, तब भी बन सकता है। विद इन सिक्स मंथ उसे चुन के आना होगा। अगर विद इन सिक्स मंथ चुन के नहीं आ सका तो फिर गया। पार्लियामेंट डिसाइड करता है कि सैलरी अलाउंसेस क्या होंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के। जो सीओएम है उसे, जो मिनिस्टर्स होते हैं उनको किसी भी हाउस से हम चुन सकते हैं, लोकसभा से या फिर राज्यसभा से, ठीक है। और उनके पास देखिए, लोकसभा का कोई मिनिस्टर है वो राज्यसभा में जाके बैठ सकता है, वो वहां पे प्रोसीडिंग्स में पार्ट ले सकता है, डिबेट कर सकता है, वोट नहीं कर सकता, कैन नॉट वोट। आप कई बार हमारे प्राइम मिनिस्टर को राज्यसभा में बैठा हुआ देखेंगे और कई सारे और मेंबर्स को भी, but they can not vote, right to vote नहीं होगा। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी। इंडिविजुअली जो एक मिनिस्टर है वो प्रेसिडेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, कुल मिला के प्राइम मिनिस्टर के लिए, वैसे प्रेसिडेंट याद रखना, और कलेक्टिवली ये लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अगर किसी भी एक मामले में एक मिनिस्टर गलत पाया गया हाउस में, विद इन हाउस, उसका कोई डिसीजन गड़बड़ पाया गया, तो ये माना जाएगा कि पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने गड़बड़ी करी है और पूरी काउंसिल को रिजाइन करना पड़ेगा। यह है कॉन्सेप्ट ऑफ कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, ये मैंने बता दिया। Attorney general, attorney general government के लॉयर होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के लॉयर को अटॉर्नी जनरल कहा जाता है। ये हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं कंट्री में और आर्टिकल 76 में इनको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया है। ये प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं और ये ऐसे पर्सन होने चाहिए जिनके पास सुप्रीम कोर्ट का जज बनने की काबिलियत हो। ये अपने ऑफिस में प्रेसिडेंट के प्लेजर के थ्रू रहते हैं और जब चाहें क्विट कर सकते हैं। इनको रिमूव किया जा सकता है अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम ना करें तो। उसके पहले भी हटा सकते हैं, प्रेसिडेंट जब चाहे इनको रिमूव कर सकते हैं। ड्यूटीज ये होती है कि एडवाइस दें गवर्नमेंट को लीगल मैटर्स में, कोई भी ऐसा काम जो प्रेसिडेंट को सौंपते हैं वो ये करे। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ में इंडिया के किसी भी कोर्ट के सामने जाके केसेस लड़ सकते हैं, हाई कोर्ट में या किसी भी और कोर्ट में। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं सुप्रीम कोर्ट में। ये वो सभी ड्यूटीज या फंक्शंस डिस्चार्ज करेंगे जो इनको दिए जाएंगे। राइट्स और लिमिटेशंस, ये हाउस में, किसी भी हाउस में बैठ सकते हैं, बोल सकते हैं, कमिटीज का पार्ट बन सकते हैं, बट वोट नहीं कर सकते। ये सभी पावर्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय करते हैं जो एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को मिलते हैं। ये गवर्नमेंट सर्वेंट की कैटेगरी में फॉल नहीं करते, मतलब कि अगर ये चाहें तो प्राइवेट लीगल प्रैक्टिस कर सकते हैं। बस उसमें लिमिटेशन होती है कि उस, वो कोई ऐसा भी केस नहीं लड़ सकते जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में हो। मतलब आप गवर्नमेंट के लॉयर हो, किसी और का इंडिपेंडेंट केस लड़ सकते हो, गवर्नमेंट के अगेंस्ट में आप केस नहीं लड़ सकते।
सॉलिसिटर जनरल की बात करते हैं और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल, ये अटॉर्नी जनरल की मदद के लिए होते हैं, क्योंकि अटॉर्नी जनरल के पास बहुत सारा काम होता है। तो आर्टिकल 165 में इनके पास कुछ करस्पॉन्डिंग ऑफिसर्स होते हैं, मतलब कुछ ऑफिसर्स होते हैं जिनकी हेल्प करते हैं, और एडवोकेट जनरल बिल्कुल सिमिलर पोस्ट है स्टेट्स में। अब हम लोग बात करते हैं स्टेट गवर्नमेंट की। स्टेट गवर्नमेंट में देखिए सारा सिस्टम बिल्कुल सेंट्रल गवर्नमेंट जैसा ही है। Chief minister, council of ministers and advocate general, ये स्टेट गवर्नमेंट का पार्ट बनते हैं। जो गवर्नर होते हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं स्टेट गवर्नमेंट के, और इनके दो फंक्शन होते हैं। एक तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हेड है स्टेट गवर्नमेंट के, और दूसरा ये सेंटर और स्टेट के बीच का लिंक है। जो गवर्नर होते हैं स्टेट के, उनको प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं by warrant under his hand and seal. ये हर स्टेट में गवर्नर होते हैं। सेवंथ अमेंडमेंट एक्ट आया था 1956 में, जहां बोला गया कि एक गवर्नर एक से ज्यादा स्टेट्स के लिए भी काम कर सकता है। क्वालिफिकेशन है कि वो गवर्नर जो भी पर्सन बन रहा है वो इंडिया का सिटीजन हो, कम से कम 35 इयर्स एज हो, और कन्वेंशन ये है कि जब भी बनाया जाता है गवर्नर तो जो भी वहां के स्टेट के चीफ मिनिस्टर होते हैं उनसे पूछ लिया जाता है। दो कन्वेंशन हैं वैसे, एक तो वो पर्सन उस स्टेट का ना हो जहां का गवर्नर बन रहा है, दूसरा चीफ मिनिस्टर से पूछ लो। कई बार ये कन्वेंशन फॉलो होते हैं, कई बार नहीं होते। आर्टिकल 150, जो आर्टिकल 156 है उसमें इनका टर्म ऑफ ऑफिस बताया गया है। नॉर्मली पाँच साल होता है, पर उसके पहले भी हटा सकते हैं, क्योंकि ये प्रेसिडेंट के प्लेजर के थ्रू रहते हैं। प्रेसिडेंट का जब तक मन है तब तक गवर्नर बने रहेंगे, बाकी जब चाहे प्रेसिडेंट को इन राइटिंग रिजाइन कर सकते हैं। कंडीशन ऑफ ऑफिस, देखिए ये लोकसभा के मेंबर नहीं हो सकते और राज्यसभा के भी नहीं हो सकते। अगर ये किसी हाउस के मेंबर हैं तो जैसे ही ये पद पे जाएंगे इनको अपनी सीट वैकेंट करनी पड़ेगी। इनको एक राजभवन मिलता है जिसकी इन्हें कोई पेमेंट नहीं देनी होती, और पार्लियामेंट इनके इमोल्यूमेंट्स, अलाउंस और प्रिविलेजेस डिसाइड करता है। गवर्नर दो या दो से अधिक राज्यों के अगर बनते हैं तो उनके इमोल्यूमेंट्स दोनों राज्यों में बांट दिए जाएंगे कि कौन कितना पे करेगा। पार्लियामेंट उन इमोल्यूमेंट्स को उनके ऑफिस के टर्म के ड्यूरेशन में कम नहीं कर सकती, मतलब जब तक उनका पद बना हुआ है तब तक नहीं। अगला गवर्नर आएगा आप उसके लिए कम कर सकते हो, जो गवर्नर अभी पोस्ट पे है उसका नहीं कम कर सकते आप। इनको इम्यूनिटी मिली है कई सारी क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स में। इनको किसी भी क्रिमिनल केस में अरेस्ट या इम्प्रिजन नहीं कर सकते जब तक वो अपनी ऑफिस में है। सिविल प्रोसीडिंग्स में जब जो उनका पर्सनल एक्ट है उन्हें दो महीने का प्रायर नोटिस देके आप उनके खिलाफ जो प्रोसीडिंग है वो स्टार्ट कर सकते हो, क्रिमिनल केसेस में नहीं। Powers and functions, executive power ये होता है कि ये स्टेट गवर्नमेंट के जो भी काम होते हैं वो गवर्नर के नाम से किए जाते हैं, उनके नाम से ही सारे डॉक्यूमेंट्स ऑथेंटिकेट किए जाते हैं।
ये स्टेट गवर्नमेंट अच्छे से काम कर सके उसके लिए रूल्स बना सकते हैं। चीफ मिनिस्टर और बाकी के मिनिस्टर्स इनके द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। ये एडवोकेट जनरल को अपॉइंट करते हैं और उनका रेन्यूमरेशन डिसाइड करते हैं। स्टेट इलेक्शन कमीशन को इनके द्वारा अपॉइंट किया जाता है। ये स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन और मेंबर्स को अपॉइंट करते हैं। वाइस चांसलर होते हैं ये डी फैक्टो यूनिवर्सिटीज के, जो भी स्टेट में यूनिवर्सिटीज हैं, ये हाँ नहीं, ये चांसलर होते हैं। वाइस चांसलर को ये अपॉइंट करते हैं, ये चांसलर होते हैं, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी अगर स्टेट में लगानी है तो इसकी जो नोटिस है वो प्रेसिडेंट को गवर्नर ही देते हैं, ठीक है। गवर्नर एक्सटेंसिव एग्जीक्यूटिव पावर्स रखते हैं प्रेसिडेंट के एजेंट के तौर पे अगर राज्य में प्रेसिडेंट रूल लगा है तो। इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि एक ट्राइबल वेलफेयर मिनिस्टर को अपॉइंट करें, ठीक है। स्टेट में कौन कौन से, छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश और उड़ीसा में जो ट्राइबल्स के इंटरेस्ट को सिक्योर करें। इनके पास लेजिस्लेटिव जो असेंबली है स्टेट की उसे प्रोरोग करने का राइट है। ये स्टेट के लेजिस्लेचर के फर्स्ट सेशन को एड्रेस करते हैं हर साल, ठीक है। गवर्नर किसी बिल को अगर चाहें तो एसेंट दे सकते हैं, विदहोल्ड कर सकते हैं या प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए रिजर्व भी कर सकते हैं। अगर जो स्पीकर हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के वो एब्सेंट हैं और डिप्यूटी स्पीकर भी एब्सेंट हैं तो गवर्नर किसी एक ऐसे पर्सन को अपॉइंट करते हैं जो सेशंस को प्रिसाइड करें। गवर्नर अपॉइंट करते हैं वन सिक्स्थ जो टोटल मेंबरशिप है लेजिस्लेटिव काउंसिल की उनके मेंबर्स को, जिन्होंने literature, science, art, cooperative movement और सोशल सर्विसेज में अच्छा कंट्रीब्यूट किया हो। कोऑपरेटिव मूवमेंट ये टर्म है, ये आएगा तो कंफ्यूजन होगी, तो इसको याद रखना। गवर्नर एक मेंबर को नॉमिनेट करते हैं एंग्लो इंडियन को असेंबली में, और वो इलेक्शन कमीशन से कंसल्ट कर सकते हैं किसी मेंबर के डिस्क्वालिफिकेशन के मुद्दे पे। वो किसी बिल के रेस्पेक्ट में अगर चाहें तो एसेंट दे, विदहोल्ड करें या बिल को रिटर्न कर दें, और अगर वो चाहें तो प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए भी भेज सकते हैं। गवर्नर रिजर्व कर सकते हैं किसी बिल को प्रेसिडेंट की कंसिडरेशन के लिए फॉलोइंग केसेस में, अगर वो बिल कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट करे, डीपीएसपी को वायलेट करे, लार्जर इंटरेस्ट कंट्री का हिंडर करे, नेशनल इंपॉर्टेंस का हो, उसके कंसर्न से जुड़ा हुआ हो, या फिर आर्टिकल 31 ए में जो प्रॉपर्टी राइट है उनसे कनेक्टेड हो तो, तो फिर वो बिल चला जाएगा प्रेसिडेंट के पास। वो ऑर्डिनेंस इशू कर सकते हैं अगर स्टेट में जो हाउस है वो सेशन में नहीं है तो।
ठीक है, अगर बाई कैमरल है तो अगर दोनों सेशन में नहीं है तब इश्यू कर सकते हैं। स्टेट फाइनेंस कमीशन, मतलब इनकी रिपोर्ट्स हैं जो वो लेते हैं और हाउस के सामने रखते हैं। State finance commission, state public service commission, CAG, इनकी रिपोर्ट्स को ये उठाएँगे और असेंबली के पास रखेंगे। जो रिपोर्ट्स आती हैं वो गवर्नर के पास आती हैं। फाइनेंशियल पावर्स में ये स्टेट के बजट को ओवरसी करते हैं और रिकमेंड करते हैं मनी बिल को कि उसे इंट्रोड्यूस किया जाए स्टेट लेजिस्लेचर में। ये रिकमेंड करते हैं डिमांड फॉर ग्रांट को, ये अप्रूव करेंगे तब डिमांड फॉर ग्रांट का जो प्रपोजल है वो जाएगा। कंटिजेंसी फंड जो स्टेट का होता है वो गवर्नर के पास होता है। स्टेट फाइनेंस कमीशन जो होता है उसे हर पांच साल पे इनके द्वारा कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है। जुडिशियल पावर्स में जो गवर्नर होते हैं वो हाई कोर्ट के जजेस को अपॉइंट करते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट इनसे कंसल्ट करते हैं, अपॉइंटमेंट इनका नहीं होता, अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट करते हैं लेकिन कंसल्टेशन हाई कोर्ट के जजेस का होता है, ठीक है। और हाई कोर्ट के जजेस के साथ कंसल्ट करके ये जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं उनका अपॉइंटमेंट, पोस्टिंग और प्रमोशन करते हैं। जुडिशियल पावर्स में ये कंसल्ट करते हैं स्टेट के हाई कोर्ट के साथ, स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के साथ कंसल्ट करते हैं और अपॉइंट करते हैं जुडिशियल सर्विसेज के मेंबर्स को, ठीक है। पार्डनिंग पावर में इनके पास पार्डन, रिप्रीव, रिस्पाइट, रेमिशन, इन सभी का राइट होता है, ठीक है। बट ये पार्डन नहीं कर सकते डेथ सेंटेंस के केसेस में। जो पार्डनिंग पावर है गवर्नर की वो कैसे डिफरेंट है, दो केसेस में डिफरेंट है, as I told you earlier. जो डेथ सेंटेंस है वो ये पार्डन नहीं कर सकते, प्रेसिडेंट कर सकते हैं। कोर्ट मार्शल के केसेस में जो पार्डनिंग पावर है वो गवर्नर के पास नहीं होती, केवल प्रेसिडेंट के पास होती। कॉन्स्टिट्यूशनल डिस्क्रिशन, डिस्क्रिशनरी पावर बहुत ज्यादा है गवर्नर के पास। गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर क्या है? ये कहा जाता है कि जो गवर्नर को लगे कि उनकी डिस्क्रिशनरी पावर है वही गवर्नर की डिस्क्रिशनरी पावर मान ली जाती है। Anything that is discretionary power as assumed by governor, जो वो कहते हैं कि मेरी डिस्क्रिशनरी पावर है वही उनकी डिस्क्रिशनरी पावर बन जाती है। तो डिस्क्रिशनरी पावर जो गवर्नर की है वो प्रेसिडेंट से कहीं गुना ज्यादा वाइड है। प्रेसिडेंट के इतर गवर्नर के पास ज्यादा पावर्स हैं। वो किसी बिल को रिजर्व कर सकते हैं प्रेसिडेंट के लिए, तब वो अपनी हिसाब से काम कर सकते हैं। वो जब रिकमेंड करते हैं प्रेसिडेंट रूल, तब भी वो अपने हिसाब से काम करते हैं। जब एडिशनल चार्ज उन्हें किसी एडमिनिस्ट्रेटर को देना हो, यूटी, यूटी के वो किसी एडिशनल चार्ज पर हो एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे, तब उनके पास काम करने का बहुत विंडो आ जाता है। जब वो ये डिसाइड कर रहे हो कि असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में जो ऑटोनॉमस ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है उनको कितना अमाउंट पे किया जाना चाहिए, तब वो बड़ा डिस्कशन से काम करते हैं। जब वो चीफ मिनिस्टर को बुलाते हैं।
एडमिनिस्ट्रेटिव और लेजिस्लेटिव अफेयर्स के लिए, तब वो अपने हिसाब से बुलाते हैं, वो किसी की रिकमेंडेशन नहीं लेते। चीफ मिनिस्टर की बात करते हैं, जिस तरीके से पीएम होते हैं बिल्कुल उसी तरीके से, जिस तरीके से पीएम होते हैं सेंटर में, वैसे स्टेट में सीएम होते हैं। चीफ मिनिस्टर गवर्नर अपॉइंट किए करते हैं, और वैसे स्पेसिफिकली क्वालिफिकेशन सीएम के बारे में मेंशन नहीं किया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। ये गवर्नर को एडवाइस करते हैं कि कैसे किन मिनिस्टर्स को चुना जाए। सीएम के एडवाइस पर ही मिनिस्टर्स को अपॉइंट करते हैं गवर्नर, अपनी मर्जी से नहीं कर सकते। पोर्टफोलियो की शफलिंग करना, अलोकेशन करना, ये गवर्नर करते हैं, लेकिन सीएम की एडवाइस पर, ठीक है। अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है तो सीएम मिनिस्टर से रिजाइन करने को बोल सकता है और गवर्नर इसमें कुछ नहीं कर पाएंगे। वो डायरेक्ट कर सकते हैं, गाइडलाइन, अगर हम बात करते हैं सीएम की तो सीएम डायरेक्ट करते हैं, गाइड करते हैं, कंट्रोल करते हैं मिनिस्टर्स की एक्टिविटीज़ को। वो लीडर हैं एमएलएस के और स्टेट में जनरल पब्लिक के भी। चीफ मिनिस्टर रिजाइन करता है तो सारी कैबिनेट को रिजाइन करना पड़ता है, फिर नई कैबिनेट बनेगी, नया सीएम आएगा। तो आर्टिकल 167 में बोला गया है कि चीफ मिनिस्टर लिंक होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और गवर्नर के बीच में। बिल्कुल सेम एक्सप्लेनेशन है जैसा कि हमने देखा था उनके बीच में था, प्रेसिडेंट के बीच में और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच में। जब भी गवर्नर कोई इंफॉर्मेशन मांगता है तो सीएम जाके उन्हें सारी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट करते हैं। गवर्नर कंसिडरेशन पूछ सकते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स से कि governor can ask for the consideration of council of ministers when a decision has been taken without the consideration of cabinet. अगर मान लो कोई ऐसा डिसीजन है जो ले लिया गया है और वहां पर कोई वहां पर कोई रिकमेंडेशन नहीं ली गई है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स से, तो सीएम पूछ सकते हैं कि भाई आपकी आ, मतलब क्या राय है। गवर्नर पूछ सकते हैं कि आपकी क्या राय है, अगर सीएम ने आपसे नहीं पूछता है पूछा है तो। सीएम एडवाइस करते हैं गवर्नर को अपॉइंटमेंट के बारे में। सीएम एडवाइस करते हैं गवर्नर को कुछ अपॉइंटमेंट के बारे में। Attorney general, state public service commission के जो चेयरमैन और मेंबर्स हैं, और स्टेट इलेक्शन कमीशन। वैसे तो अपॉइंटमेंट होता है उन्हीं के द्वारा, गवर्नर के द्वारा, बट अपॉइंटमेंट सीएम का जाता है। स्टेट लेजिस्लेचर के रेस्पेक्ट में सभी जो पॉलिसीज होती हैं ये इन्हीं के द्वारा अनाउंस की जाती हैं सीएम के द्वारा, और वो लेजिस्लेचर का जो डिसोल्यूशन है उसे भी रिकमेंड कर सकते हैं। करेंगे तो गवर्नर ही, बट ये रिकमेंड करते हैं। ये गवर्नर को एडवाइस करते हैं कि कब जो स्टेट लेजिस्लेचर है उसे सम्मन, प्रोरोग या उस सेशन को एंड करना है। अदर फंक्शंस, ग्राउंड लेवल पे इनके पास अथॉरिटी होती है कि लोगों के साथ कनेक्ट करते हैं, उनकी जो कंसर्न्स होते हैं उन्हें एड्रेस करते हैं। वो स्टेट प्लानिंग कमीशन के चेयरमैन के तौर पे भी एक्ट किया करते थे।
वो वाइस चेयरमैन होते हैं जो कंसर्न जोनल काउंसिल होती है जहाँ पर वो हैं। रोटेशन में आता है ना, बताया था मैंने, तो रोटेशन में ये भी जाते हैं। इमरजेंसी के समय में ये क्राइसिस मैनेजर की तरह काम करते हैं, मतलब ये हेल्प करते हैं कि चीज़ें अच्छे से मैनेज होती रहें। ठीक है, पार्लियामेंट एक लेजिस्लेटिव ऑर्गन है, पार्लियामेंट एक लेजिस्लेटिव ऑर्गन है। Just give me a minute, एक मिनट का समय मुझे दीजिए। महेश जी, सेशन लंबा जा रहा है, ऐसा कर सकते हैं कि आज यहाँ रोक के और कल यहीं से फिनिश कर दें, एक डेढ़ घंटा लगेगा। या और बिठाऊं इनको?
बाकी सब
स्टूडेंट्स चूँकि बहुत लंबे समय से वेट कर रहे हैं ना, और टाइम एक्सीड हो रहा है। हाँ आशुतोष, माइक क्यों ऑफ करेंगे भाई? माइक ऑफ कर देंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि हम क्या बात कर रहे हैं और आपके बारे में। ठीक है, अगर आप लोग कंप्लीट करें तो हम इसे प्रोसीड करें, ठीक है? ओके, आज कंप्लीट करते हैं, don't worry, just be there. चलिए प्रोसीड करते हैं पार्लियामेंट के साथ। Just be with me with the parliament.
ओके ठीक है, चलिए पार्लियामेंट के साथ प्रोसीड करते हैं और आप लोग जस्ट थोड़ा सा बने रहिए, आज हम लोग इसे कर ही लेते हैं फिर, नहीं तो ये रह जाएगा। जो पार्लियामेंट है वो लेजिस्लेटिव ऑर्गन है यूनियन गवर्नमेंट का, और पार्ट 5 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, इसमें इसका जिक्र दिया गया है आर्टिकल 79 से आर्टिकल 122 के बीच में। आर्टिकल 79 जो पार्लियामेंट का है, इसमें होते हैं president, council of states and house of people. Rajya Sabha का कॉम्पोजिशन सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं। जो ऑथराइज्ड स्ट्रेंथ है दैट इज 250, और जो 250 ऑथराइज्ड स्ट्रेंथ है इसमें 238 स्टेट और यूटी के हैं, 12 प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। 238 सीट्स जो स्टेट्स और यूटीज के लिए हैं उन्हें फोर्थ शेड्यूल के बेसिस पे अलोकेट किया जाता है। जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के, वो इलेक्टोरल कॉलेज का पार्ट भी बनते हैं। इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के बेसिस पे, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम पे, ये मैंने आपको बता दिया था। जो रिप्रेजेंटेशन है यूटीज का काउंसिल ऑफ स्टेट्स में, वो पार्लियामेंट बाय लॉ डिसाइड करती है। 12 मेंबर जो नॉमिनेट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, वो आर्ट, लिटरेचर, साइंस और सोशल सर्विस में जिन्होंने अच्छा किया हो वो होते हैं। प्रेजेंट का स्टेटस बताता हूं। प्रेजेंटली 233 सीट्स हैं जो स्टेट्स और यूटीज के लिए हैं। इसमें स्टेट्स के लिए 229 और यूटीज के लिए 4 सीट्स हैं। जो राज्यसभा है वो फेडरल कैरेक्टर का है, जो स्टेट्स को रिप्रेजेंटेशन देता है सेंटर के लेवल पे। यहाँ पे इलेक्टेड जो रिप्रेजेंटेटिव जाते हैं उन्हें एमएलएज इलेक्ट करके भेजते हैं। वो यूएसए जैसा तो फेडरल नहीं है, क्योंकि वहां पर तो हर स्टेट को इक्वल सीट मिलती है, 50 राज्यों की 100 सीट्स। लेकिन यहाँ पे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होता है, मतलब कि राज्य की पॉपुलेशन के बेसिस पर, स्टेट की पॉपुलेशन के बेसिस पर ये पूरा जो डिवीजन होता है ये चलता रहता है। मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है कैजुअल वैकेंसी के बेसिस पे, और एक बार अगर मान लीजिए राज्यसभा का कोई मेंबर किसी वजह से, ठीक है, आशुतोष कह रहे हैं घर जाने में लेट हो तो अपने हिसाब से टाइम शेड्यूल कर लीजिएगा। आशुतोष आप मेरी बहुत ज़्यादा केयर कर रहे हैं अब, बट मुझे घर जाने में ऐसा कोई देर नहीं हो रहा है। If you can be here I can teach till the night, but ठीक है उतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं इसे कंप्लीट करता हूँ आपके लिए आज ही, चूँकि आपके एग्जाम में कम समय है ना। हाँ, सीनेट, नॉलेज ट्रैक, सीनेट, सीनेट होता है उनका अपर हाउस, जहाँ पे 50 स्टेट्स के लिए 100 सीट्स होती हैं। कई बार आप लोग अपने टीचर्स की बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, अच्छा भी है ना।
दोनों तरफ से होना चाहिए प्यार मोहब्बत, एक तरफा प्यार अच्छा नहीं होता है। Composition of Lok Sabha, article 81, authorise state, अब देखिए यहां लोकसभा का बता रहा हूं, तो 530 स्टेट्स के लिए हैं और 20 यूटीज के लिए, दो एंग्लो इंडियंस के लिए पहले हुआ करती थी, अभी इनको हटा दिया गया है, ठीक है। डायरेक्ट इलेक्शन होता है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज पर। जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी का कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे एप्लीकेबल है, एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक मेंबर चुन के जाता है। First past the post system applicable है, मतलब जो सबसे ज्यादा वोट्स लेकर आएगा वो जीतेगा। यूपीएससी ने पूछा था 2017 में ये क्वेश्चन और सबका दिमाग घूम गया। उसमें बोला था कि 50% से ज्यादा वोट चाहिए जीतने के लिए और सबने इसको हाँ बोल दिया, जबकि हम सभी को इलेक्शन, हम सभी को इलेक्शन हमने देखा है, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप सबसे 50% ज़्यादा सीट लेकर आएँ। अगर आप 25% भी लेकर आ रहे हो लेकिन बाकी सबके 20% है, 15% है, तो आप जीत जाओगे। यूनिफॉर्मिटी होती है रिप्रेजेंटेशन में, स्टेट्स में और विद इन स्टेट्स में। डिलिमिटेशन कमीशन एक बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, जो ये डिसाइड करता है, जो ये डिसाइड करता है कि किस कॉन्स्टिट्यूएंसी का एरिया कितना होगा, ये डिलिमिटेशन कमीशन डिसाइड करता है। पार्लियामेंट के हाउस का ड्यूरेशन 5 साल का होता है नॉर्मली। हम पूछते हैं कि लोकसभा का टेन्योर कितना है तो बताएंगे 5 साल। बोलेंगे राज्यसभा का कितना है, बोलेंगे 6 साल। गलत है, राज्यसभा का टेन्योर 6 साल का नहीं होता। राज्यसभा एक परमानेंट हाउस है जिसका कोई टेन्योर नहीं होता। राज्यसभा के मेंबर्स का टेन्योर 6 साल का होता है, लोकसभा का टेन्योर 5 साल का होता है, हालांकि वो पहले डिसॉल्व हो सकती है। लोकसभा 5 साल तक चलती है अनलेस उसके पहले इसे डिसॉल्व न कर दें। डिसॉल्व हो सकता है अगर council of minister majority lose कर दें, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स अगर एडवाइस करते हैं डिसॉल्व करने के लिए डिसॉल्व हो जाएगा, या नेशनल इमरजेंसी लग जाए, और अगर नेशनल इमरजेंसी लग जाती है तो 5 साल के अलावा एक और साल के लिए इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है। राज्यसभा परमानेंट हाउस है, इसका डिसोल्यूशन नहीं होता, इसके 1/3 मेंबर हर दूसरे साल रिटायर होते हैं, ठीक है। क्वालिफिकेशन क्या है पार्लियामेंट के मेंबर्स की? इंडिया के सिटीजन हो, ऑथराइज अथॉरिटी के सामने ओथ लेनी होती है। अगर राज्यसभा में जा रहे हैं तो 30 साल, लोकसभा में जा रहे हैं तो 25 साल एज होनी चाहिए। कुछ और क्वालिफिकेशन जो भी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में दिया गया है वो भी शामिल होना चाहिए। डिस्क्वालिफिकेशन मेंबर्स जो है पार्लियामेंट की, उनका यह है कि उन्होंने कोई ऑफिस ऑफ प्रॉफिट लिया हुआ है, अनसाउंड माइंड के हैं। अनसाउंड माइंड का मतलब दिमाग अच्छे से काम ना करे। अब आपको लग रहा होगा ये प्रोविजन डालना जरूरी था क्या, मतलब कोई अनसाउंड माइंड का क्यों होगा, क्यों नहीं हो सकता। आप देखो तो कुछ एज रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। एज रिलेटेड प्रॉब्लम का मतलब यह है कि कोई कई बार लोग एल्डरली होते हैं ना, आपने देखा होगा जो एमपीज होते हैं वो कई बार 65 70 इयर्स के एज में चुने जाते हैं और एज के साथ कई बार आपका जो मेंटल स्टेटस है वो वीकेन होने लगता है। तो हो सकता है कि कोई 70 इयर्स के एज में चुना गया, अच्छी कंडीशन में था, 72 में वो मेंटल इलनेस फेस कर रहा है, तो फिर उसको डिस्क्वालीफाई करना पड़ेगा क्योंकि वो काम नहीं कर पाएगा ना। अगर वो इंडी अगर वो इंसॉल्वेंट हो, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट, एक तो होता है इंसॉल्वेंट मतलब कि आपके पास आप कुछ नहीं रहा लेकिन आपने जो डेट था जिसका वो चुका दिया तो आप इंसॉल्वेंट हो। अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट का मतलब यह है कि आप दिवालिया हो गए, आपके पास अब कुछ नहीं है और आपने लोगों का पैसा दिया भी नहीं है, ऐसे केस में भी आपको हटा देंगे। आप इंडिया के सिटीजन नहीं रह गए, आपने वॉलंटरली किसी और देश के सिटीजनशिप एक्वायर कर ली, ठीक है। आप अगर आरपीए के तहत किसी और लॉ के तहत डिस्क्वालीफाई हुए तो यहां भी हो जाएंगे। <clears throat> ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, इसे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं डिफाइन नहीं किया गया है लेकिन ये डिस्क्वालिफिकेशन का ग्राउंड हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने डिस्क्वालिफिकेशन के टेस्ट को बताया है अपॉइंटमेंट के बेसिस पे। अगर कोई ऐसी बॉडी है जहां पर गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट करती है, गवर्नमेंट पेमेंट करती है, गवर्नमेंट कोई पावर ग्रांट करती है आपको, या जैसे गवर्नमेंट वर्क करती है वो बॉडी भी वैसे ही गवर्नमेंट करती है, वर्क करती है, अगर आप ऐसी किसी भी संस्था का हिस्सा हैं तो उसे ऑफिस ऑफ प्रॉफिट माना जाएगा। जया बच्चन जी का केस आया था 2006 में, जब उन्होंने कहा कि वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पर थी जरूर, लेकिन उन्होंने कभी एक भी रुपया लिया नहीं उस ऑफिस से। वो सिनेमैटिक बोर्ड था, मतलब उसकी चेयरमैन हुआ करती थी, उन्होंने कहा कि मैंने कोई पैसा लिया ही नहीं है गवर्नमेंट से। तो कोर्ट का ये ऑब्जर्वेशन था कि अगर वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है तो है, आपने पैसा लिया हो ना लिया हो फर्क नहीं पड़ता, पैसा मिलता है ना वहां पे, अगर मिलता है तो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है, डिस्क्वालीफाई कर दिया उनको। पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज का मामला आया था, दिल्ली गवर्नमेंट में इन्होंने 20 पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बना दिए थे, तो बोला कि ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं है, कोर्ट ने कहा ऑफिस ऑफ प्रॉफिट है, डिस्क्वालीफाई कर दिया उनको। अगर किसी करप्ट इलेक्टोरल प्रैक्टिस में इन्वॉल्व हो गए या सर्टेन ऑफेंसेस में बुक किए गए, आईपीसी, सिविल राइट एक्ट या यूएपीए एक्ट, इन सब में अगर बुक किया गया है तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। किसी और ऑफेंस में अगर उनको चार्ज किया गया हो और उन्हें दो साल से ज़्यादा सजा मिल जाए तो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। अगर किसी गवर्नमेंट सर्विस से वो डिसमिस किए गए, अच्छा, तो भी डिस्क्वालीफाई होंगे। यही सेम जो प्रोविजन है वो एमएलएज एंड एमएलसीज के लिए भी है, ठीक है। टेंथ शेड्यूल में डिस्क्वालिफिकेशन का प्रोविजन है। अगर कोई पर्सन टेंथ शेड्यूल के तहत डिस्क्वालीफाई हुआ है तो फिर वो एमपी या एमएलए नहीं बन सकता। डिस्क्वालिफिकेशन का क्वेश्चन जो है उसमें जो प्रेसिडेंट का डिसीजन होगा वो फाइनल होगा।
और एमएलएस के केस में गवर्नर का डिसीजन फाइनल होगा। अपील हाई कोर्ट में की जा सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर सीट्स की वैकेंसी होती है तो एमपीज और स्टेट लेजिस्लेचर के लिए डिफेक्शन की वजह से या किसी भी और वजह से, या वो रिजाइन कर देते हैं तो भी सीट खाली हो सकती है, या वो साठ दिनों से ज़्यादा समय तक अब्सेंट रहें तो भी उन्हें हटा दिया जाएगा। अगर सीट में वेकेशन आता है तो देखिए स्टेट के लेजिस्लेचर में भी सेम प्रोविजन है। अगर कोई एक पर्सन दो कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुना गया है, ठीक है, दो, जैसे मान लीजिए आप गुजरात में भी चुन लिए गए गुजरात के इलेक्शन में और मध्य प्रदेश में भी चुन लिए गए, तो आपको एक सीट से वैकेंट करना पड़ेगा खुद को, खुद से। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो दोनों से डिस्क्वालीफाई कर देंगे, कहीं के नहीं रहोगे, ये भी प्रोविजन है, ठीक है। फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था जिसने आर्टिकल 101, 102, 190, 191 को चेंज किया और एंटी डिफेक्शन के प्रोविजन किए। एंटी डिफेक्शन में ये होता है कि आप अपनी पार्टी छोड़ के जिस पार्टी के टिकट से आप जीते, जीत गए तो दूसरी पार्टी में चले गए, डिस्क्वालीफाई कर देंगे। वॉलंटरली आपने अपनी पार्टी छोड़ दी, पार्टी ने जहां वोट करने को कहा नहीं किया, किसी और को वोट कर दिया, किसी और पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर लिया। नॉमिनेटेड मेंबर्स ने अगर अप इलेक्शन जीतने के बाद किसी पॉलिटिकल पार्टी को छह महीने के बाद ज्वाइन किया, छह महीने तक आप ज्वाइन कर सकते हो, उसके बाद ज्वाइन नहीं कर सकते, डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट आया था 2003 में। पहले ऐसा था कि अगर वन थर्ड मेंबर एक पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी में चले जाएं तो इनका डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता था। बाद में इसे बढ़ा के टू थर्ड किया गया, क्योंकि वन थर्ड के मेंबर को कलेक्ट करना और दूसरी पार्टी में खींच लेना आसान था, टू थर्ड मुश्किल है। डिफेक्शन के बेसिस पे जो डिस्क्वालिफिकेशन होगा, अगर उसमें टू थर्ड मेंबर्स के साथ एक पार्टी दूसरे में मर्ज हो जाए तो डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होता। Speaker, deputy speaker, deputy chairman, speaker और जो डिप्यूटी स्पीकर हैं लेजिस्लेटिव असेंबली के चेयरमैन और डिप्यूटी चेयरमैन जो काउंसिल के हैं, ये अगर अपने पद पर जाने के बाद रिजाइन कर दें, आ, मतलब अपनी पार्टी की मेंबरशिप छोड़ दें, अगर पार्टी मेंबरशिप छोड़ दें तो ये रिजाइन नहीं किया, तब इन्हें डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा, क्योंकि इनकी पोस्ट से न्यूट्रलिटी एक्सपेक्ट की जाती है, तो ये रिजाइन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। स्पीकर और चेयरमैन का डिसीजन डिस्क्वालिफिकेशन में फाइनल होता है। वाइस प्रेसिडेंट की बात करते हैं, प्रिसाइडिंग ऑफिसर, चेयरमैन और deputy chairman of Rajya Sabha. Vice president ex officio chairperson होता है राज्यसभा का, बता दिया मैंने। डिप्यूटी चेयरमैन को इलेक्ट किया जाता है मेंबर्स के द्वारा ही। ये कभी भी चाहें तो चेयरमैन को एड्रेस करके रिजाइन कर सकते हैं जो डिप्यूटी चेयरमैन है, और उन्हें इफेक्टिव मेजॉरिटी से चौदह दिन का नोटिस देके हटाया भी जा सकता है। इफेक्टिव मेजॉरिटी मैंने बताया दस दिन मेजॉरिटी।
अगर वैकेंसी होती है चेयरमैन या डिप्यूटी चेयरमैन की, ऑफिस वैकेंट होता है, तो डिप्यूटी चेयरमैन चेयरमैन की तरह काम करने लग जाते हैं। अगर डिप्यूटी चेयरमैन भी अपनी जो सीट है वो वेकेंट कर दे तो प्रेसिडेंट किसी भी मेंबर को राज्यसभा से चेयरमैन बना सकते हैं। चेयरमैन और डिप्यूटी चेयरमैन अगर उनके अगेंस्ट में कोई रिमूवल का मोशन चल रहा है तब वो प्रिसाइड नहीं कर सकते, they can not preside, they can not preside. अगर उनकी रिमूवल के लिए वहां पर प्रोसीडिंग चल रही है तो। अगर उनके रिमूवल का प्रोसेस या रेजोल्यूशन इंट्रोड्यूस हो चुका है तो प्रिसाइड नहीं करेंगे, लेकिन प्रेजेंट रह सकते हैं, बोल सकते हैं और प्रोसीडिंग में बिना वोट किए पार्टिसिपेट कर सकते हैं। स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर दो मेंबर्स को अगर हम लोकसभा की बात करते हैं तो एक को स्पीकर और दूसरे को डिप्यूटी स्पीकर चुना जाएगा। डिप्यूटी स्पीकर कोई सबॉर्डिनेट पोजीशन नहीं है, उनके पास वैसी ही पावर होगी जब वो स्पीकर की पोस्ट पर आएंगे, जब वो स्पीकर बनेंगे। मतलब deputy speaker is not responsible towards speaker, is responsible towards the house. तो डिप्यूटी स्पीकर की पोस्ट एक सबॉर्डिनेट पोस्ट नहीं है। अगर खाली होती है सीट वेकेशन, रेजिग्नेशन, रिमूवल की वजह से, तो डिप्यूटी स्पीकर काम संभालेंगे, और अगर वो भी खाली करते हैं तो फिर किसी एक मेंबर को बना दिया जाएगा हाउस से ही स्पीकर। डिप्यूटी स्पीकर जब भी चाहे स्पीकर को रिजाइन कर सकते हैं और स्पीकर डिप्यूटी स्पीकर को रिजाइन कर सकते हैं। बाकी इफेक्टिव मेजॉरिटी से रिमूव किया ही जा सकता है, नोटिस देकर 14 डेज का अर्लियर नोटिस देकर। लास्ट सभा, लास्ट लोकसभा का स्पीकर तब तक नहीं रिजाइन करता जब तक कि नई लोकसभा कन्वीन ना हो जाए। नई लोकसभा की जिस दिन पहली मीटिंग होने वाली होगी उस दिन वो अपना पद छोड़ेगा, ठीक है। और जब वो अपना पद छोड़ेगा तो एक नया स्पीकर बनाया जाएगा जिसे कहते हैं प्रोटेम स्पीकर। प्रोटेम स्पीकर का सिर्फ इतना काम होता है कि वो स्पीकर को चुने और उनकी ओथ दिलवा दे। Power of the presiding officer, ये अपनी पावर्स तीन सोर्सेस से लेते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन से, rule of procedure and conduct of business of Lok Sabha और पार्लियामेंट्री कन्वेंशन से। ये पूरी प्रोसीडिंग को रेगुलेट करने का अधिकार रखते हैं और ये मनी बिल को सर्टिफाई करते हैं। ज्वाइंट सिटिंग को प्रिसाइड करते हैं लोकसभा के स्पीकर। डिस्क्वालिफिकेशन मेंबर्स का यही देखते हैं। इक्वलिटी हो जाए वोट्स में तो ये कास्टिंग वोट डालते हैं, ये डिसाइड करते हैं कोई बिल मनी बिल है या नहीं है। एक्सेप्शन ये है कि स्पीकर की तरह जो चेयरमैन होते हैं वो हाउस के मेंबर नहीं होते। जैसे कि स्पीकर हमेशा हाउस के मेंबर होते हैं, चेयरमैन वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। उनके पास मनी बिल सर्टिफाई करने का राइट नहीं होता और ये ज्वाइंट सिटिंग को सर्टिफाई नहीं करते, बाकी पावर्स एक जैसी होती हैं।
पार्लियामेंट के लीडर, जो हाउस होते हैं, जो लीडर होता है हाउस का, जैसे पीएम, अगर वो लोकसभा से हैं तो वो लोकसभा के लीडर बन जाते हैं, नहीं है तो किसी और को बना दिया जाता है। तो एक व्यक्ति को leader of the house party अपनी ओर से बनाती है। Leader of the opposition, leader of the opposition जो है वो लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी का मेंबर होता है जिसको कम से कम वन टेंथ सीट मिली हो। अभी कोई भी अपोजिशन लीडर नहीं है क्योंकि कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है जिसको वन टेंथ सीट्स मिली हो, मतलब कांग्रेस के पास भी वन टेंथ सीट नहीं है, तो अभी लीडर ऑफ अपोजिशन हमारे पास नहीं है। व्हिप, व्हिप एक ऐसा व्यक्ति होता है जो पार्टी के डायरेक्टिव्स उनके मेंबर्स को बताता है। वैसे तो हिप का मतलब होता है कोड़ा, जिससे घोड़े को मारा जाता है ताकि वो तेजी से चले, बट यहाँ पे व्हिप एक पर्सन होता है जो पार्टी के डायरेक्टिव्स पहुंचाता है। किस तक? पार्टी के मेंबर्स तक। Powers and privileges of MPs, इनके पास कुछ राइट्स एंड इम्यूनिटीज होती हैं ताकि वो अच्छे से काम कर सके इंडिविजुअल कैपेसिटी में और मेंबर के तौर पे। इनके पास इनकी डिग्निटी और इनके काम को इंडिपेंडेंट रखने के लिए जरूरी है कि कुछ पावर्स दिए जाएं। जैसे कि हाउस में क्या बोलते हैं उसके लिए आप इनको कहीं कोर्ट ऑफ लॉ के सामने नहीं ले जा सकते। हाउस की प्रोसीडिंग कौन सी पब्लिश होगी कौन सी नहीं होगी ये डिसाइड करते हैं। जो पार्लियामेंट का लॉ है, जो पार्लियामेंट का लॉ है उसके जरिए इनको रेगुलेट किया जाता है जब तक कि कॉन्स्टिट्यूशन में कोई और ऐसा प्रोविजन ना हो। जो प्रिविलेजेस इनके पास होते हैं, जैसे कि जो एमपीज के पास होते हैं वही एडवोकेट जनरल और अटॉर्नी जनरल के पास भी होते हैं पार्लियामेंट में और स्टेट्स में। पॉजिटिव्स, इनके जो प्रिविलेजेस हैं वो कोडिफाइड नहीं है। तो इस बात को लेकर कई तरीके के क्वेश्चन रेज किए जाते हैं कि पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस कोडिफाइड होने चाहिए, क्योंकि कई बार ये बात बात पे बोल देते हैं कि पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस को आ, हम ब्रीच किया गया है, और चूंकि वो ब्रीच कर दिया गया है तो फिर उसके लिए पनिश कर दिया। जैसे कर्नाटका की असेंबली ने दो जर्नलिस्ट को एक एक साल की सजा सुना दी on the breach of the parliamentary privileges. अब क्या है पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस ये किसी को क्लियर नहीं है, और किस बेसिस पे सजा सुनाई जाती है ये भी किसी को पता नहीं है। तो इसलिए कहा जाता है कि पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस को जरूर से कोडिफाई कर दिया जाए। बिल्स चार तरीके के होते हैं, ऑर्डिनरी, मनी, फाइनेंस बिल और constitutional amendment bill. Money bill का आर्टिकल 110 है। कोई टैक्सेशन का मैटर हो, बोरोइंग क्लॉज हो, मतलब कहीं पे कोई पैसे उधार वगैरह लेने हो, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से, कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया में से कोई पैसा निकालना हो, तो ऐसे जो भी बिल्स होते हैं वो मनी बिल कहे जाते हैं। Money bill consolidated fund of India में से निकालने के लिए अगर आपको पैसा निकालना है तो आपको मनी बिल लाना पड़ेगा। अगर कोई पैसा चार्ज्ड एक्सपेंडिचर है तो वो ऑटोमेटिकली निकल जाता है।
कोई पैसा अगर सीएफआई में जाना है या पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया में जाना है, उसके रिलेटेड कोई बिल आना है तो वो मनी बिल हो जाएगा। अगर किसी एक्सपेंडिचर को आप चार्ज एक्सपेंडिचर बनाना चाहते हो तो वो मनी बिल हो जाएगा। इम्पोजिशन, अबॉलिशन, रेगुलेशन, ये टैक्स जो लोकल अथॉरिटीज के द्वारा किया जाता है वो मनी बिल में नहीं होता। लोकल अथॉरिटीज का काम मनी बिल से नहीं होता। स्पीकर का डिसीजन मनी बिल है कि नहीं है उसमें फाइनल होता है। मनी बिल के संबंध में जो प्रोसीजर होता है इसे सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। काउंसिल ऑफ स्टेट इसे मैक्सिमम चौदह दिन तक रख सकती है, उसे विद इन टाइम फ्रेम वापस करना होगा, नहीं वापस करेंगे तो मान लिया जाएगा कि पास्ड है। जो हाउस ऑफ पीपल यानी कि लोकसभा है वो उस बिल को पास भी कर सकती है, बिल नहीं, जो रिकमेंडेशन लोकसभा राज्यसभा दे रही है विद इन फोर्टीन डेज में, वो उस रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर सकते हैं। ऐसा बिल जिसमें केवल आर्टिकल 110 के प्रोविजंस होते हैं उन्हें केवल प्रेसिडेंट के प्रायर अप्रूवल से ही आप प्रपोज कर सकते हो। प्रेसिडेंट ऐसे बिल को अपनी एसेंट दे भी सकते हैं और एसेंट देने से मना भी कर सकते हैं। थोड़ा आयरॉनिकल है क्योंकि वो रिकंसिडरेशन के लिए वापस नहीं भेज सकते, लेकिन वो अपनी एसेंट देने से मना जरूर कर सकते हैं। ठीक है। फाइनेंशियल बिल, इसमें दो टाइप होता है, टाइप वन, टाइप टू। आर्टिकल 117 क्लॉज 1 में टाइप 1 के बिल होते हैं जो वैसे तो मनी बिल जैसे होते हैं, इन्हें भी केवल लोकसभा में प्रपोज कर सकते हैं। इसमें बस सब्जेक्ट आर्टिकल 117 के होते हैं, जो बातें आर्टिकल 117 में लिखी हैं उसके आधार पर अगर कोई बिल आ रहा है तो फाइनेंशियल बिल कैटेगरी 1 होता है। प्रेसिडेंट का प्रायर अप्रूवल चाहिए, केवल लोकसभा में प्रस्तुत कर सकते हैं, बाकी सब ऑर्डिनरी बिल के जैसा होता है। प्रेसिडेंट अप्रूव भी कर सकते हैं, विदहोल्ड भी कर सकते हैं, रिकंसिडरेशन के लिए वापस भी भेज सकते हैं। फाइनेंशियल बिल टाइप 2, जो टाइप 2 होता है उसमें ऐसा होता है कि कोई बिल ऑर्डिनरी बिल है, बस उसमें आपने कोई एक ऐसा क्लॉज जोड़ दिया जो पैसे का है। जैसे road safety act, road safety act में आपने बोला कि रोड सेफ्टी में क्या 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 होगा बता दिया, ठीक है। फिर आपने बताया अगर कोई रोड एक्सीडेंट में मिलता है तो मरता है तो सरकार 5 लाख का कंपनसेशन देगी। वैसे तो वो ऑर्डिनरी बिल है, लेकिन उसमें एक क्लॉज है जिसमें सरकार को पैसा देना है, तो ये फाइनेंशियल बिल कैटेगरी 2 में आ जाएगा। इसका प्रोसीजर बिल्कुल ऑर्डिनरी बिल जैसा होता है, ठीक है। सिर्फ एक चीज होती है जो इसको थोड़ा अलग बनाती है, वो ये है कि प्रेसिडेंट से पहले कंसिडरेशन ले ली जाती है, बस प्रेसिडेंट से पहले पूछ लेंगे, उसके बाद का सारा प्रोसेस ऑर्डिनरी बिल का होता है। बाकी एसेंट, विदहोल्ड और रिकंसिडरेशन तीनों का राइट होता है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल आर्टिकल 368 में इसका प्रोविजन है, किसी भी हाउस में प्रपोज कर सकते हैं। दोनों हाउस में अलग-अलग पास करना होगा स्पेशल मेजोरिटी से। अगर दोनों हाउस अलग-अलग पास ना करें तो नहीं होगा पास, कभी नहीं होगा, बट ज्वाइंट सिटिंग नहीं होती। फेडरल प्रोविजंस को अगर अमेंड करना है तो आधे से आधा, आधे से ज्यादा स्टेट्स की कंसेंट भी चाहिए होगी और स्टेट सिंपल मेजोरिटी से पास करते हैं। प्रेसिडेंट के लिए जरूरी है कि वो इस पे एसेंट दें, वो मना नहीं कर सकते एसेंट देने से। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल पे उनको एसेंट देनी ही पड़ेगी, ठीक है।
ठीक है। न्यू हॉलीवुड मूवीज, उन्हें लेक्चर अच्छा लग रहा है और मुझे आपका नाम अच्छा लग रहा है न्यू हॉलीवुड मूवीज के नाम से। Mandatory for the president to give his assent, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ये मेंशन आर्टिकल 13 में वो जो बात कही गई थी कि जो लॉ डिफाइन किया गया आर्टिकल 13 में, उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट नहीं आएगा, it will not go there, ठीक है। इसमें ज्वाइंट सिटिंग का प्रोविजन नहीं होता है डेडलॉक में, ये बस याद रखना बढ़िया से, ये मत भूलना। ऑर्डिनरी बिल किसी भी हाउस में प्रपोज कर सकते हैं, सिंपल मेजॉरिटी से पास होगा। राज्यसभा के पास इक्वल पावर है, वो बिल एक्सेप्ट करे, रिजेक्ट करे, अमेंडमेंट के साथ पास करे या छह महीने तक कोई एक्शन ना ले। अगर नहीं लेती है कोई एक्शन तो ज्वाइंट सिटिंग बुला सकते हैं। ज्वाइंट सिटिंग में हालांकि भारी पड़ जाता है लोकसभा, क्योंकि उनके पास नंबर्स ज़्यादा हैं, तो ज्वाइंट सिटिंग में मेजॉरिटी अगर चाहिए तो फिर लोकसभा भारी पड़ जाती है और वो पास करवा ही लेते हैं। ज्वाइंट सिटिंग का प्रोविजन आर्टिकल 108 में है। ज्वाइंट सिटिंग के लिए बुलाते हैं प्रेसिडेंट, लेकिन इसे प्रिसाइड किया जाता है स्पीकर के द्वारा। एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसको हम लोग बोलते हैं बजट, बजट वर्ड हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं नहीं है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो वर्ड है आर्टिकल 112 में, that is annual financial statement. President हर साल एक इस रिपोर्ट को हाउस के सामने रखते हैं। इसमें बताया जाता है कि कितना पैसा आएगा, कितना खर्चा होगा। एक्सपेंडिचर जो चार्ज होता है, कुछ पैसे जो वोट नहीं किए जा सकते, केवल कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से सीधे निकल जाते हैं। प्रेसिडेंट को जो सैलरी मिलनी है, salary and allowances, chairman, deputy chairman, speaker, deputy speaker के, गवर्नमेंट का जो भी डेट है, सैलरीज और पेंशन जजेस और सुप्रीम कोर्ट की, ये सब चार्ज होता है, ऑटोमेटिकली इसमें से निकल जाएगा और उनको मिल जाएगा। हाई कोर्ट के जजेस की पेंशन, कैग के सैलरी अलाउंसेस और पेंशन, किसी भी जजमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए जो पैसा चाहिए वो, और कोई भी और एक्सपेंडिचर जो बाय लॉ डिक्लेयर कर दिया जाए कि चार्ज एक्सपेंडिचर है। पार्लियामेंट्री प्रोसीजर, एक्सपेंडिचर जो सीएफआई पे चार्ज होता है उस पर वोट नहीं कर सकते, डिस्कशन हो सकता है। एक्सपेंडिचर जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से होता है उसे एक डिमांड फॉर ग्रांट के रूप में पार्लियामेंट के सामने रखना पड़ता है, तभी निकलेगा पैसा, नहीं तो नहीं निकलेगा। अप्रोप्रिएशन बिल आर्टिकल 114 में कहा गया है। इसी के थ्रू जो पार्लियामेंट है वो अमाउंट अप्रोप्रिएट करती है, यानी कि देती है कि आप पैसा खर्च कर सकते हो।
सप्लीमेंट्री, एडिशनल और एक्सेस ग्रांट। सप्लीमेंट्री ग्रांट का मतलब ये होता है कि मान लीजिए जो पैसा दिया गया था पहले किसी काम के लिए वो कम पड़ गया, तो सप्लीमेंट्री ग्रांट मांगा जाता है। एडिशनल ग्रांट का मतलब ये है कि जो पैसा आपने दिया था वो तो इनफ था, लेकिन अब जो कुछ नई सर्विसेज हैं जो ऐड हो गई हैं तो उसके लिए थोड़ा और चाहिए, तो एडिशनल ग्रांट। एक्सेस ग्रांट का मतलब ये है कि मनी जो स्पेंड किया गया है किसी भी सर्विस के लिए फाइनेंशियल ईयर में, वो जितना दिया गया था उससे ज़्यादा खर्च कर दिया गया है, तो फिर वो एक्सेस ग्रांट मांगते हैं, ठीक है। Vote on account, vote for credit and exceptional grant. Vote on account का मतलब ये होता है कि अगर आपको एडवांस में कोई पैसा चाहिए, पहले क्या होता था ना कि बजट जो आता था उसको पास होने में दो महीने लग जाते थे, फाइनेंशियल ईयर शुरू हो जाता था अप्रैल से और बजट पास होते होते मई बीत जाता था, तो अप्रैल और मई का खर्चा कैसे चले? तो अप्रैल और मई का खर्चा चलता रहे इसके लिए वोट ऑन अकाउंट आता था। इसके तहत वन सिक्स्थ अमाउंट निकाल लिया जाता था। अभी तो बजट फरवरी में ला देते हैं तो अब इसकी जरूरत पड़ती नहीं है, ठीक है, बट इससे आप एडवांस पैसा ले सकते हो। इलेक्शन ईयर होता है तब कई बार वोट ऑन अकाउंट के जरिए पैसे लेने पड़ते हैं। वोट ऑफ क्रेडिट, कोई अनएक्सपेक्टेड डिमांड आ गई, कोई अनएक्सपेक्टेड खर्चा आ गया, तो वोट्स ऑफ क्रेडिट के जरिए पैसा लिया जाता है। एक्सेप्शनल ग्रांट, फाइनेंशियल ईयर में उसे एस्टिमेट ही नहीं किया गया था कि ये खर्चा आएगा, लेकिन आ गया, तो उसके लिए एक्सेप्शनल ग्रांट मांगा जाता है। डिमांड फॉर ग्रांट का जो इंट्रोडक्शन और वोटिंग है वो सिर्फ लोकसभा में हो सकता है। लोकसभा के पास ही केवल पावर है कि उसे एसेंट करे या फिर रिफ्यूज कर दे, या फिर अगर वो चाहे तो उसे कम करने की बात करे। राज्यसभा के पास केवल जनरल डिस्कशन का राइट है बजट के ऊपर, वो उसमें कोई और कट नहीं लगा सकते। कट मोशंस हालांकि कुछ आते हैं, कट मोशंस में कोई भी जो अपोजिशन पार्टी होती है वो बोलती है आप ज़्यादा पैसा मांग रहे हो, इतना पैसा नहीं लगना चाहिए, ठीक है, this much amount is not needed. एक होता है इकोनॉमी कट, वो बोलते हैं कि एक स्पेसिफिक अमाउंट आप कम कर दो। पॉलिसी कट, इसमें बोलते हैं अपना जो आपने पैसा मांगा है ज़्यादा मांगा है उसको एक रुपए पे लेके आओ। एक होता है टोकन कट, इसमें ये बोलते हैं कि आप सौ रुपए कर दो आपका जो भी आप अमाउंट मांग रहे हो। तीन तरीके के कट होते हैं। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में जो प्रोविजन है वो आर्टिकल 266 में है। 266(2 में पब्लिक अकाउंट फंड का जिक्र है और कंटीजेंसी फंड का जिक्र है आर्टिकल 267 में। कंटीजेंसी फंड जो स्टेट का है उसका 267 क्लॉज 2 में जिक्र है। रूल्स ऑफ प्रोसीजर आर्टिकल 118, हर हाउस का काम करने का अपना तरीका है। प्रेसिडेंट रूल्स बना सकते हैं ज्वाइंट सिटिंग के बारे में, और ऐसा करते वक्त वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर से कंसल्ट करते हैं। स्पीकर प्रिसाइड करते हैं ज्वाइंट सिटिंग को।
लैंग्वेज जो पार्लियामेंट में यूज होगी वो हिंदी या फिर इंग्लिश होगी। जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होंगे वो मेंबर्स को उनकी मदर टंग में भी अपनी बात एक्सप्रेस करने के लिए बोल सकते हैं। रिस्ट्रिक्शन जो पार्लियामेंट में डिस्कस किया जाता है, जजेस के रिमूवल के मोशन के अलावा उनके किसी भी फंक्शन को यहां पर डिस्कस नहीं किया जाएगा। Equal status, comparison between the Lok Sabha and Rajya Sabha. Election और जो इंपीचमेंट है प्रेसिडेंट का, ऑर्डिनरी बिल का पास होना, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ऑर्डिनेंस का अप्रूवल और इमरजेंसीज का अप्रूवल, इनमें दोनों को इक्वल पावर है। अनइक्वल स्टेटस, मनी बिल में लोकसभा ज़्यादा पावर रखती है, राज्यसभा नहीं रखती है। न्यूमेरिकल माइनॉरिटी होती है ज्वाइंट सिटिंग में तो वो पास नहीं करवा पाते बिल। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो केवल लोकसभा के लिए होती है, राज्यसभा केवल बजट डिस्कस कर सकती है और राज्यसभा जो होती है वो नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं ला सकती। स्पेशल पावर्स राज्यसभा के पास जो होती हैं वो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट में यूनियन को अप्रूव कर सकते हैं कि वो कानून बना लें, स्पेशल मेजॉरिटी से टू थर्ड से अगर वो इसको पास कर दे तो। आर्टिकल 312 पार्लियामेंट को पावर देता है कि वो नई ऑल इंडिया सर्विसेज क्रिएट कर सकते हैं। Parliamentary control, question hour, starred question होते हैं जहां पे ओरल आंसर करना होता है और दो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन अलाउड होते हैं। अनस्टार्ड क्वेश्चन में रिटन आंसर देना होता है, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन अलाउड नहीं होते। शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन में ओरल आंसर देना होता है, किसी अर्जेंट मुद्दे पर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नो कॉन्फिडेंस मोशन आता है जिसमें केवल राज्यसभा में प्रपोज कर सकते हैं, कम से कम 50 लोग हों जो इसको सपोर्ट करें। फिर डिबेट की जाती है, सरकार अगर मेजॉरिटी प्रूव नहीं कर पाती है उसके बाद तो फिर सरकार गिर जाती है। मोशन ऑफ थैंक्स, जब भी प्रेसिडेंट की स्पीच होती है तो दोनों हाउस में मोशन ऑफ थैंक्स आता है। मोशन ऑफ थैंक्स पास ना हो तो सरकार गिरती नहीं, केवल एम्बेरसमेंट होती है। ये तो मैंने बता दिया। सेंसर मोशन, किसी पॉलिसीज पर अगर वो क्रिटिसिज्म कर रहे हैं तो वो सेंसर मोशन लेके आते हैं, पास हो जाता है, सरकार नहीं गिरती, लेकिन एम्बेरसमेंट तो होती है। प्रिविलेज मोशन, अगर किसी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने अपना प्रिविलेज मिसयूज किया है तो उसके अगेंस्ट में प्रिविलेज मोशन आता है। एडजर्नमेंट मोशन, अगर कोई भी ऐसा अर्जेंट पब्लिक इशू है जिस पर डिबेट एंड डिस्कशन रिक्वायर्ड है तो बाकी सारे काम बंद करके एडजर्नमेंट मोशन इंट्रोड्यूस किया जाता है, जिसमें 50 मेंबर्स का सपोर्ट चाहिए होता है, बाकी सारा काम बंद कर दिया जाएगा। Calling attention motion, adjournment motion देखिए एक मुद्दे के डिस्कशन के लिए आता है, जबकि कॉलिंग अटेंशन मोशन में किसी एक मिनिस्टर से सवाल किया जाता है अर्जेंट पब्लिक इशू पे, और उसे कहा जाता है कि आप एक अथॉरिटेटिव स्टेटमेंट दो कि ये क्यों हो रहा है।
कमिटीज होती हैं, financial committees, ad hoc committees, TRCs और एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज। फाइनेंशियल कमिटीज में तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पब्लिक अकाउंट कमेटी, एस्टिमेट और committee on public undertakings. Public account committee में 22 मेंबर होते हैं, 15 लोकसभा से, 7 राज्यसभा से। ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से चुने जाते हैं एक साल के टर्म के लिए। मेंबरशिप मिनिस्टर्स की, चेयरमैन जो होते हैं उन्हें स्पीकर अपॉइंट करते हैं और अपोजिशन से एक पर्सन होते हैं बाई कन्वेंशन। ठीक है। फंक्शन ये देखते हैं कि जो खर्चा कर रही है सरकार वो कहीं ज़्यादा तो नहीं है। एस्टिमेट कमेटी 30 मेंबर होते हैं केवल लोकसभा से, एक साल का टर्म होता है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से चुने जाते हैं। मिनिस्टर्स मेंबर नहीं बन सकते, मिनिस्टर्स इसमें भी मेंबर नहीं बन सकते, पब्लिक अकाउंट कमेटी मेंबर नहीं बन सकते। चेयरमैन स्पीकर अपॉइंट करते हैं, by convention public account committee के अपोजिशन के मेंबर होते हैं। एस्टिमेट कमेटी में चेयरमैन स्पीकर अपॉइंट करते हैं। फंक्शन ये होता है कि देखें कि जो एस्टिमेट बजट के लिए प्रपोज किया जा रहा है वो सही है या नहीं है। कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग 22 मेंबर होते हैं, 15 लोकसभा के, 7 राज्यसभा के। ठीक है। इनका काम होता है कि सरकार की जो कंपनियां हैं उनको ये ऑडिट करें और देखें कि उनका सब काम अच्छे से चल रहा है कि नहीं। कैग की रिपोर्ट को स्क्रूटनाइज करते हैं। बहुत सारी डिपार्टमेंटल कमेटीज़ होती हैं, 24 कमेटीज़ होती हैं, 24 कमेटीज़ हैं, 16 लोकसभा में, 8 राज्यसभा में, और इनके ये नाम है, no need to go in very detail. Functions जो होता है वो ये है कि बिल्स जो उन तक गए हैं वो उनको स्क्रूटनाइज करें और अलग अलग पॉलिसीज़ को इंप्लीमेंट करें और बजट को इवेल्युएट करें। एडहॉक कमेटीज टेम्परेरी नेचर की होती हैं और अपना काम करने के बाद डिसॉल्व हो जाती हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज़ जो होती हैं, जैसे बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है जो देखती है सारा काम काज अच्छे से चलता रहे। कमेटी ऑन गवर्नमेंट अश्योरेंस ये देखती है कि कोई भी अश्योरेंस जो सरकार ने पार्लियामेंटेरियंस को मतलब हाउस ऑफ पार्लियामेंट में दिया है वो अश्योरेंस पूरे हो रहे हैं कि नहीं है। कमेटी ऑन सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन ये जो ऑर्डिनेंसेस वगैरह इशू होते हैं उस इशू को ये देखते हैं। प्रिविलेज कमेटी देखती है कि कोई प्रिविलेज मिसयूज ना करे। रूल्स कमेटी देखती है कि हाउस के सारे काम रूल्स के अकॉर्डिंग होते रहें। एथिक्स कमेटी देखती है मोरल कैरेक्टर मेंटेन्ड रहे, एथिकल कंडक्ट अच्छी तरीके से फॉलो हो। और जनरल पर्पस कमेटी देखती है कि सारा काम जनरल पर्पस से जो हो रहा है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर जो उनको रेफर करते हैं वो उसको देखते रहते हैं। स्टेट लेजिस्लेचर में देखिए गवर्नर, लेजिस्लेटिव असेंबली और काउंसिल, ये तीन इसका पार्ट होते हैं। लेजिस्लेटिव काउंसिल को अबॉलिश करने की जो बात है या क्रिएट करने की बात है, पार्लियामेंट बाय लॉ काउंसिल को बना या अबॉलिश कर सकती है। उसके लिए एक रेजोल्यूशन लाना होता है, स्टेट उस रेजोल्यूशन को पास करेगा स्पेशल मेजॉरिटी से। इसके लिए कोई कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट रिक्वायर्ड नहीं होता, जनरल तरीके से हो जाता है। लेजिस्लेटिव असेंबली का जो कॉम्पोजिशन होता है।
वो 500 मेंबर से ज़्यादा नहीं हो सकता और 60 मेंबर से कम नहीं हो सकता। डायरेक्ट इलेक्शन होता है जैसे लोकसभा का होता है। 1971 के सेंसस के अकॉर्डिंग सीट्स फ्रीज की गई हैं और टेरिटोरियल जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज का एडजस्टमेंट हुआ है वो 2001 के सेंसस के बेसिस पे हुआ है। वन थर्ड मेंबर्स जो हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में, जो कंपोजिशन होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल का, काउंसिल की जो नंबर्स हैं वो one third, one third assembly के मेंबर्स से कम नहीं हो सकते, मतलब कम से कम वन थर्ड हो सकते हैं, मैक्सिमम वन थर्ड और लेस देन फोर्टी नहीं हो सकते, वन थर्ड से ज़्यादा नहीं हो सकते और फोर्टी से कम नहीं हो सकते। ठीक है, एक इलेक्टोरल कॉलेज होता है जिसमें वन थर्ड इलेक्टोरेट आते हैं म्यूनसिपैलिटीज, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड और बाकी लोकल अथॉरिटीज से, वन थर्ड लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा, वन ट्वेल्थ इलेक्टोरेट जिसमें वो ग्रेजुएट होते हैं जिनको डिग्री मिले कम से कम तीन साल हो गए हैं, वन ट्वेल्थ ऐसे इलेक्टोरेट होते हैं जो सेकेंडरी लेवल पे कम से कम टीचिंग कर रहे हों, और वन सिक्स को नॉमिनेट किया जाता है। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान देना कि art, literature, science, social service तो है, कोऑपरेटिव्स भी हैं, ये मिस करते हैं, और यहां से आता है तो क्वेश्चन के गलत होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है। ठीक है, पावर्स ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, जब बिल को पास किया जाता है तो काउंसिल के पास वो बिल जाता है, वो बिल एक्सेप्ट रिजेक्ट कर सकते हैं या तीन महीने तक कोई एक्शन नहीं ले सकते। तीन महीने में अगर उन्होंने एक्शन नहीं लिया तो एक महीने के लिए उनको रिटर्न भेजा जाएगा, और एक महीने के बाद उन्होंने वापस नहीं किया तो फिर कुछ नहीं, फिर मान लिया जाएगा कि पास्ट है। तो मैक्सिमम चार महीने तक ये किसी भी बिल को रोक सकते हैं। लेजिस्लेटिव काउंसिल अगर एक्सेप्ट नहीं करती बिल को, उनके एक महीने का समय और मिलेगा, वो वन मंथ। ये बात मैंने आपको बता दी है। ज्वाइंट सिटिंग का कोई प्रोविजन नहीं है, वो रिजेक्ट भी कर देते हैं तब भी काउंसिल पास ही करवा लेती है। ठीक है, लोकल गवर्नमेंट। इसके बाद इस सेशन की पीडीएफ मैं अपडेट करवा दे रहा हूं। ठीक है, लोकल गवर्नमेंट और जुडिशरी, ये दो टॉपिक रह गए हैं, आप इनको देख लीजिएगा। बाकी आपको कोई दिक्कत होगी तो आप उसमें क्वेश्चन पूछिएगा और जो टीम है वो अपडेट कर देगी। ठीक है, ओके। तो आज के सेशन को मैं यहीं पे समअप कर रहा हूँ। हमने काफ़ी टॉपिक्स आज कवर कर लिए हैं जितना स्पीडली कवर किया जा सकता था। बाकी ये पीडीएफ मैं अपडेट करवा देता हूँ। Thank you, thank you for this discussion, thank you for this session, thank you very much. Last में मुझे दिखा देते बच्चे क्या बोल रहे हैं। सेशन एंड करते वक्त मैं देख लूँ, एक मिनट आप इसको ऑन कर दो कमेंट।
ठीक है, कमेंट्स ऑन हो गए, ओके ठीक है, थैंक यू। पीडीएफ मैं अपडेट करवा दूंगा। आई एम हियर अगेन। आपके जो कमेंट का सेक्शन है वो ओपन नहीं था, तो I just make that open. ठीक है, ठीक है, भावना, अमरजीत, भावना, ठीक है, कोमल। तो इस सेशन को यहीं पे फिनिश कर रहे हैं। Thank you very much. मैंने आपके कमेंट्स देख लीजिए जो मैं एंड में देखना चाह रहा था। Thank you very much.